प्यारी भक्तों, वर्तमान युग में ऐसे कल्यान कारी सतसंग का प्राप्त होना संभवत कुछ कठिन है, जो आपके जीवन को भरस्ट होने से, आपके मन को इधर उधर भटकने से बचा सके। इसलिए इसकी पुर्ती कुछ अंशों में प्राचीन महापुर्शों के पवित्र जीवन चरित्रों से, आध्यात्मिक मनीशियों के सुकर्मों से की जा सकती हैं, जिन्हें आप पढ़कर, देखकर, अथवा, सुनकर, प्राप्त कर सकते हैं। इस बात को ध्यान में रखते हुए, आज हमने भक्ती सागर पर गुजरात के भक्त शिरोमनी नर्शिंग महता जी का चरित्र चित्रन प्रस्तुत करने का प्रयास किया है। आप जिसका श्रमन करें, वो अपने जीवन में अनन्य लाभ प्राप्त करें। भक्त राजनर सिंग राम जी का जीवन अलोकिक बातों से भरा हुआ है। यद्यपि, हमारी तुछ बुद्ध के लिए सारी बातों का रहस्य समझना कठिन है। फिर भी वे बातें हमारे मन के भीतर आशा का संचार कर सकती हैं, जिसका प्रकाश हमें कल्यान मार्ग पर अग्रसर होने में सहायक होगा। पूनिय भूमी आर्या वर्त के सौरास्ट प्रांत में, जीन्ड दुर्ग नामक एक अत्यन्त प्राचीन एतिहासिक नगर है। जिसे आजकल जूनागड कहते हैं, भक्त प्रवर्श्री नर्सिंग राम महताजी का जन लगभग सन 1470 इस्वी में इसी जूनागड में एक प्रतिष्ठित नागर राम्हल परिवार में हुआ था। उनके पिता का नाम था क्रिश्ण दामो दर्दास तथा माता का नाम था लक्ष्मी गौरी। उनके एक और बड़े भाई थे, जिनका नाम था वन्शी धर। अभी वन्शिधर की उम्र बाविस वर्ष थी और नर्सिंग राम जी की उम्र मात्र पांच वर्ष थी तभी उनके माता पिता का दिहान थो गे और उसके बाद नर्सिंग राम जी का लालन पालन उनके बड़े भाई तथा दादी जी ने किया दादी जी का नाम था जै कुमरी नर सिंग राम बच्पन से गुंगे थे प्राय आठ वर्ष की उम्र तक उनका कंठ नहीं खुला था इस कारण लोग उन्हें गुंगा कहकर पुकार में लगे इस बात से उनकी दादी जैकुमरी को बड़ा कलेश होता था वह हर छण इस चिंता में व्यतीत करती थी कि मेरे पौत्र की जबान कब खुलेगी परंतु मूख को वाचाल कौन बनावे पंग को गिरिवर लांधने की शक्त कौन थे जैकुमरी को पूरा विश्वास था ऐसी शक्त केवल एक परम पिता परमेश्वर ही है उनकी दया होने प पर मेरा पौत्र भी ततकाल वाणी प्राप्त कर सकता है और साथ ही यह भी उसे विश्वास था कि उन दयामय जगन्नात की कृपा साधारन मनुस्यों को उनके प्रिय भक्तों के द्वारा ही प्राप्त हुआ करती आतेओं सभावत ही दादी जी में साधु महात्माओं के प्रति स्रद्धा और आदर का भाव रहता था जब और जहां उन्हें कोई साधु महात्मा मिलती वह उनके दर्शन करती और यथा शक्ती स्रद्धा पुरुवक्त सेवा भी करती कहते हैं श्रद्धा उत्कट होने पर एक नएक दिन फलवती होती ही है आखिर जै कुमरी की श्रद्धा भी पूरी होने का सुववसर आही गया फालगुन शुकल पंचमी का दिन था रितुराज का सुखद सामराज जगत भर में छा रहा था मंद मंद वसंत वायू सारे जगत के प्राणियों में नो जीवन का नो उर्जा का संचार कर रही थी नगर के नरनारी प्राय नित्य ही सायंकाल हटकेश्वर महादेव के दर्शन के लिए एकत्र हुआ करते थी श्रिया मंदिर में एकत्र होकर मनो हर भजन तथा रास के गीत गाया करती थी नित्य की तरह उस दिन भी अच्छी खासी भीड थी जै कुमरी भी नाती को साथ लिवा कर हटकेश्वर महादेव के दर्शन को चली गए दर्शन करके लवटते समय उनकी द्रिष्टी एक महात्मा पर पड़ी जो मंदिर के एक कोने में एकांत श्थान पर ब्याग्रामबर पर पदमासन लगाये हुए विराजमान थे उनके मुख से निरंतर ना रायन ना रायन शब्द का प्रवाह चल रहा हुए उनका अलवकी चेहरा एक अपुर्व ज्योती से जगमगा रहा था देखने से ही ऐसा प्रतीत होता था जैसे कोई परम सिध्ध योगी बैठा उनकी दिव्य तपो लब्ध प्रतिभा से आक्रिष्ट होकर जैकुवरी ही अपने साथ की महिलाओं की संग उनके दर्शन करने के लिए चली गए महात्मा के समक्ष पहुँच कर जैकुवरी ने दूर से ही बड़े आदर पुर्वक महात्मा को प्रणाम किया और विनय पुर्वक बोली महात्मन यह बालक मेरा पहत्र है इसके माता पिता का देहान थो चुका है आठ वर्स का यह होने को चला परन्तु अभी भी कुछ बोल नहीं पाता इसका नाम नर्सिंग राम है परन्तु सब लोग इसे गुंगा कहकर कुकारते हैं इससे मुझे बड़ा क्लेश होता है महाराज ऐसी कृपा कीजिए कि इस बालक की वाणी खुल जा संत हिर्दे नवनीत समाना कहा कभिन परिक है नजाना निज परिताप द्रवई नवनीता पर दुख द्रवई संत सुकुनीता अर्थात महात्माओं का हिर्दे मक्खन के समान होता है इतना ही नहीं माक्खन तो केवल अपने ही ताप से द्रवित होता है कहने का आशह है कि अपने उश्मा से अपने उर्जा से अपने दुख से पिघलता है और सत्पुरश दूसरों के ताप से द्रविभूत हो जाते हैं दूसरों के दुख से दुख ही हो जाते हैं फिर ये महात्मा तो दैवी शक्ति से संपन थे और मानों उस व्रिद्धा की मनह कामना पूरी करने के लिए ही इश्वर द्वारा प्रेरित होकर वहां आई थे उन्होंने बालक को अपने पास बिठाया और उसे एक बार ध्यान पुर्वक देख कर कहा यह बालक तो भगवान का बड़ा भारी भगत होगा इतना कहकर उन्होंने अपने कमंडल उसे जल लेकर मार जन किया और बालक के कान में फूंक देकर बोले बच्चा कहो राधा क्रिष्ण राधे क्रिष्ण राधे क्रिष्ण बस महात्मा की क्रिपा से जन्म का गूंगा बालक राधे क्रिष्ण राधे क्रिष्ण कहने लगा कार होने लगी गुंगे पोत्र के मुख से भगवान श्री का नाम चार सुनकर व्रिध्धा जैकुमरी को कितनी प्रसंता हुई होगी इसको शब्दों में बता पाना बहुत ही कठिन है उसने महात्मा जी को बार बार प्रणाम किया और हाथ जोड़कर बड़ी विनम्रता दीन के साथ प्रार्थना की बोली महराज आपकी ही क्रिपा से मेरा पोत्र अब बोलने लगा मेरा बड़ा पोत्र आप ही के जैसे मनीशियों के असिरवाद से राज में थानेदार के पद पर है आप मेरे घर पर पधारने की क्रिपा करें और मुझे भी अथा शक्ती सेवा का सु आपकी चर्ण रज से मेरा घर भी पवित्र हो जाएगा परंतु सच्चे महत्मा सेवा या पुरस्कार के भूखे नहीं होते वे तो सदा सोभाव से ही लोक कल्यान की चेश्टा करते रहते हैं महत्मा जी ने प्रसनता पुर्वक उत्तर दिया माह मुझे कोई योग बल या तपुबल नहीं प्राप्त है इस अंसार में जो कुछ होता है सब केवल प्रभू की कृपा से ही तो होता है उन महा महिम परमात्मा की माया अघटन घटना पट यसी कहलाती है अतह मीरा उपकार भूल कर उन परमात्मा के ही प्रती कृतग्यता प्रकट करूमा और उनका नाम स्मरण वजन पूजन करूमा मैं इस तरह अकारण अथवा प्रतिष्ठा के लिए किसी ग्रहस्त के घर पर नहीं जाता तुम घर पर जाओ और जाकर प्रभू का भजन करूमा तुम्हारा कल्यान होगा मैं तो अब गिरनार पर जाता हूँ और तुम्हारे इच्छा नुसार यह कह जाता हूँ मा कि थोड़े ही दिनों में एक कुलवती सुरूपा सुकन्या से इसका विवाह भी हो जाएगा जैकुमरी को महात्मा जी के सामने विशेस आगरह करने का साहस न हुआ पौत्र के साथ प्रसंवधन अपने घर चली आई और उसने बड़े पौत्र वनशिधर से महात्मा जी का चमतकार कहसनाई वन्शीधर ने महात्मा जी के दर्शन के अविलासा से सिपाहियों द्वारा उनकी बड़ी खोजवीन करा है परंथों कहीं उनका पता न चल सका लोगों का विश्वास है कि अपने भावी भक्त नर्सिंग महता को इष्ट मंत्र तथा वाचा देने के लिए स्वयम सिद्पुरुस कोई और ना थे स्वयम भगवान स्रीकृषण ही तो थे जी हाँ ऐसे हमारे नर्सिंग महता जी के जीवन में घठना करम घठते हैं और वे बचपन से ही स्री भगवान जी के भजनों में रवब जाते हैं भगवान की भक्ती में ओत प्रोत नर्सिंग मेहता धीरे धीरे बड़े होने लगते हैं, आगे उनके कुटुम्ब विस्तार के संबंध में आप भक्तिगण स्रिमन करें। जिस समय की यह बात है उस समय भारत वर्ष का समराट हुमाईू हुआ करता था और उसके अधीन जूनागण का शाशक एक शत्री राजा था जिसका नाम था राव मांडली। राजा हुमाईू के अधीन होने पर भी राज्यकारे में राव मांडली पूनत या स्वधीन था। केवल उसे एक नियत करमात्र अधा करना होता था। सरकारी कामकाज में उन दिनों नागर जाती अत्यंत प्रिमीन थी। राज्यके प्रधान मंत्री से लेकर एक साधारन सिपाही के पद को भी अधिकांश नागर जाती के लोग ही शोभाय मान करते थे। एक तरह से सरकारी नवकरियां पूनतया नागर जाती के ही हाथों में थी। नागर जाती कलम, कडची और बर्ची द्वारा अत्यंत प्रतिष्ठित और संपन्न हो गई थी। यही कारण है कि आज भी नागर जाती का राजिकीय विवागों में विशेश हाथ है। वन्शिधर का जन्म भी उसी जाती में हुआ था जो नर्सिंग महता के बड़े भाई थे। अतह राज्य की योर से उनकी न्यूकती सौरुपय मासिक वेतन पर थानेदार के पद पर हो गई थी। राज्य की योर से उन्हें काफी नौकर चाकर और वाहन आदि मिले हुए थे। अतह उनका पारिवारिक जीवन बड़े सुख के साथ बीत रहा था। समाज में भी परियाप्त प्रतिष्ठा प्राप्त थी। इन सब के अलावा अगर कुछ कमी थी। तो बस इतनी सी कि उनकी पतनी दुरित गवरी का सुभाव अच्छा नहीं था। उसे अपने पती की अमलदारी का बहुत अधिक अभिमान था। जूट मूट के शडियंत्र रचना और दूसरों को कस्ट पहुँचाना उसका सुभाव ही बन गया था। उसके दुरगुणों को देखते हुए ऐसा मालूम होता था मानो उसका नाम दुरित गवरी। वो अच्छर शह सत्य है। यथा नाम तथा गुणवाली का हवत उस पर पूनत या चरितार्थ होती थी। फिर भी ग्रिहस्थी सुख शान्ति के साथ चल रही थी। जब से बालक नर सिंग राम की वाणी महात्मा जी की कृपा से खुली तब से दादी जैकुमरी को उनके विवाह की चिंता रही लगी। शिग्र से शिग्र अपनी संतान को विवाह बंधन में जकड़ देना भारत वर्ष के माता तिता अपना एक करतव्यसा समस्ति ही। इस तरह भी एक बहुत बड़े संतान रिन से अपने आप को शिग्र मुक्त कर लेना चाहते हैं। जैकूरी ने भी संभोत इसी भावना से नर्सिंग राम जी के विवाह का प्रयत्न करना प्रारम्ध कर दिया। घर संपन्व प्रतिश्ठित था अतेव उन्हें इस कारे में सफलता भी शिग्र ही मिल गई। प्रायह नौ वर्ष की उम्र में ही उन्होंने नर्सिंग राम जी का विवाह मानिक गवरी नाम की एक साथ वर्ष की बालिका के साथ कर दिया। मानिक गवरी सुरूप वती और सुलक्षणा कन्या थी अतेव मन चाही योग्या पौत्र वधू पाकर जै कुमरी को बड़ा संतोश हुआ। वंशी धर ने छोटे भाई नर्सिंग राम के पालन पोशन और विवाह की ही चिंता नहीं की बलकि उनकी सिक्षा की और भी ध्यान दिया। उन्होंने नर्सिंग राम को एक संस्कृत पाट साला में पढ़ने के लिए बैठा दिया। परंतु नर्सिंग राम का मन पढ़ने लिखने में नहीं लगा। जबसे उन्हें महात्मा जी के द्वारा इष्ट मंत्र की प्राप्ति होई तबसे उनका मन अधिकाधिक भगवान की और आक्रिष्च होने लगा। वह निरंतर राधे कृष्ण नाम का जब किया करते थे, सुबह शाम मंदिरों में जाकर देवी देवताओं की पूजा करते थे, दर्शन करते और भजन किर्टन सुन थे, स्री शंकर भगमान में उनकी अपार श्रद्धा और भक्ति थी, वह मंदिर में जाकर बड़ी श्रद्धा और प्रेम के साथ उमा महिश्वर की पूजा अर्चना करते थे, और प्रेमानंद में विभोर होकर भोला नात के गुरगान करते थे, अगर कहीं पुराण या भागवत की कथा होती, तो वहां जाकर बड़े ध्यान से भगवत कथा सुना करते थे, द्वारी का आने जाने वाले साधु महात्मा जब अपने गाउं में आते, तो उनके दर्शन करते यथा शाध्य उनकी सीवा भी करते, उनके उपदेश सुनते, अगर कोई भजन किर्तन करता तो स्वैम भी उसके साथ बैठकर भजन के पद गाते या करताल कोई यदी भावावेश में आकर नित्य करने लगता, तो वे भी उसके साथ नाचने कूदने लगता, अगर कभी कोई रास मंडली गाउं में आ जाती, तब तो इनके आनंद का कोई ठीकाना ही न रहता, नित्य ही रास लीला देखा करते, स्री राधा, स्री ललिता, आदिसक तथा वरज के अन्य गोप गोपियों के भगवत प्रेम को देखकर वह इतने तलीन हो जाते कि उन्हें अपने शरीर की सुधि बुदि भी न रहती, कभी कभी तो स्वैम भी वह किसी मंडली में शामिल हो जाते, जब उन्हें रास में गोपी बनकर नाचने का सुवसर मिल ज जाता, तब तो अपार आनंद का अनुभव करते, और कृष्ण प्रेम में नाचते नाचते बेहोस हो जाते, भक्त नरसिंग राम महता अपनी धुन में इस तरह रम जाते थे, कि वे खाना पीना भी छोड़ देते थे, कई दिनों तो वे घर पर भी नहीं जाते थे, इसके उन्हें भाई भौजाई की डांट भी सुननी पड़ती थी, ताड़ना भी सहनी पड़ती थी, समाज में निंदा भी होती थी, परंतु फिर भी वह अपनी चाल ना छोड़ते थे, भला जो एक बार अम्रित स्वरूप भगवत प्रेम रसका आश्वादन पागया हो, उसे क पर सिंग राम ने पढ़ना, लिखना, खाना, पीना, सोना, खेलना, कुदना, दुख सुख, निंदा अस्तुती, सब कुछ उस एक भगवत प्रेम के उपर वार दिया, वन्शिधर ने उन्हें अपने मनों अनुकूल ठीक मार्ग पर लाने के लिए कोई बात उठा न रखी भवजाई ने भरपूर कोसने तथा पती-पतनी दोनों को कस्ट पहुँचाने में अपनी ओर से कोई कोर कसर न रहने दी, परन्तु जैसे काली कामरी, चढ़त न दूजो रंग, नर्सिंग राम के पक्के रंग पर कोई दूसरा रंग नहीं चढ़ा धीरे धीरे उनकी उम्र भी प्रायः पंद्रह वर्ष की हो गई, भाई ने जब देखा कि अब उनका पढ़ना लिखना कठिन है, तब उन्होंने नर्सिंग राम को घोडों की देख भाल तता घास काटने का कारे सूपती, परन्तु इस जटिल काम से भी नर्सिंग राम को क कोई कस्ट नहीं हुआ, वह बड़ी प्रसन्ता के साथ भगवान नाम स्मरन करते हुए, शक्ति भर सारा कारे करने लगे, प्रायः सोलह वर्ष की अवस्था होते होते, नर्सिंग राम की पत्नी मालिक गौरी के गर्व से एक पुत्री का जन्म हुआ, उसके दो वर्ष को एक पुत्र रत्न की प्राप्ती हुए, पुत्री का नाम कुमर बाई और पुत्र का नाम शामल दास रखा गया, इस तरह नर्सिंग राम को दो संतानों का पिता होने का सवभागी प्राप्त हुआ, परन्त् dedication का आख़श की याँकों का काटा बन गया, एक तो योहीं दे प्रिवर देवरानी को देखकर वह सदा जला करती थी अब उनके परिवार की व्रिद्धि उसके लिए और भी असहय हूँ थी दोनों भक्त दमपती अध्यपी सेवक सेविका की तरह दिन रात घर के सब छोटे बड़े काम किया करते थे फिर भी दुरित गवरी यही समस्ती थी कि ये लोग मुफ्त ही घर में बैठ कर खा रहें और दिन पर दिन इनका खर्च भी बढ़ता ही जाता है अतेव वह अब नित्य उनके कामों में अकारण दोश निकालने लगे और जूठी जूठी बातों से उनके विरुद्ध अपने पति के कान भरने लगी नाना प्रकार के कारण दिखाकर उन्हें सताने लगी वंशीधर यद्यपियह जानते थे कि मेरी पत्नी बड़ी दुष्टा है द्वेश वर्ष छोटे भाई और उसकी पत्नी पर जूठा दोशा रूपर कर रही है इस तरह परिवार में कुछ कलह का सुत्रपात हो गया व्रिद्धा जय कुमरी को इस कलह का भावी कुपर राम अस्पष्ट दिखाई दे रहा था परंत घर में मृत्यु शैया पर पड़ी एक व्रिद्धा की बात कौन सुनता है वह चुपचाप सब देखा करती थी धीरे धीरे उसकी अवस्था भी बाह भी मेरे सामने ही हो जाता तो अपनी यह अंतिम अविलाशा पूरी करके मैं शांती पुर्वक इस संसार से विधा होती उन्होंने एक दिन वंशी धर को पास बुला कर अपनी अविलाशा प्रकट की वंशी धर ने ब्रिद्धा दादी की आज्या टालना उचित नहीं स उन्ते फिरते काठिया वाड के उना नामक गाउं में आये और उन्होंने महा के स्रीमंत नागर स्रीरंगधर महता के पुत्र वसंत राय के साथ कुमरबाई का विवाह निश्चित किया निश्चित तिथी पर बड़े धूमधाम के साथ कुमरबाई का विवाह संपन्ध हो गया व्रिद्धा जय कुमरी की अविलाशा पूरी हुई और वह उसके लगभग तीन मास बाद ही शान्ति पुर्वक इस असार संसार से सदा के लिए विदा हो गया भक्त जिन मनुष्य के जीवन में ऐसे ऐसे उतार चड़ाओ आते हैं कि जिन से कभी विचलित होकर हम अपने मुख्य मार्ग से ही भटक जाते हैं अपने आध्यात्मिक पत से इतर कहीं डगमग आ जाते हैं ऐसी ही तमाम विशद आपदाओं को सहते हुए कठिन से कठिन परिस्तितियों से होती हुए भक्त सिरोमडी नर्सिंग महताजी के जीवन की कुछ और भी अदवुत घटनाएं आप सभी के समक्ष प्रस्तुत हैं नर्सिंग रामजी बड़ी सावधानी से पशुओं का पालन करते थे अपनी और से जान बुझ कर काम में तनिक भीला परवाही नहीं करते थे जब इससे फूर्षत मिलती तब भजन पूजन करते थे अनिथा नहीं करते थे कथा किर्टन में जाते थे अथवा सादु संग किया करते थे किन्त जब उन्हें समय मिलता परन्तु भौजाई उनसे कभी संतुष्ट नहीं रहती थी, वह हर छण उन्हें तंग करने का कोई न कोई आउसर ढूरती रहती थी नर्सिंग रामजी उनके दुष्ट सभाव के कारण उससे बहुत डरा करते थे, अपनी ओर से हर छण ऐसी चेश्टा किया करते थे, कि जिससे उनकी भौजाई को किसी प्रकार की शिकायत करने का मौका ही नप्राप्त हो अधिकतर वह घर पर भी तभी आते थे, जब घर में बड़े भाई होते थे, जिस दिन सरकारी काम से वन्शी धर कहीं बाहर चले जाते, उस दिन तो मानो नर्सिंग राम की दुर्दशा हो जाती दुरित गवरी का परतेक दिन का क्रोध मानो उसी दिन जागरत हो उठता और वह जितना कष्ट पहुंचा सकती, उस दिन उतना दोनों पति पत्नी को पहुंचाती फिर भी भक्त राज कभी विचलित न होते, स्रीमत भगवत गीता में जो भगवान ने यह कहा है, जिसका मन दुख प्राप्त होने पर उद्वेग रहित रहता है, सुखों की प्राप्त की अस्प्रिहा जिसकी दूर हो गई है, तथा जिसके राग, भय और क्रोध नश्ट ह हो गया है, ऐसा मुनी स्थिर बुद्ध कहा जाता है, ठीक इसी स्थित के अनुसार सब कुछ शांती पुरुवक सहन करते हुए, आनंद पुरुवक अपना काम करते रहते, एक दिन वन्शी धर राजिकार से बाहर गय हुए थे, नर्सिंग राम प्रातह काल घर का काम समाप करके घास काटने के लिए चले गया, और प्रायह संध्या समय तक घास का बोज लेकर लोटे, घोडों के सामने घास डालकर उन्होंने असनान किया, दिन भर जंगल में घूम घूम कर घास काटते रहने से वो चुधा से पीडित हो रहे, उन्हें अत्यंत भूख लगी थी, अत्य उन्होंने भोजाई से भोजन मागा, इस पर दूरित गवरी कड़क कर कहने लगी, देखो तू, बड़ा आया है भगत बनने, रोज सुबह घास काटने का बहाना करके घर से निकल जाता है, और दिन भर विकमंगों के साथ भटकता रहता है, घर बार की कुछ भी घास लाने चला गया था, आज कल घास के लिए बहुत दूर जंगल में जाना पड़ता है, इसलिए बहुत देर लगती है भोजाई, इस परकार नर्सिंग राम ने अपनी निर्दोषता साबित करनी की चेश्टा कि, इस बीच दूरित गवरी ने कुछ बासी रोटिया नर् में कई प्रकार की ताजी चीजें तयार थी, परन्तु ये नर्सिंग मेहता के योगे नहीं समझी गई, जठानी के इस वेवहार को देखकर पती परायना मारिक बाई को असह कष्ट होगा, एक सती भला अपने जीवन सर्वस्व पति देवता की दुरदशा कैसे सहन कर सकती ह भले ही औरों की दृष्टी में, वह सब प्रकार से अयोग्य ही क्यों नहो, मारिक बाई का हिर्दय विदिर्ण हो गया और वह कसक उसके नित्र द्वार से आसों के रूप में चरने लगी, उस समय वह और कर ही क्या सकती थी, द्रव्यो पार्जन में अशक्त और पराधीन प गेट की ज्वाला शांत करने के लिए, जियों त्यों करके कुछ रोटी के टुकडे, गले के नीचे उतारे और पानी पी कर उठ ले, बस क्या था, दुरित गवरी के क्रोधा नल में मानो घी की आहूती पड़ गए, वह चिला चिला कर कहने लगी, देखो, देखो भजन में शाधू और भोजन में भीन, ऐसा दिमाग मेरे घर में नहीं चलेगा, इतनी तकलीफ तो मैं तेरे भाई के लिए भी नहीं उठाती, वह तो वेचारा जो हाजिर्शो हुजूर कर लेता है, और इसका तो मिजाज ही दूसरा रहता है, भाग मजूर का और मन राजा का, मैं कह देती हूँ, कल से जहां अच्छा भोजन मिले, वहीं जाकर खा ले ला, आज से मेरे घर में तेरा कोई काम नहीं है, मैं तेरी और तेरी इसको भारिया की गुलाम नहीं हूँ, अकारण भोजाई को, इस प्रकार आग बवूला होते देख, नर सिंग राम कुछ बोल ना सके, चुप चाप उसकी बातें सुन रहे थे, परंतु उनके मौन से दुरित गवरी का रोश बढ़ता ही गया, उसने रणचंडी का स्वरूप धारन कर लिया, और गरज गरज कर वह अनाप शनाप भकने लगी, इतने में ही वन्शी धर आ पहुँचे, पती को देखते ही दुरि से रहो, कमाने का तो ठिकाना नहीं, और मिजाज इतना, बस अब इस घर में या तो नर्सिंग रहेंगे, नहीं तो मैं रहूँचे, मायाविनी पतनी के चक्कर में पढ़कर, अच्छे अच्छे पुरुष भी मरकटवत बन जाते हैं, फिर बेचारे वन्शी धर का क्या दो दुरित गवरी का पक्ष लेकर, वह भी नर्सिंग राम को ही दोशी मान कर, खोटी खरी सुनाने लगी, और अंत में उन्होंने कठोरता पुर्वक घर से निकल जाने की आज्या भी दे दी, अब नर्सिंग राम को क्या सहारा था, वह पतनी को वहीं छोड़कर उदास मन घर से मिकल पर, और मुहले के चबूतरे पर चले आए, वैशाक शुकल पूर्णिमा के चंद्रमा अपनी शंपोन कला से प्रकाशित होकर, पिर्थिवी पर अम्रित की वर्षा कर रहे थे, परंतु उससे नर्सिंग राम को तनिक भी शान्ती नहीं मिलती थी, वह प्राया आधी रात तक बैठे बैठे यह विचार करते रहे, कि क्रोध उतरने पर बड़े भाई को अवश्य पश्चा ताप होगा, और वह थोड़ी ही देर में पुनह मुझे बुलाने आईए, उसके बाद उन्हे निद्रा आ गई, रातह काल हो गया, पर किसी ने नर्सिंग राम की प्रीत करते हैं, निहस्वार्थ प्रीत करने वाले तो मात्र एक वही विश्वंभर परमात्मा है, अतह अब घर जाने से लाव क्या होगा, वह चबूतरे से उठे और एक और चल पड़े, वह कहां और किस लिए जा रहे हैं, इसका उन्हें कोई ज्यान नहीं था, वह चलते कोशों दूर एक भीशन जंगल में आ पहुचे, भूक प्यास और रास्ता चलने के कारण वह बहुत ठक गए थे, अतेव, विश्राम करने के लिए एक वट विरिक्ष की छाया में बैठे, अब प्रायह सायं काल हो रहा था, वह विचार करने लगे, कि अब कहां जाना चाहि इस संसार में दूसरा अपना है ही कौन, सर्व संता पहारी, परम कल्यान कारी, भगवान भोले नात के अत्रिक और कोई शर्ण देने वाला नहीं, प्रायह आठ वर्सों से रोज शिव की पूजा करता आ रहा हूं, प्रतेक शोमवार को रुद्री करता हूं, सामन भर बेल प पत्र चढ़ाता हूं, अवश्य ही, भक्त भय वंजन और घरदानी, भगवान शंकर मेरी शहायता करेंगे, नर सिंग राम इसी विचार में निमंगन थे, कि उनकी दृष्ट समीप में ही एक जिर्ण मंदिर पर पड़ी, वहां एक सुरम में सरोवर भी था, यह देखकर उन पूल आदिशे स्री शिव शंकर की पूजा की, फिर शिवलिंग के सामने सिर टेक कर फूट फूट कर रोने लगे, दीनानात, क्या मेरी दशा पर आपको दया नहीं आती, भाई भोजाई ने मुझे घर से निकाल दिया, अब मेरा कौन है, और मैं कहां जाओं, जन्म से ही, स मैं आपके द्वार पर पड़े गया हूँ, आप प्रसन होई, अन्य था मैं जल, अन, सब त्याग कर यहीं प्राण त्याग दूँग, और इस ब्रह्म हत्या का दोश आप पर लगेगा प्रभू, सिर्फ आप, नर्सिंग राम की दृष्टी में शिवलिंग पत्थर नहीं बलकि शाक्षात कहलास पती थे, अतेव, वह निरंतर विश्वास पुर्वक प्रार्थना करने लगे और रूधन करने लगे, जंगल की भयावनी रात थी, नाना प्रकार के हिंसक जन्तु चारों और से बोल रहे थे, कितने ही जीव जन्तु उस मंदिर में सोने के लिए आत और मनुष्य को देख कर डर से वहां से चले जाते, परन्तु नर्सिंग राम को इन सब बातों की कोई शुधि न थी, वह तो अखिल भूवन पति के ध्यान में पड़े थे, और उनहीं की पुकार कर रहे थे, धीरे धीरे रात बीती, सुर्य भग्मान के आगमन से पृतिव दिन बीता और रात आई और इस तरह दिन के बाद रात और रात के बाद दिन आता और चला जाता, परन्तु वह उसी इस्थिति में पड़े रहे, वह अपनी श्रद्धा और संकल्प से लेश मात्र भी विचलित नहीं हुए, इस प्रकार प्रायह सात दिन की उग्र तपस्य से कैलास पति का आसन डोल गया और सात में दिन आधी रात की बाद भग्मान भोले नात भक्त के सामने शाक्षात प्रकट हो गया, उन्हें देखते ही भक्त राज उनके परम पावन चरण कमलों पर यह कहते हुए लोट गये, कि मेरे भोले नात आप आगे, मेरे शंभू आगे, भग्मान शंकर ने कहा बेटा, मैं तुम्हारी साथ दिन की घोर तपश्या से, अत्यंत प्रसन हूँ, तुम मुझसे इच्छित वर मांगने, भक्त राज ने नमरता पुर्वक प्रार्थना की, भगोन, मुझे किसी वर्दान की इच्छा नहीं, फिर भी आपकी ज्या वर मांगने की है, अते जो वस्तु आपको अत्यंत प्रीये हो, वही वस्तु आप वर्दान में देने की कृपा करेज़, तुमने तो वर्दान बड़ा सुंदर मांगा, जगत भर में भग्मान श्री क्रिष्न से अधिक प्रीये, वस्तु मेरी दृष्टी में दूसर कोई नहीं है यदि तुम चाहो तो मैं तुम्हें भग्वान स्री कृष्ण के दर्सन करादू भग्वान सदा शिव ने उत्तर दिया भग्वन यही तो इस असार संसार में सारभूत और दुर्लव वस्तु फिर जो वस्तु आपको प्रियति प्रिय है उसे अप्रिय कहने के ध कौन भला कर सकता है नर्सिंग राम में निवेदन किया नर्सिंग राम की ऐसी निष्ठा देखकर शिव शंकर अविनासी को बड़ी प्रसनता हुई उन्होंने भक्त राज को दिव्य शरीर प्रदान कर उन्हें साथ लिवा कर दिव्य द्वारी का धाम के लिए त्वरित प शिनर्सिंग मेहता के साथ बात की बात में भगवान स्री कृष्ण चंद्र जी के परम धाम द्वारिका में पहुंच गए उस दिव्य पूरी की अलो की किशोभा देखकर भक्त राज मुग्द हो गए उन्होंने उस धाम के विशय में कहा है कि वहां की भूमी सोने की है वह के महलों में विद्रुम मडी के अस्तंब लगे हुए है और छत रतनों से जड़ी हुई है वह दिव्य पूरी नित्य नए श्रिंगारों से सुसजित रहती है वहां सदा दिव्य प्रकाश फैला रहता है जिसका तेज यहां के प्रकाश करोड गुना दिखता है वहीं के प् राप्त होती है वहां के प्रकाश बेचारे सुर्य चंद्र की क्यातुलना की जाय करोडों सुर्य के समान जियोती तो केवल स्री भगवान की एक नखमणी से निकलती रहती है ऐसे परमधाम की दिव्य शोभा को देखते हुए भगवान स्री शिव शंकर द्वारिका धीश क के राज महल में पहुंचे उस समय वहां भगवान की धर्म सभा बैठी हुई थी राज राजेश्वर देव की नंदन श्री कृष्ण राज सिंग हासन पर विराजमान थे उनकी सभा के सभासद परम भागवत उग्रसेन बलराम अक्रूर उद्धव विदूर अर्जुन दियथा अस्थान विराजमान थे तथा भगवान की 16108 पटरानिया भी विद्धिमान थे भगवान शंकर को देखकर सभी सभासद उठ खड़े हुए स्वयम भगवान तुरंत आसन छोड़कर शिग्रता से शीव शंकर का स्वागत करने के लिए दवर पड़े उन्होंने ह आथ जोड़कर श्री शिव शंकर का स्वागत किया और उन्हें एक दिव्य आसन पर बिठाया तत पश्चात उनकी विधिवत पूजा करके आगमन का कारण पूझा सदा शिव ने उत्तर दिया भगवन यह जूनागड का एक उच्च ब्रामण कुलोत पन वैश्नों भक्त है इसने साथ दिन तक कठोर तप करके मुझे प्रसंद किया और मैंने इसको वरदान में अपने प्रीय वस्तु देने का वचन दे दिया है इसलिए आज मैं इस वैश्नों भक्त को आपके पुनित चर्ण कमलों में समर्पन करने के लिए आयंगे आप भक्त वत्सल हैं सदा भक्तों के अधीन रहते हैं अतेम आशा है मेरी प्रार्थना आप अवश्य स्विकार करें इतना सुनते ही भघ्वान श्रीकृष्ण ने प्रसन्यता पुरुव भक्त राज नर्सिंग राम के सिर्फर हात रखकर उन्हें स्विकार कर लिया और भघ्वान श्री शिव शंकर वहां से विदा हो गया भक्त राज प्रेम से गदगद होकर स्री प्रहु के चर्णों में लोट गए अश्रुधारा से उन्होंने स्री चर्णों को पखार दिया भगवान ने भक्त राज को संबोधित करके कहा वद्स मेरे और महिश्वर के स्वरूप में किंचिन मात्र भी अंतर नहीं है मैं शंकर को अपना आराध देव समस्ता हूँ और शिव शंकर मुझे को इस प्रकार हम दोनों के अभिन होने के कारण तुमने जो शंकर की पूजा की है वह वास्तों में मेरी ही पूजा है प्रभू मैं किसी योग्य हूँ मैं तो भगवान सदा शिव की कृपा से स्री कृष्ण शर्णम मौम शब्द भर जान सका हूँ इस प्रकार नर्सिंग राम ने नमरता पुर्वक मिनिदन किया वस्तों जो मनुष्य मुझे अपना स्वामी समस्ता है मैं उसका दास बन जाता हूँ तुम्हारी नैश्ठिक भक्ति देखकर आज मैं अत्यंत प्रसंद हुआ हूँ इतना करकर भगवान नर्सिंग राम को अपने अंतह पुर में ले गए और उन्होंने अपना सारा वैभव नर्सिंग राम को दिखाया उस समय से नर्सिंग राम स्वयम स्री भगवान की सेवा में रहने लगे उन्ही दिनों सरत पूर्णिमा का समय आ गया और स्री धाम में उसकी तयारी हुई ततकाल विरिंदावन की तरह सुरम में रास मंडल तयार हो गया और सोलह सहस्त्र गोपियां और उतने ही भगवान के स्वरूप प्रकट हो गया उसी समय भक्त राज ने भी गोपी वेश में अपना राग छेड़ दिया वो भगवत गुडगान में एकदम तल्लीन हो गया उनके इस भाव को देखकर गोपाल अत्यंत प्रसन हो गया और उन्होंने पुरसकार में भक्त राज को अपना पीतांबर उढ़ा दिया उसके बाद स्री भगवान ने शंक ध्वन की और रास प्रारंब हो गया भगवान ने नर्सिंग राम के हाथ में दीपक देकर रास मंडल के बीच में खड़ा कर दिया भक्त राज रास देखने में तन मैं हो गये अकस्मात दीपक की जलती हुई शिखा उनके हाथ के वस्तर में लग गई बस उनका सारा हाथ दीपक की भाथ जलने लगा हाथ ही मशाल बन गया परन्त भक्त राज को इसकी तनिक विश्व धिन रहे उनका मन तो श्री प्रभु के साथ एक हो रहा था शरीर के साथ उसका कोई संबंध ही नहीं था अतिव वह एक भाव से अन्त तक रास दर्सन करते रहे उनका चित एक छण के लिए भी विचलित नहीं अन्त में रास लीला समाप्त होने पर स्वयम भग्वान की द्रिष्टी नर्सिंग राम के जलते हुए हाथ पर पड़ी तुरंत उन्होंने आगे बढ़कर हाथ की आग को बुझा दिया और प्रेम से हाथ फेर कर उसकी सारी तीड़ा हर लुँँँँँँद भक्त राज की इस्तन मैता को देख कर रुकमिडी आदि महादेवियों को बड़ा आश्यरी हो माता रुकमिडी ने तो प्रसंद होकर अपना हार ही उतार कर भक्त राज को पहना दिया इस प्रकार आनंदोत्सो भगवत दर्शन और भगवत सेवा में नर्सिंगराम को प्रायः एक मास बीत गया परन्त उन्हें यह समय एक निमेश अधिक नहीं जान पड़ा एक दिन वह बैठे बैठे भगवान की चरण सेवा कर रहे थे कि अचानक उनका ध्यान अपने स्वभागी पर गया और वह सोचने लगे मैं कितना धन्य हूँ जो मुझे साक्षात लक्ष्मी तथा देव मुनियों को भी दुरलब भगवान की चरण सेवा करने का सुवसर प्राप्त हुआ परन्तु ऐसा सौभाग मुझे अपनी भवजाई की ही कृपा से प्राप्त हुआ अतेव मुझे उन्ही का उपकार मानना चाहिए भक्त राज इसी विचार में डूबे हुए थे कि ये काएक उन्हें भगवान की वानी शुनाई पड़ी उन्होंने कहा बस तुम्हारी सेवा और एकांत भक्ती से मैं अत्यांत प्रसन्न हूँ कहो तुम क्या चाहते हो नर्शिंग राम ने निवेदन किया भगवन यदि दास की दृष्टता न समझी जाए तो इससे पहले मेरा एक प्रश्न है यदि किसी दरिद्र मनुष्य को चिन्ता मणी मिल जाए और वह फिर भी सामान निधन के लिए लालच करे तो उसे क्या कहा जाएगा भगवान ने उत्तर दिया असंतोशी मुर्क तब स्वामी आप मुझे मुर्क क्यों बनाना चाहते हैं चिन्ता मणी के शमान अपने चर्ण कमलों की प्राप्ति करा कर फिर आज मुझे अन्य मांग की आशा रखते हैं नात मुझे भुलावे में न डाली मैं अब और कुछ नहीं चाहता मैं अब सदा आपकी चर्ण सेवा में ही रहना चाहता हूँ नर्सिंग राम ने नम्रता पुरुवक कहा वद्स तुम्हारे निष्ठा धन्य है परंतु जगत में प्रते ग्रहस्त के ऊपर तीन प्रकार के रिन होते हैं पहला रिन है इस्त्री पुत्रादी का दूसरा पितरों का और तीसरा देवों का मनुष्य ग्रहस्तास्रम को स्विकार करके जब तक इन रिनों से मुप्त नहीं हो जाता तब तक उसे पुनर जन धारन करना पड़ता है अता मेरी आज्यां से मृति लोप में जाकर तुम इन तीनों रिनों से मुप्त हो जाओ भगवान ने मुस्कुराते हुए कहा नर्सिंग राम को यह सुनकर बड़ा दुख हुआ भगवान से अलग होना उनके लिए असहनीय था अता उन्होंने सजल मित्रों से कहा प्रभव आपके चरणों की धूली प्राप्त होने पर भी क्या कोई रिन शेस रहता है नात ऐसी आज्यां देकर आप पुनह मुझे संसार में नफस आईए मैं संसार से त्रसित होकर आपके चरणों में आया हूँ आपके चरणों से विमुख होकर मैं पुनह संसार के व्यावहारिक कारियों में नहीं फसूंगा भगवान ने कहा भक्त राज सत्य है मेरी शरण प्राप्त होने पर जीव तमाम रिणा अनुबंध से मुक्त हो जाता है तुम भी अपने उपर कोई रिण न समझो पर लोक संग्रह के लिए तो रिणों से मुक्त होना ही चाहिए तुम जाओ, सब काम मेरी पूजा समझ कर करो साथ ही मेरे विग्रह की भी अर्चना करो तुम्हारे जैसे एकांतिक भक्त के लिए यद्यपी मुर्ति पूजा अनिवारे नहीं है फिर भी मैं तुम्हें ध्यान पूजा करने के लिए अपनी प्रतिमा देता हूँ इस प्रतिमा की पूजा अर्चना करने और ध्यान करने से तुम्हारी भक्ती और भी ध्रिन हो जाएगी साथ ही साथ यह कर्ताल भी मैं देता हूँ, इस कर्ताल के द्वारा जब तुम मेरा किर्तन करोगे तभी मैं तुम्हारे पास उपस्तित हो जाओगा और तुम्हारे ग्रियस्थाश्रम के सभी कारियों को सिद्ध कर दूँगा मेरा यह प्रण है जो अनन्य भाव से मुझ में इस्थित भग मुझ परमेश्वर को निरंतर चिंतन करते हुए निसकाम भाव से बस्ते हैं उन नित्य एकी भाव से मुझ में इस्थित पुर्षों का योग शेम मैं स्वयम वहन करता हूँ जो मनुष्य मेरे इस प्रण को अस्मन रखकर तद नुकूल आचरन करता है वो ग्रियस्थाश्रमी होने पर भी कभी दुर्गति को नहीं प्राप्त होता अता तुम जून अगड़ जाकर अनन्य भाव से मेरी भक्ति करो भगवान के इस प्रकार आश्वासन देने पर नर्सिंग राम राजी हो गए भगवान ने उन्हें अपनी प्रतिमा और करताल सोप दी एवं पितांबर और मयूर पुछ का मुकुट पहना दिया नर्सिंग राम ने भगवान के स्री चरणों पर गिर कर बार बार प्रणाम किया और फिर भागवती प्रेणा से तुरंत जून अगड़ जाप पहुचे भक्त गण आप सभी का पुनह एक बार हार्दिक स्वागर अभिनंदन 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 भक्ती सागर के इस तट पर आप सभी भक्तों को स्री नर्शिंग महता जी के जीवन की आगे की कथा से उगत कराना है भगवान स्री कृष्ण चंद्र जी के स्री धाम से लोट कर जूनागड आजाने के पश्चा भक्त शिरोमड के जीवन में क्या-क्या घटनाएं घटती हैं उन घटनाओं की ओर आपका ध्यान आक्रिष्ट करते हैं अतह शान्ति पुर्वक एक आग्रमन से इन कथाओं का श्रमड करे आपका कल्यान होगा प्रातहकाल का समय था इसी समय भक्त प्रवर नर्शिंग राम जूनागड के समीप गरुणासन से उतर पड़े उन्होंने एक समीप वर्ती तालाब पर अश्नाना दिकिया नित्तिक्रियाओं से निवरित्त होकर कुछ छण भगवत भजन किये उसके पश्चात उन्होंने सोचा मैं किसके पास चलू भाई भौजाई ने तो उसी दिन घर से निकाल दिया था वे लोग क्यों मेरा स्वागत करेंगे परंद उनके सीवा अपना दूसरा है भी कौन पहले तो उन्ही के पास चलना चाहिए चाहें वे मेरा अपमान ही क्यों न करेंगे उनके पास भगवान की दी हुई प्रतिमा करताल, मूर, पुछ का मुकुट और पितामबर के सिवा और कुछ तो था नहीं इन्ही वस्तुओं के साथ वैश्णों वेश में वो अपने घर आये उन्होंने बड़ी बिनम्रता के साथ अपने भाई भावजाई को प्रडाम किया उनके इस वेश को देख कर वन्शी धर को बड़ा आश्चरे और साथ ही साथ क्रोध भी उत्पन्न हुआ उन्होंने कहा अरी मुर्क तैने यह क्या बानाधारन किया है मस्तक पर तिलक गले में तुलसी की माला हाथ में कर्ताल सिर पर मोर पुछ का मुकुट और कमर में पितांबर यह सब किसने तुझे पहनाया है उतार फेंक इश्वेश को नर्सिंग राम ने बड़ी विनय के साथ कहा भाई जी यह आप क्या कह रहे हैं यह वेश स्वयम वैकुंठ वासी भगवान स्री किष्ण जी का दिया हुआ है मेरे लिए यही उनका परम पवित्र प्रसाद है भगवान के प्रसाद की अवग्या स्वयम भगवान की अवग्या है भाई जी वन्शिधर ने तिरस्कार पुर्ण सब्दों में कहा नी रहा दो बालकों का पिता हुआ यह विखारियों का वेश छोड़कर दो पैसा पैदा करने के बारे में सोच दो पैसे जुटाने का उपाय सोच ना अतजात में क्यों मेरी हेटी कराता है भाई यह सब चाल छोड़कर ठीक रास्ते पर आ जाए तो अब भी राजा से कह सुनकर तुझे दस पांच की कोई नोकरी दिला दूँगा इस पागलपन में क्या रखा है भूखों मरना पड़ेगा तुझे भाई आप मेरी बड़े भाई होने के नाते पिता तुल्ले पुज्य है आपकी बाते मानना ही मेरा धर्म है परन्तु मैं लाचार हूँ यह वेश मेरे प्रियतम परमात्मा का दिया हुआ है यह मुर्ति करताल मुकुट पितामबर आदि सभी वस्तुएं उन्ही से प्रसाद स्वरूप प्राप्त हुई है अतह ये मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिय है इन वस्तुओं का और इश्वेश का त्याग मुझसे जीते जी अब नहीं हो सकता अवश्य ही संसार की दृष्टी में यह मेरा पागलपन है दुनिया का चश्मा ही न्यारा है दुनिया को सयाने मनुष्य दिवाने से प्रतीत होते हैं यह इतिहास प्रसिद्ध बात है क्या प्रहलाद को हिरन कशीपू ने पागल नहीं समझा था विभीशन को रावन ने मुर्ख नहीं समझा था जहां ऐसी बाते हैं वहां तो दिवाना बन कर रहना ही श्रेसकर है, आशा है, इस धिठाई के लिए आप मुझे छमा कर देंगे, नर्सिंग रामो, निर्भी कता पुर्वक, भाई से यह उत्तर दिया, बेवकूप, क्यों व्यर्थ मुझे समझाने की चेश्टा कर रहा है, भगवान कहां तेरे ल अंदों को यदिवह दर्शन देने लगें, तब तो संसार ही सूना हो जाए, बैकुंठ में फिर प्रवेस करने को भी जगह ना मिले, अरे कोई धूर्त मिल गया होगा धूर्त, जैसे को तैसा मिला, इसमें कौन न आई, मूरक को मूरक मिला, आओ मूरक भाई, नर्सिम, अब इस बेवकूफी को छोड़, नहीं तो बहुत पश्ताना पड़ेगा, नात गोत संबंधी कोई साथ न देगा, लड़की का विवाह तो हो गया, परन्त लड़के का विवाह होना, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा, और विवाह नहीं होने से हमारा कुल भी न नीचा माना जाएगा, वंशी धर ने पुनह समझाने की चेश्टा की, भाई जी, मुझे तो बस मूरक ही रहने दीजिए, यदि परमात्मा की भक्ति करने से आपका कुल नीचा हो जाता है, तो ऐसे कुल की मुझे कोई जरूरत नहीं, अभी तक दुरित गोरी चुपचाप दोनों भाईयों की बातचीत सुन रही थी, परन्तु अवनर सिंग राम का हठ उसको असहे हो उठा, उसने बीच में ही उनकी बात काटते हुए, रोश पूर्ण सब्दों में कहना प्रारंब किया, दुरित गोरी ने कहा, देखो तो, बड़ा टीका लगा कर भगत राज आ छोटे बड़े का तनिक भी लिहाज नहीं है, लाक समझाओ परन्तु अपनी ज्यान कतनी नहीं छोडेंगे सुन, तेरा ग्यान तु अपने पास रख, हमें तुझे साथ रख कर नात गोत में अपनी नाक नहीं कटानी है, या तो यहवेश उतार दे और भले आदमी की तरह घर में रख, और नहीं, तो हमें मुहमत दिखा, मैंने तुम सब लोगों का रिल नहीं खाया है, यदि कुछ भी लाज शर्म हो, तो अपनी कुभारिया को साथ लेकर घर से निकल जा, इतने दिन नमालूम कहां भूखों मरता रहा, अब फिर मेरी जान खाने के लिए आटप का भाभी, ऐसे कठोर वचन क्यों मुह से निकाल रही हो, यदि आपको मेरा कुटुंब भार स्वरूप हो रहा है, तो कल से मैं अलग ही हो जाओंगा, आप व्यर्थ मन में कलेश न रखें, मैं तो आपको माता के समान मानता हूं, नर सिंग राम ने बड़ी विनम्र शब्दों में यह बात कही, तू बड़ा टेक वाला है, यह मुझे मालूम है, यदि ऐसी ही तेरी इच्छा है, तो फिर कल क्यों, आज ही अच्छा मुहुरत है, फिर यह अन जल तेरा कमाया हुआ तो है नहीं, तू अभी अलग हो जा, तू तो बड़ा भगत होकर आया है, तुझे किस बात की चिंता है, दुरित गवरी ने उलाहनों की बवचार कर दी, दुरित गवरी शिग्र से शिग फिर अलग हो जाने पर ही तुली हुई थी, यह बात नरसिंग राम से चीपी नहीं रही, उन्होंने देखा कि अब अपनी ओर से साथ रहने पर जोर देना विर्थ है, अब तो भगवान के भरोसे इस घर से तुरित निकल जाना ही मेरे लिए उचित होगा, अतेओ, वह अप अपनी धर्म पतनी और सोलह वर्सिया पुत्री तथा पुत्र के साथ अलग होने के लिए तैयार हो गए, उन्होंने वन्शी धर से कहा, भाई, आप लोगों की आज्या शिरोधारे कर अभी अलग हो रहा हूं, आप कुझ्य हैं आशिरवाद दीजिएगा, कि मैं अपना धर पालंग करने में समर्थ हो सकूँ, साथ ही मेरी प्रार्थना है कि आप मन में कोई कुभाव, कोई कलेश न रखियेगा, छोटे भाई की तरही मुझ पर सदा स्नेह रखियेगा, इसी से मैं कृतार्थ हो जाऊंगा, बस विदा लेता हूं, इतना कहकर उन्होंने बड़े भा प्रणाई को प्रणाम किया, उधर मारी गवरी ने भी दुरित गवरी को प्रणाम करते हुए कहा, जिठाने जी, आपको प्रणाम करती हूं, और आपकी शुवासीश चाहती हूं, वंशिधर अभी चुप ही थे कि दुरित गवरी बोल उठी, बस अब अधिक ज्यान न बैठ, हमें इससे कोई मतलब नहीं, अपनी यह सीख किसी भीख मांगने वाले लंगुटिये को देना, हम संसारी लोगों को इसकी कोई आवश्यक्ता नहीं, वंशिधर अंत तक मौन ही रहे, मानो मौनम सम्मतिलक्षम, वाली कहावत यथार्थ हो रही थी, अपनी पत्नी से भिन उनको कुछ न कहना हो, ऐसा प्रतीत हो रहा थी, नर्सिंग राम अपने छोटे से परिवार के साथ चुपचाप घर से विदा हो ली, उनके मन में हर्ष या शोक की तनिक भी छाया नहीं थी, गीता में श्री भगवान ने कहा है, कि जिसका मन दुखों की प्राप्त में वो द्विग्न नहीं होता, जिसकी सुखों की प्राप्त की अस्प्रिहा दूर हो गई है, जिसका राग, भय और क्रोध नश्ट हो गया है, वहमुनी अस्थिर बुद्ध कहा जाता है, सच्चे भगवत भक्त की यही इस्थिती है, नर्सिंग राम भी ऐसे ही भक्त थे, उनकी बुद्ध अस्थिर हो चुकी थी, परन्तो इस्थियों का हिर्दय बड़ा ही कोमल होता है, थोड़ा भी कष्ट आने पर, उनके नेत्र जरने लगते हैं, भक्त राज की धर्म पत्नी माणिक बाई, घर से निकलते ही, रोने लगी, कुछ दूर जाने पर उन्होंने बहराई होई आवाज में पूछा, नात, अब हम किसके आधार पर रहेंगे, किसके सहारे रहेंगे, प्रिये, शोक करने का कोई कारण नहीं है, धर्म शाला में चल कर निवास करेंगे, जो परमात्मा एक चीटी से लेकर हाथी तक का भरन पोशन करता है, वो क्या हमें भूखों रखेगा, हमें दुखी रखेगा, उस धर्म शाला के समीप ही एक जलाशय और मंदिर भी है, अतेव, यहां कम से कम असनान ध्यान में तो को अर्चन पड़ेगी ही नहीं, नर्सिंग राम ने द्रिंधता के साथ पतनी को समझाया, प्रानेश, धर्म शाला में तो मुसाफिर और सादु फकीर रहा करते हैं, ग्रियस्त लोग धर्म शाला में रहना अच्छा नहीं समझते, फिर हमारी नागरजात अत्यंत द्वेश कर ने वाली है, इस बात का भी विचार कर लेना चाहिए, मारिक भाई ने लोगिक व्यवहार की स्मित दिला प्रिये, यह संसार भी एक प्रकार की धर्म शाला ही है, जिस प्रकार इस छोटी सी धर्म शाला में मुसाफिरों का आना जाना बराबर लगा रहता है, उसी प्रकार, संसार रूपी विशाल धर्म साला में भी मुसाफिर रूपी अनेक जीओं का आवा गमन लगा रहता है राजा से लेकर रंक तक सभी मनुश्यों का यही हाल है इसमें विचार करने की कोई बात नहीं है नर्सिंग राम ने तात्विक धंग से समझाया जैसी आपकी इच्छा कहकर पती वर्ता मानिक बाई चुपुरू गया भक्त राज नर्सिंग महता जी सकुटुम्ब गाउं से बाहर धर्म शाला में जाकर ठहर गया उनके परिवार की एक मात्र संपत्ति थी भगवान की दी हुई प्रतिमा करताल और मुकुट। सायंकाल हो जाने पर भक्त राज भगवान की प्रतिमा के सामने बैठकर प्रेम पुरुवक भजन करने लगे उनके नित्रों से प्रेमाश्रु वह रहे थे प्रायह आधी रात तक भजन निरंतर चलता रहा उसके बाद भजन बंद कर नर्सिंग रामजी शयन की तयारी कर रहे थे कि ठीक उसी समय एक धनाड़े शेठ ने नर्सिंग रामजी के पास आकर पड़ाम किया और फिर वह एक और बैठ गए नर्सिंग राम मनुष्य मात्र को हरी जन समस्ते थे और इसलिए सब को इसी शब्द से संबोधित किया करते थे उन्होंने कहा हरी जन आप कहा रहते हैं भक्त राज मैं एक परदेशी महाजन हूं आज कल यात्रा कर रहा हूं कृपया आप अपना हाल सुनाईए सेठ जी ने संग्षेप में अपना परिचे दे कर प्रश्ण किया नर्सिंग राम ने अथ से इति तक अपनी सारी घर वीती सुना दी साधु पुरुषों के दिल में किसी से कुछ छिपाव तो होता नहीं सेठ जी ने उनकी दशा पर समवेदना प्रकट करते हुए कहा भक्त राज आपकी इस्थिती सुनकर मुझे बड़ा कश्ट हुआ यदि आप बुरा न माने तो मैं आपकी कुछ सेवा करना चाहता हुँ सेठ जी आपकी उदारता धन्य है मैं आपका आभारी हुँ परन्तु सबसे पहले मैं आपका पूरा परिचय जानना चाहता हुँ नर्सिंग राम ने आग्रह पुर्वक कहा भक्त शिरोमणी यदि आपकी यही इच्छा है तो मैं पहले अपना पूरा परिचय ही दे देता हुँ आप से कोई छिपाव तो है नहीं मैं अक्रूर हूँ भग्वान स्री कृष्ण को आपके निर्वाह की अत्यंत चिंता रहती है इसलिए स्री भग्वान की आज्या से मैं आपके पास आया हूँ आप जो कुछ चाहिए उसे निसंकोच भाव से मुझे सुचित कीजी अक्रूर जी ने आग्रह पुरुवक कहा भग्वान का आकासमात कृपा जानकर भक्त राज गदगद हो गया उनके मन में निश्चे हो गया कि भग्वान का योग शेमम वहा मिहम वचन सर्वता सत्य है कुछ शन कृतग्यता पूर्ण हिर्दै से भग्वान का स्मरण करकी भग्वान की प्रिणा से ही नर्सिंग राम बोले महाराज रहने के लिए एक मंदिर जीवन रक्षा के लिए कुछ अन जल तथा साधु सेवा के लिए आवश्यक सामग्री इसके सिवा मुझे और क्या चाहिए अच्छा प्रातह काल होते ही आपके आज्यानुसार सारी विवस्था हो जाएगी फिर तो कोई चिंता नहीं रहेगी अक्रूर जी ने प्रश्ण किया अभी तो कोई चिंता नहीं रहेगी अगर कल इश्वर इक्षा से कोई नई चिंता उत्पन्न हो जाए तो उसे भगवान जाने और आप जाने भक्त राज ने अपनी ओर से निश्चिंतता प्रकट की भक्त राज की निश्चिंतता तथा जल पदमवत संसार से निरलितता देख कर अक्रूर जी दंग रह गये और उनका दुय अर्थिय उत्तर सुनकर हस्ते हुए उनकी वाक चातुरी की प्रशंशा करने लगे दूसरे दिन प्रातह काल नर्शिंग रामत अस्नान आदि नित्य कर्मों से निवरित्त होकर भजन पूजन में प्रवित्त हुए और अक्रूर जी सेठ के वेश में सहर में जाकर उनका सारा प्रवंध करने लगे उन्होंने एक अत्यंत सुन्दर मकान उनके रहने हे तु मोल खरीद लिया अन्यान ग्रिहस्ती की सारी वस्तुएं खरीद कर उसमें भर दिये सारा प्रवंध हो जाने पर अक्रूर जी ने भक्त राज के पास आकर कहा भक्त राज आपकी आज्या के अनुसार सभी वस्तुएं तथा मंदिर आप चल कर देख लीजिये और जैसी राय हो बतलाईए मेरी राय क्या है आप जैसा ठीक समझें वैसा कर दें आपकी राय में ही मेरी राय है केवल हजार पांच सौ साधूं की पंगत लग सके और भगवान की सेवा अर्चा हो सके बस इतनी विवस्ता उस मकान में होनी चाहिए नर्सिंग राम ने बिनम्रता से कहा आप चलिये ना सब प्रकार की विवस्ता हो गई है अकरूर जी ने आग्रह किया भक्त राज परिवार सहित उस मकान में आ गए उन्होंने देखा मकान के अंदर स्री कृष्ण जी का मंदिर किर्तन शाला, पाक शाला, भंडार घर, अतिति शाला, सोने बैठने की जगह इत्यादी सब बातों की पूर्ण विवस्ता थी भंडार घर में तीन वर्ष तक के लिए परियाप्त अन्नादी सामग्री भर दी गई थी, किसी वर्ष्ट की कमी नहीं थी अकरूर जी ने कहा भक्त राज, श्री भगवान श्री कृष्ण जी के आज्यान उसार मैंने सारी विवस्ता कर दी है यह पाँच हजार स्वन्न मुद्रा आपको व्याय के लिए देता हूँ, अब आज्या दीजिए, मैं विदा होना चाहता हूँ श्री भगवान के जन भगवत स्वरूप ही होते हैं, परम भागवत नरसिंग राम सहसा कैसे अकरूर जी को विदा कर देते प्रेमा श्रूओं से उनके नित्र भर आये गला रूध आया, उन्होंने किसी तरह जैसी आपकी मर्जी कहकर उन्हें जै स्री कृष्ण किया अकरूर जी विदा हो गये, मानिक बाई ने रसोई बनाई, भक्त परिवार ने भगवान को भोग लगा कर, अम्रित स्वरूप प्रसाद ग्रहन किया इस प्रकार भक्त राज नर्सिंग मेहता, सकुटुम्ब उस भवन में भजन भाव करते हुए अपने जीवन व्यतीत करने लगे, और एक छण आया, जीवन में जिसका व्याख्यान आप सभी के शमक्ष प्रस्तत है भक्त राज नर्सिंग राम का जीवन एकांत भजन में बीतने लगा, सादुसंतों के अखाड़े में जाना, सत्संग करना, भजन गाना, यही उनके नित्य का कारित था यदि कोई भगवद भक्त उनको अपने घर भजन करने का अमंत्रन दे जाता, तो वह बड़े उल्लास के साथ, रात भर उसके घर जाकर भजन करते रहे इसके अतिरिक्त उनके घर पर सदा सादुसंतों का जमघट लगा रहता, और वह मुक्त हस्त होकर उनकी हर तरह से सेवा किया करते भगवद भजन और सादुसेवा के अतिरिक्त उनके जीम में दूसरा कोई कारिन नहीं था बाहर से आमधनी का कोई जरिया हो नहीं और खर्च खुले हाथों किया जाए, तो दूसरे की तो बात ही क्या, कुवेर के भंडार का भी अंत होते देर न लगे, यही कारण था कि भक्त नर्सिंग राम जी को जो द्रव्य और अन्नादि सामग्री अक्रूर जी दे गए थे, वह सब तीन वर्ष की जगह, छह महीने में ही समाप्त हो गई यहां तक नौबत आन पड़ी कि घर की एक-एक चीज बेच कर भगवान का भोग लगाया जाता और साधु संतों को संतुष्ट करने की चेश्टा की जाती, परन्तु यह अवस्था भी कब तक चलती थोड़े ही दिनों में जो इनी गिनी एक परिवार के काम के योग चीजे थी, वे भी प्राय समाप्त हो चली अब परिवार का काम बड़े संकोच से चलने लगा, परन्तु इतना होने पर भी भक्त राज एकदम निश्चिन्थ थे स्वप्न में भी यह चिन्ता उनके शान्त मन को अस्पर्ष न कर सकती थी कि कल क्या होगा, बस जैसे चलता था वैसे चलता था और वह अपने नित्य के भजन किर्तन में मस्त वव्यस्त रहते थी उन्ही दिनों एक नई आपदा उनके सिरापल, उना से स्री रंगधर मेहता के कुल कुरोहित, कुमर बाई को विदा करा ले जाने के लिए आप पहुंचे उस दिन प्रातह काल से ही भक्त राज किसी अस्थान पर भजन करने के लिए गए हुए थे पुरोहित जी ने आकर प्रश्ण किया मेहता जी कहां गए हैं, कहीं बाहर गए हैं, पधारिये महाराज, रसोई करती हुई माडिक बाई ने उत्तर दिया पुरोहित जी ने भीतर आकर अपना नाम, ठाम तथा आने का कारण विस्तार पुरवक्त सुनाया माडिक बाई ने आसन विछा दिया और यतोचित आदर सत्कार किया माडिक बाई पुत्री की विदाई सुनकर मन ही मन सोचने लगी, अब क्या होगा भक्त राज तो दिन रात भक्ती में लीन रहते हैं, कोई काम काज करते नहीं जहां नित्य भोजन की ही चिंता लगी रहती है, वहां कुमर बाई के दहेज का क्या प्रबंध होगा यदि बिना दहेज पुत्री को विदा कर दूँ, तो नात जात में बड़ी निंदा होगी थोड़ी ही देर बाद महता जी घर लवटाए, तब तक रसोई भी तयार हो चुकी थी केवल उनके आने की ही देर थी, आते ही उन्होंने प्रश्न किया सती भोग में अब क्या विलंब है, कुछ देर नहीं है, ला रही हूँ यह कहते हुए माडिक बाई भोग की सामगरी एक थाल में परोस कर ले आए भक्त राज ने भक्ति पुर्वक भगवान को नयवेद्य समर्पित किया, तत पश्चात स्वयम प्रसाद पाने की तयारी करने लगे उन्होंने पूछा, आज कोई साध संत आये हैं या नहीं? माडिक बाई ने उत्तर दिया, आज कोई साध संत तो नहीं आये हैं, एक अतिथी अवश्य आये हैं अक्रूर जी तो नहीं आ गए, महता जी ने हस्ते हुए कहा नहीं, कुमर बाई को लिवा जाने के लिए स्री रंगधर महता जी के पुरोहित जी आये हैं मैं तो इसी चिंता में पड़ी हूँ, कि पुत्री को विदा करने तथा दहेज आधि के लिए कम से कम इस समय सो रुपे चाहिए, जहां एक भी नहीं, वहां सो की बात भी कैसे की जाए इतना कहते हुए, माडिक बाई ने एक दिर्ग मिश्वास छोड़ा भक्त राज, पत्नी को चिंता कोल देख, बड़ी शान्ती से समझाने लगी साथवी, मेरा मेरा करती हुई, तुम इतनी चिंता क्यों करती हो इन पुत्र पुत्री के हम तो नाम के माता पिता है वास्तिविक पिता तो हम सब के वह स्रीपति भगवान ही हैं और वह सब तरह से समर्थ है, फिर हम व्यर्थ क्यों चिंता करें उनको तो स्वय में ही चिंता होगी, और जैसी रुची होगी वैसा वह ठीक समय पर अपने ही प्रबंद कर देंगे नात, कल तो पुत्री को भेजना होगा और आज तक उसे देने के लिए एक वस्तर तक का ठीकाना नहीं है परमात्मा कहां रहते हैं, जो ठीक समय पर कल आकर उसे सारी वस्तु में दे जाएंगे जिसका नाम ठाम नहीं, उसका विश्वास ही क्या चिन्ता के मारे माडिक बाई की आँखों से अश्रधारा बहने लगे प्रिय, मैं और मीरा ये दो शब्द ही माया की रचे हुए जाल रूप हैं दुख के कारण हैं संत वैरागी, योगी, यती, सती और राजा से लेकर रंक तक प्राय संसार के सभी प्राणी उसी जाल से बंद कर 84 का चक्कर भोग रहे हैं भक्त राज ने अपनी पत्नी की व्यागरता देखते हुई उन्हें अपना एक स्वरचित भजन गाकर सुनाया जिसका तात परिय था कि ममता को दूर कर परमात्मा का भजन कर इस संसार में तेरी कौन वस्त है इसका विचार कर अरे मुर्क, तू कौन है, कहां से आया है किससे तेरा क्या संबंध है, तू भी ना समझे मेरा मेरा क्यों वक रहा है, जिस देह का तू अनेक युक्तियों से जतन कर रहा है वह कदाप यस्थिर रहने वाला नहीं है, तू अहरनिश जो धन का ध्यान कर रहा है वह तेरे अंतह गर्ण में बाधा स्वरूप है, समीप के पती अर्थात परमात्मा को तू क्यों भूल गया, अहंकार के नशे में चूर होकर तू मोह निद्रा में सो रहा है, अतह हे मन तू जग जा, नरसिंग राम को तो तेरी बड़ी भारी आशा है कि तू अच्छी भक्ति करेगा, माणिक बाई की चिन्ता एक बार दूर हो गई और भगवान में स्रध्धा पढ़ जाने से उनका चित प्रसंद हो गया, फिर उन्होंने अतिति और पति के लिए आसन लगा कर भोजन परूस दिया मेहता जी पुरोहित जी के साथ बैटकर भोजन करने लगे भोजन करते करते पुरोहित जी ने वारता लाप शुरू किया, मेहता जी स्रीरंग धरजी मेहता ने मुझे कुमर भाई को लाने के लिए भेजा है मैं कल ही यहां से विदा हो जाना चाहता हूं, अतह आप क्रिपा कर शिग्रता करें यह सुनकर माडिक भाई ने उत्तर दिया गुरू महराज, इतनी जल्दी करने से काम कैसे चलेगा? अभी तक तो पुत्री के लिए एक नया वस्तर भी तयार नहीं किया गया है आपको दो चार दिन ठहरना पड़ेगा अब पुरोहित जी बोल पड़े आपको जो जो वस्तु में तयार करनी हूं बहन जी उन्हें आज ही कर लीजिए कल तो कृपा करके मुझे विदा करही दीजिएगा अब भक्त राज को रहा न गया और वह मुस्कुराते हुए भोले महाराज हमें कोई वस्तु तयार करनी की चिंता नहीं है जो कुछ करना है उसे मेरे भगवान को करना है वे भगवान ही सब कुछ करेंगे परन्तु जब तक मेरी कुल मर्यादा के अनुसार दहेज का प्रबंद परमात्मा की और से नहीं हो जाता तब तक तो आपको ठहरना ही होगा भक्त राज की यह बात पुरोहित जी की समझ में बिलकुल भी नहीं आई जी उन्होंने आश्चरे के साथ कहा महताजी आप क्या कहना चाहते हैं कुछ समझ में नहीं आता आपके परमात्मा कब तक आकर आपकी पुत्री के दहेज के लिए सामगरी पहुँचा जाएंगे ऐसी बातें तो न कहीं सुनी गई न देखी गई मालुम नहीं क्यों आप इस तरह की अनुखी बहकी बहकी बात मुह से निकाल रहे हैं पुरोहित महाराज घवराई ये नहीं भगवान की माया तो अघटन घटना पटेसी कहलाती है उसके लिए कुछ भी अनहोनी नहीं है स्रद्धा रखिए द्वारिका अधिश स्री कृष्ण बड़े भक्त वत्सल और दयालु है जो कुछ करेंगे अच्छा ही करेंगे नर्सिंग राम ने विश्वास पून स्वर में कहा भक्त राज की ऐसी विचित्र बात भला पुरोहित जी के कैसे समझ में आती परन्त वह कर भी क्या सकती थे आखिर नर्सिंग राम उनके प्रीय अजमान स्री रंग धर मेहता के संबंधी जठहरे सहसा उनके विरुद्ध कड़ावे भार कैसे करते उन्होंने चुप रहना ही उचित समझा दो-तीन दिन पुरोहित जी चुपचा पड़े रहे परन्त उन्होंने फिर भी कोई विशेश तैयारी नहीं देखी भक्त राज निश्चिंत अपने भजन पूजन में लगी हुए थे मानो दूसरा कोई कारे ही सामने न हो अन्त में पुरोहित जी ने जुझला कर कहा मिहता जी आज तीन-चार दिन मुझे आपके घर बैठे हुए हो गए परन्त आप तो एक दम बिलकुल निश्चिंत होकर भजन पूजन में लगे हुए हैं मैं अब अधिक दिन नहीं ठाड़ सकता दहेज का प्रबंध हो या न हो कल कुमर बाई को लिवा कर मैं अवश्य विदा हो जाऊंगा पुरोहित जी ठीक ही कह रहे हैं पीछे आप सुख पुर्वक भजन किर्टन करते रहिएगा पुत्री के लिए आज ही वस्तरादी दहेज की पूरी तयारी करा दी जी आवाहन करूंगा देखें उनकी कैसी क्रिपा होती है नर सिंग राम ने सहज भाव से कहा और हाथ में करताल लेकर भगवान के भजन में दत्चित्त हो गए मारिक बाई तथा उनके पुत्र शामल दास भी आकर उस भजन में सामिल हो शामल दास मिर्दंग बजा रहे थे पुरोहित जी अलग अपने आसन पर पड़े पड़े सोचने लगे यह सब क्या पागलपन कर रहे हैं ऐसे उचलने कूदने तथा चिलाने से क्या भगवान आ जाएंगे यदि इस प्रकार भगवान का शाक्षातकार हो जाए तब तो सारा संसार ही भगवान को अपने वश्मी कर ले खैर इससे मुझे क्या मैं तो कल अवश्य जाऊंगा चाहे भगवान प्रकट होकर दहेज पहुँचा जाएं या नो पहुँचाएं परोहित जी इसी उधेड बुन में पड़े हुए थे की अकस्मात उनके कानों में बोलो भगवान श्रीकृष्ण चंद्र की जय की आवाज आ पड़ी वो जट उठ खड़े हुए और जैसे बटन दबाते ही मशीन चल पड़ती है वैसे ही ये का एक मंदिर की ओर तौर पड़ी वहाँ जाकर क्या देखते हैं कि शाक्षात भगवान स्रीकृष्ण चंद्रहार कंकर साडियां आदि दहेज की अनिक वस्त में प्रधान कर रहे हैं और स्वैम स्री लक्षमी जी सभी चीजें अपने हाथों से कुमर बाई को पहना रही है भक्त राज तथा माडिक बाई तो दोनों और हाथ जोड़े खड़े हैं और शामल दास भगवान स्री के चरणों में साश्टांग दंडवत पड़ा हुआ है वह अन्त तक इस द्रिश्य को चित्रवत देखते रहे नर्सिंग राम को सक्टुंग निश्चिन्त और प्रसन्न करके तथा कुमर बाई को बस्त्रा भूशन आदि दहेज की वस्त्मों से संतुष्ट करके भगवान लक्षमी जी के साथ अंतर हित हो गई दूसरे दिन कुमर बाई पुरोहित जी के साथ प्रसन्नता पुरुवक विदा हो गई पुरोहित जी भी भक्त के संग से क्रितार थो गई आदरणी प्रिय भक्तों अभी तक आप लोगों ने सुना भक्त शिरोमन नर्सिंग महता जी के जीवन में किस प्रकार स्री कृष्ण चंद्र जी की कृपा हुई उनकी सुपुत्री कुमर बाई की विदाई हो गई अब आगे उनके पुत्र शामल दास की शगाई के संबंध में भी एक कथा का श्रोण कीजी भक्त भावन भगवान स्री कृष्ण चंद्र जी की कृपा से भक्त राज कुमर बाई की विदाई की चिंता से मुक्त हो गए अब निश्चिन्त होकर वह अपना जीवन पुर्ववत केवल भजन पूजन में व्यतीत करने लगे उनके भजन पूजन और साधु सेवा की नगर भर में खूब फैल गई थी अतेव उनकी जाति के लोग अब उनसे असंतुष्ट रहने लगे थे जाति के गड़मानी लोग तो उनसे घ्रणा करते थे और उनसे मिलना जुलना भी अपनी प्रतिष्ठा के विरुद्ध समस्ते थे परंतु परम भागवत नरसिंग र इस और ध्यान ही नहीं देते हैं कि दुनिया उनके विशय में क्या कहती सुनती या समस्ती है वैसे भी जो भगवत प्रेम में अपना परिवार अपना कुटुंग त्याग सकता है वह दुनिया की क्या चिंता करेगा वे तो सिर्फ इस विचार में मगन रहते थे कि हमारे प्रियतम भगवान किस बात से प्रसंद होते हैं संसार की बाते सुनने को उन्हें स्वप्ण में भी फुर्शत नहीं मिलती थी या यूं कहीं कि भगवान के अतरिक्त किसी अन्यवस्त की सत्ता ही उनकी दृष्टि में नहीं थी फिर दूसरी और ध्यान कैसे जाता भक्त राज के पुत्र शामलदास की अवस्था धीरे धीरे बारह वर्ष की हो गई मानिक बाई ने देखा की अब लड़का भी विवाह योग्य होने को आया और हमारे घर में खाने का भी ठिकाना नहीं है गरीब के घर अपनी पुत्री कौन देना चाहेगा और कुल परिवार के लोग भी प्रसन नहीं जो इस काम में सहायता करेंगे वे तो यही कारण दिखा कर उलटे बाधक हो सकते हैं ऐसी इस्थित में तो पुत्र का विवाह होना कठिन ही प्रतीत होता है एक दिन उसने अपनी चिंता पती पर प्रकट की पती ने कहा प्रिये तुम व्यर्थ दुख क्यों करती हो चिंता छोड़ो केवल श्री कृष्ण जी का ध्यान करो सदा मन में उन्ही को रखो वह दयालू प्रभू अपने आप हमारे सारे कार यथा समय करते रहेंगे वह स्वयम हमसे अधिक हमारे लिए चिंतित रहते हैं उन्ही दिनों गुजरात के बड़ नगर नामक नगर के रहने वाले मदन मेहता की पुत्री के लिए एक सुयोग्यवर की खोज चल रही थी मदन मेहता एक पृतिष्ठित नागर ग्रहस्त थे वह स्वयम एक राज्य के दिवान के पदपर थे और आठ दस लाग की संपत्ति भी उनके पास थी उनकी रूप शील से युप्त पुत्री जूठी बाई विवाह योग्य हो चुकी थी उन्होंने कई जगह सुयोग्य वर की खोज की परंतु कहीं उनका मन नहीं जमा अंत में कुल परिवार के लोगों को एकत्र कर उन्होंने पूछा कि पुत्री का विवाह कहां करना चाहिए सब लोगों ने राय दी कि आस पास तो आपके योग्य कोई ग्रिहस्त नहीं है जूनागड में हमारी जाति के सात सो घर बसते हैं अतह वहां कोई योग्य घर अवश्य मिल जाएगा सगे संबंधियों की सलाह के अनुसार मदन महता ने अपने कुल पुरोहित को एक सुन्दर, सुशील, कुलीन और गुडवान वर की खोज करने के लिए वाहन तथा द्रव्याद दे कर जूनागड भेज दिया मदन महता के एक सहपाठी मित्र सारंग धर जूनागड में रहते थे अतह उन्होंने उनके नाम एक पत्र भी पुरोहित जी को दे दिया पुरोहित जी को सब लोग दिख्षित नाम से पुकारा करते थे जूनागड के जिस मुहले में नागर लोगों की घनी आबादी थी उस बस्ती के बीचों बीच एक चबूतरा बना हुआ था जिस पर शाम को बहुत से लोग बैट कर गपशब किया करते थे उस दिन भी कुछ लोग बैट कर बातें कर रहे थे दिख्षित जी का रत आकर खड़ा हुआ सब लोगों का ध्यान उस और आक्रिष्ट हो गया दिख्षित जी ने पूछा महोदे सारंगधर जी महता का घर कहां पर है सारंगधर महता नागर जाति का एक पृतिष्ठित ग्रिहस्त था उस समय वह भी वहां सैयोग से मौजूद था उसने उत्तर दिया कहिए महोदे आप कहां से पधार रहे हैं क्या काम है मुझे ही लोग सारंगधर कहते हैं दिख्षित जी ने रत से उतर कर यजमान की दी हुई चिठ्ठी उसके हाथ में रख दी चिठ्ठी खोल कर वह बाचने लगा लिखा था प्रिय मित्र स्री सारंगधर जी सप्रेम प्रणाम आपके पास अपने कुल पुरोहित स्री दिख्षित जी को भेज रहा हूं मेरी पुत्री जूठी बाई की अवस्था विवाह योगी हो गई है क्रिपाकर अपने यहां किसी कुलीन घर में एक वर देखकर संबंध करा दीजिएगा आपको अपना अभिन्न मित्र जानकर यह कष्ट दे रहा हूं आपका मदन महता सारंग धर पत्र पढ़कर उठ खड़ा हुआ और दिख्षित जी को अपने घर लिवा गया दिख्षित जी का उचित सतकार कर उसने अपने मित्र मदन राय जी का कुशल समाचार पूछा बात की बात में हसमाचार सारी नागर जाति में फैल गया कि बड़ नगर से एक पुरुहित जी वर की खोज में आई है चारो और से एक न एक बहाना लेकर लोग सारंग धर के घर पर इकत्र होने लगे जो आता वही पहले अंजान की तरह दिख्षित जी की ओर इशारा करके प्रश्न करता कहिए सारंग धर जी आप महोदय कौन है सारंग धर सभी को यही उत्तर देता आप बड़ नगर के मेरे मित्र मदन राय जी के पुरुहित है मेरे मित्र की कन्या के लिए एक सुयोगय वर की खोज में आए है वर की खोज में आए हुए मनुष्य को देखकर प्राय ग्रिहस्त लोग चंचल हो उटते है जो लोग विशेष स्वार्थी होते हैं उनका तो कहना ही क्या वे तो येन केन प्रकारेन अपना काम बनाने के लिए बेचैन होटते हैं ऐसे कुछ लोग जो वहां बैठे थे स्वयम को रोक न सके उन्होंने अपनी राय प्रकट करना शुरू कर दिया किसी ने प्रकारांतर से अपने पुत्र का ही गुड़गान कर डाला किसी ने मित्र की कुलीनता का बखान किया तो किसी ने अपने संबंधी की उन्नति का रोचक वर्ण सुनाया किसी ने ब्यापार चतुर वर्का, किसी ने उच्च पधस्त वर्का, किसी ने सुन्दर और सुशील वर्का और किसी ने विद्या व्यसनी वर का पता बताया, दिक्षिद जी चुप चाप सब की बातें सुनते रहें, दूसरे दिन सारंगधर दिक्षिद जी को साथ लिवा कर घर वर दिखाने चला, उसने अपने मित्र कृष्ण राय की रास्ते में खूब प्रशंशा की और उनके दर वाजी पर पहुंचा, कृष्ण राय ने दिक्षिद जी का खूब आधर सतकार किया, प्रकारांतर से अपने धन और प्रतिष्ठा का भी कुछ जिक्र कर डाला, और पुत्र को कपड़े लत्ते से सजा कर सामने मिठा दिया, दिक्षिद जी ने उससे पूछा, तुम्हारा दिक्षिद जी ने पुनह वही प्रश्ण दुहराया, लड़के ने कुछ घबडाहट के साथ पूछा, क्या पूछ रहे हैं? बस दिक्षिद जी ने ताड लिया की लड़का बधिर है, उन्होंने सारंग धर से वहां से उठने का संकेत किया, वहां से उठकर सारंग धर अतिसुखराय की और भी बढ़ाई कर डाली, अतिसुखराय ने भी दिक्षिद जी को आक्रिष्ट करने का भरपूर प्रयत्न किया, धरवाजे पर पहले से बैठाये गए, कुछ गाहों के लोगों ने भी उनकी प्रशंसा का पूल बांध दिया, जब अतिसुखराय का पु विद्या धर र्याय देख्षिद जी नहीं, फिर आगे कुछ पूछने की आवशकता नहीं समझा, और सारंग धर को उठने के लिए कह दिया, इस प्रकार कई दिनों तक घूम फीर कर अपने हीत मित्र और जाति के प्राय, सैकडों लड़कों को सारंग धर ने दिखाया, प किसी को वधीर, किसी को तुतला, किसी को मुर्ख, किसी को कुरूप इत्याद एकन एक कारण दिखाकर उन्होंने सब को चाट दिया, स्वयम दिक्षिद जी भी अयोगी लड़कों को देखते देखते तंग आ गये, उन्हें संदेह हो गया कि शायद सारंग धर योग्यवर दिखाने की अपेक्षा, अपने सगे संबंधी और मित्रों के लड़के दिखाने की अधिक चिंता रखता है, अब उनका मन सारंग धर पर विश्वास करने की गवाही नहीं देता था, परंतु मदन महता ने, जब सारंग धर को अपना मित्र समझ कर उसके पास उन्हें जा था, तब वह उसके विरुद्ध कैसे चल सकते थे, अतेव, उन्होंने सारंग धर से कहा, महता जी, किवल कुलिन या सुन्दर लड़का मुझे नहीं चाहिए, लड़का गुडवान भी होना चाहिए, आपने बहुत से लड़के दिखाए, परंतु स्योग्यवर एक भी दिखाई नहीं पड़ा, सारंग धर भी इधर दिख्षित जी की चाल से तंग आ गया था, उसने सोचा, यह बड़ा ही विलक्षन व्यक्ति है, इसे कोई लड़का पसंद ही नहीं आता, यह अपनी को बड़ा चतुर समस्ता है, अब मैं भी ऐसा घर बताता हूं, कि यह भी क याद रखेगा, सारंग धर ने मुस्कुराते हुए दिख्षित जी से कहा, दिख्षित जी, आप मेरी जात के सैकड़ों लड़के देख चुके हैं, अब मैं अपनी जात के मुखिया का एक लड़का दिखाता हूं, मुझे आशा है, वह लड़का आपको अवश्य पसंद आजाएगा, बहुत तरह की चीजें दिखाने के बाद अच्छी चीज दिखाने पर ही उसका मुल्य ठीक समझ में आता है, दिख्षित जी ने कहा, अच्छा, अंत में ही दिखाईए, पर दिखाईए सुयोग्यवर, अब अधिक तरह की चीजें देखने की मेरी इच्छा न भाव लेकर दूर से ही इशारा करते हुए कहा, वह देखिये स्वन्न कलश वाला जो मंदिर दिखाई देता है, वह नर्सिंग राम जी मेहता का घर है, वे बड़े ही कुलीन और भगवत भक्त ग्रिहस्त हैं, उनका व्यवहार बड़ा सच्चा है, और उन्होंने धन भी रखा है, उनका पुत्र भी हर तरह से योग्य है, वहाँ आपको कून संतोश होगा, वहाँ मेरे जाने की कोई विशेश आवश्यक्ता नहीं है, अच्छा महराज, नमस्कार, मैं अभी वहाँ जाता हूँ, यदि सब प्रकार से संतोश हो जाएगा, तो मैं अवश्य कर लूँगा, और नहीं तो किसी दूसरे अस्थान के लिए रवाना हो जाऊँगा, बस आज्या दीजिये, इस तरह कहते हुए, दिक्षित जी ने विदा मामिन, अच्छा, महराज, नमस्कार, कहकर सारंग धर ने भी मस्तक जुकाया, और हाथ जोड़कर विदा किया, दिक्षित जी ने अब तनिक भी विलंब करना उचित न समझा, और वह तोरित, नर सिंग राम जी के घर पहुँच गये, उस दिन कोई वरत उत्सो था, भक्त राज हर किर्टन में सनलग्न थे, उनकी एकागरता और तनमैता देखकर, दिक्षित जी धंग रह गये, उन्होंने मन में विचार किया, भगवान की लीला भी विचित्र है, सारे जुनागड में किवल यही एक घर ऐसा मिला है, जहां आते ही चित को शांती प्राप्त हुई है, यह घर जैसा पवित्र है, वैसा ही यदिवर भी मिल जाए, तो मदन मेहता की पुत्री का भाग्य ही खुल जाए, दिक्षित जी को यतोचित सतकार करके बैठा दिया गया, मध्याहन समय हरिकिर्टन समाप्त हुआ, दिक्षित जी ने भक्त राज के पास आकर अभिवादन किया, भक्त राज ने उन्हें भगवान का प्रसाद देकर प्रश्न किया, आपका शुग निवास कहा भक्त राज, मैं बड़नगर के दिवान मदन राय जी की पुत्री का संबंद करने के लिए, यहां कुछ दिनों से आया हुआ हुआ, सौभाग्य से आज आपके दर्शन करने का भी सुवसर प्राप्त हुआ है, सुना है, आपके भी एक विवाहयोग्य पुत्र है, कृपया उसे मुझे दिखाईए, दिक्षित जी ने नम्रता पुर्वक कहा, महोदय, इस नगर में सात सो नागर ग्रिहस्तों के घर हैं, और प्रायह सभी धनाड्य वकुलीन है, आप तो जानते ही है, जिसके पास धन है, वही मनुष्य कुलीन है, वही पंडित है, वही वेदविद है, वही गुडवान है, वही वक्ता है, और वही दर्शनी है, सब गुण, एक कंचन का ही आश्रय करके रहते हैं, इस नीत के अनुसार, न तो मैं कुलीन हूँ, न गुडवान और न ही पंडित हूँ, मैं तो केवल राधेश्याम का नाम मात्र जानता हूँ, नर्शिंग राम ने साफ साफ अपनी सची परिस्थिति का वर्णन कर डाला, भक्त शिरोमन, लक्षिमी तो चंचला है, वह कभी आती है, और कभी चली जाती है, जो मनुष्य आज अतुल धन का स्वामी है, कल वही रास्ते पर भीक मांगते हुए देखा जाता है, इसलिए महात्मा लोग द्रव्यवान को सच्चा धनवान नहीं मानते, कवीर दास जी कहते हैं, कवीरा सब जग निर्धना, धनवंता नहीं कोई, धनवंता सोई जानिये, राम धनी जो होई, इस संसार में सब निर्धन ही नहीं, कोई धनवान नहीं है, धनवान तो उसे ही जानना चाहिए, जिसके पास राम धन हो, महाराज, केवल आपके पास ही वह सच्चा राम धन है, यह मैं प्रत्यक्ष देख रहा हूं, अतह आप मुझे भ्रम में न डालिये, और अपने पुत्र को मुझे दिखाईए, देख्षिद जी ने, यह सारे वाके, सच्चे धन की व्याख्या करते हुए, नरसिंग राम जी से कहा, महता जी ने शामल दास को बुलाया, पर मातमा की क्रिपासे, देख्षिद जी को शामल दास जी का, मुख मंडल चंद्रमा के समान, सुकांत युक्त दिखाई पड़ा, उसकी अलोकिक तेजश्वी मुर्ति को देखकर, वह अत्यंत प्रसन हुए, उन्होंने सामुद्रिक विद्या के अनुसार, शामल दास में अनेक शुग लख्छन देख, उन्होंने त्वरित शामल दास के हाथ में स्रीफल तथा शौन मुद्रा देकर, ललाट पर तिलक फिर प्रसन्नता के साथ वह बोले भक्त राज, मदन राय जी की पुत्री जूठी बाई के साथ, आज मैं शामल दास का संबंद निर्धारित करता हूँ, जैसी परमात्मा की इच्छा, कहकर अपनी निर्लितता प्रकट की, इतने में ही मारिक बाई भी वहाँ आपहुची, इसे कौन कह सकता है, इस निर्धनता में भी अपने इस सोभाग की बात सोचकर, आनंद के मारे उसके नित्रगी ले हो गए, दूसरे दिन दिख्षित जी बढ़ नगर के लिए विदा हो ली, उन्होंने बढ़ नगर पहुचकर, अपने यजमान के सामने, नर्सिंग राम ज सकती, सजनता, सच्चाई आदि का खूब बखान किया, शामलदास के रूप, शील और सुलक्षन का वर्णन करते हुए, जूठी वाई के सोभागी के लिए उसे बधाई दी, मदन राय का सारा परिवार, उनके वर्णन को सुनकर बड़ा आनंदित हुआ, नर्सिंग राम की निर्धनता पर मदन राय ने बड़े उत्साह के साथ कहा, जब कुल शिल आदि में वह सब तरह से योग्य हैं, तो फिर धन की कोई चिंता नहीं है, भगवान ने भरपूर दिया है हमें, साथ आठ लाक की संपत्ति में से, एकाध लाक भी उन्हें दे देने से, उनका दूर हो जाएगा, यह सब सुनकर, देख्षित जी, वह कुल परिवार के सभी लोगों को बड़ा ही आनंद हुआ, सब प्रसन्न चित्त हो, विवाह की तैयारी में लग गए, अब बारी आती है भक्त जनों, भक्त शिरोमणी, स्रीनर सिंग महता जी के जीवन में, उनके किन तरह की अपने जीवन की आध्यात्मिक यात्रा तै करनी होती है, आईए उस पर प्रकास डालें, जूनागर के नगरों में यह बात वायुवेग से फैल गई, कि बड़नगर के मदन महता की पुत्री के साथ, नर सिंग राम के पुत्र का संबंध हो गया, इस बात को सुन कर नर सिंग राम से देश रखने वाले, कितने ही नागर ब्रामणों को मानों जडाय उपरा गई हो, अथवा जूडी आ गई हो, कहते हैं ना, दुष्ट जनों को अपनी नाक कटा कर भी, दूसरे का सगुन विगाडने में आनंद आता है, जूनागर के भी कुछ ब्रामणो उन्होंने इसी नीति के अनुसार, नर सिंग राम जी के पुत्र के विवाह में विग्न उत्पन करने की सौगंद खाली, उन्होंने सारंग धर को अपना अगुवा बनाया, और एक पत्र मदन मेहता के नाम लिखकर, ब्रामण के हाथ बढ़ नगर भेज दिया, दिक्षित जी के बड़ नगर लोटने के बाद से, मदन मेहता ने विवाह की तैयारियां प्रारंब कर दी थी, मकान की सजावट हो रही थी, बारात के लिए भोजनादि का प्रबंध किया जा रहा था, बाजे गाजे के सट्टे लिखे जा रहे थे, राजे के बड़े बड़े स्रिमंतों, नगर के रईसों, तथा सगे संबंधियों को निमंत्रन पत्र दिये जा रहे थे, इकलोती पुत्री का विवाह खूब सजधजकर करने के विचार से, सारा प्रबंध बड़ी सतरकता के साथ हो रहा था, इसी बीच जूनागड का ब्रामण बड़न अगर पहुचा, और उसने मदन महता को ले जा कर, सारंग धर का वह पत्र दे दिया, पत्र में लिखा था, स्री युत मदन राय जी, आपकी एकलोती पुत्री का संबंध जोडने के लिए, आपके पुरोहित दिक्षित जी जूनागड आये थे, आपको मालूम होगा, कि जूनागड में हमारी सात सो घर हैं, परन्त उन्होंने किसी योगी घर में संबंध न करके, अत्यंत निर्धन और जाती चित नर्सिंग राम के पुत्र के साथ संबंध जोड दिया है, हम आपको नम्रता पुर्वक सुचित करते हैं, कि वह घर बिलकुल आपके योगी नहीं है, घर घर भीक मांगने वाला, तथा जोगी वैरागियों का संग करने वाला मनुश्य, भला बड़ नगर के दिवान का कैसे संबंध ही हो सकता है, अतब आप उस संबंध को तोड कर किसी सुयोग्य वर की खोज करें, जिसमें आपकी मर्यादा को बट्टा न लगे, विशेश किम वहुना, आपका सारंग धर, जूनागड के जाति मंडल की ओर से, पत्र को पढ़कर मदन महता बड़े विचार में पढ़ गे, एक ओर पुत्री के विवाह की सारी तैयारियां, दूसरी तरफ सारंग धरद्वारा लिखित वह पत्र, जो जूनागड के समस्त नागर जाति मंडल की ओर से भेजा गया था, मदन महता जी के मन को विचलित करने लगा, उन्होंने सोचा की संबंध तो हो गया, विवाह का दिन निश्चित हो गया, विवाह की सारी तैयारियां भी हो गई, सरवत्र आमंत्रन भी चला गया, इज्जत का मामला ठहरा क्या किया जाए, अकस्मात उन्हें एक युक्ति सूजी, उन्होंने सोचा, एक पत्र जूना गड़ भेज दें, उसके अनुकूल यदि नर्सिंग राम जी आ गये, तब तो विवाह करने में कोई हर्ज ही नहीं, अगर वह वैसा प्रबंध नहीं कर सकेंगे, तब स्वैम ही नहीं आवेंगे दोनों दशाओं में मेरी प्रतिष्ठा सुरक्षित है, उन्होंने अविलम्व एक पत्र लिखकर, एक व्रामण के हाथ नर्सिंग राम जी के पास जूना गड़ धेज दिया, पत्र में लिखा था, सिद्धि स्री अनेक शुभोपमा योगि स्रीयुत नर्सिंग राम मेहता जी को, बड़ नगर से मेहता का अनेक नमस्कार प्राप्त हो, आगे निवेदन है कि आपके सुपुत्र स्री शामल दास जी के साथ, मेरी सुपुत्री स्वभाग्यवती जूठी वाई का शुभ विवाष, शुभ मिती माघ शुकल पंशमी को होना निश्चित हुआ है, अतह आप उक्त तिथी पर हाथी, घोड़ी, रत और पैदल एक चतुरंगिनी व्रिहद बारात के साथ पधारिएगा, और मेरी मर्यादा के अनुसार वस्त्राभोषण लाईएगा, अगर बारात और वस्त्राभोषण मेरी मर्यादा के अनुकूल नवाए, तो मुझे बाद देहोकर अपनी पुत्री का विवाह अन्यत्र करना होगा, आपका मदन राये, बड़ नगर से ब्राम्हण ने आकर पत्र नर सिंग राम के हाथ में रख दिया, पत्र पढ़कर वह स्री क्रिश्न मंदिर में गए, और करताल लेकर भगवत किर्तन करने लगी, भक्त की पुकार सुनकर भगवान प्रकट हो गए, उन्होंने अम्रित मैवानी से कहा, वत्स तुम्हें मेरा आहवान क्यों करना पड़ा, भक्त राज गदगद होकर प्रभु के चरणों पर लूट गए, फिर उठकर उन्होंने प्रभु के हाथों में वह पत्र दे दिया, पत्र पड़कर भगवान ने कहा, वत्स किसी तरह की चिन्ता मत करो, मैं जानता हूं, यह सब जुनागड के ब्रामनों की कर्तूत है, मैं स्वयम अपने कुल परिवार सहित नागरों का वेश धारन कर, सारी सामगरी के साथ बारात में उपस्तित होंगा, और तुम्हारा कार संपन कराऊंगा, इतना कहकर भगवान अंतरधान हो गए, स्री नर्शिंग रामजी ने बढ़नगर के ब्रामण का उचित सत्कार करके विदा कर दिया, और आप निश्चिन्त होकर भजन पूजन करने लगे, माग शुक्ल प्रतिपदा के दिन, वह सिर पर चंदन लगा, हाथ में कर ताल ले, दस पाँच साधुओं के साथ पुत्र का विवाह करने हे तु, चल दिये, जूनागर से चले इस विचित्र बारात को देख कर, माडिक बाई ने पति से कहा स्वामिन, यही सामगरी लेकर आप एक दिवान के घर जाएंगे, कहीं अप मानित होकर बढ़ नगर से पुत्र का विवाह करने के बदले, जियों कात्यों वापस ना आना पड़े, महताजी ने सरल ढंग से उत्तर दिया, प्रिये, तुम बहुत अधीर हो जाती हो, जब मैंने मान लिया है कि मेरा पुत्र ही नहीं है, तब मेरा अपमान कैसा, और इसकी चिन्ता क्यों, जिसका यह पुत्र है, वह आप ही सारा बंद करेगा, और अपमान से बचने की चिन्ता भी करेगा, जुनागड के नागर ब्रामणों ने जब इस अनोखी बारात को देखा, तो उनके आनंद का ठिकाना न रहा, उन्होंने सोचा कि अब अपना काम आप ही बन जाएगा, नरसिंग राम और उसके साथ ही उस देखो न, इस भिक्मंगे की हिम्मत, एरे गैरे भिक्मंगों की टूली बना कर, चला है दीवान की बेटी भ्याहने, इस बार इसकी पोल खुलेगी, बड़ नगर में जब लोग लंगोटी और करताल छीन कर, इसकी पूजा करेंगे, तब यह सदा के लिए किर्तन भूल जा और हम लोग भी सुख की नेद सोएंगे, परंत भक्तराज को काहे की चिंता, वह तबस किर्तन करते हुए चले जा रहे थे, कुछ दूर जाने के बाद उन्होंने देखा, कि एक बहुत बड़ी बारात डेरा तंबू डाले पड़ी है, समीप जाकर उन्होंने स्वयम भगव को ग्रियस्त के रूप में देखा, और उन्हें भक्ती पुरुवक प्रडाम किया, फिर भक्तराज ने प्रेम भरे स्वर में कहा भगवन, आप मेरे लिए इतना व्रिहद स्वरूप धारन करेंगे, और मेरा कारे संपन्न कराएंगे, इसकी मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था वत्स, इसमें आश्यरी की कौन सी बात है, मैं तो सदा भक्त के अधीन रहता हूँ, भक्त जिस भाव से मुझे भजता है, उसी के अनरूप मुझे स्वरूप धारन करना पड़ता है क्या मैंने गोपियों की भावना के अनुसार, स्वरूप धारन कर उनकी इच्छा पुर्ति नहीं की थी, बालक भक्त प्रहलाद को जिस समय विश्पान कराया गया, विश्ष स्वरूप बन कर मैंने उसकी रक्षा नहीं की थी, पुत्र, अपने भक्त के लिए भी काम करना म मेरे लिए दुसकर नहीं है, भगवान ने नर्सिंग राम का समाधान किया, वहां से बारात बढ़ी सजधज के आगे बढ़ी, हाथी घोले रत पैदल चतुरंगनी बारात थी, अनेकों प्रकार के बाजे बज रहे थे, जब स्वयम द्वारिका धेश भगवान की ही बारात थी, तब उसमें कमी किस बात की हो सकती थी, बारात निश्चित समय पर बढ़ नगर पहुच गई, और एक अस्थान पर आकर ठहर गई, बारात का ठाट देखकर सब लोग यही कहते थे, कि मानो कोई चकरवर्ती राजा अपने पुत्र का विवाह करने आये हैं, इधर मदन म महता ने भी अपनी हैसियत के अनुसार विवाह की खूब तैयारी कर रखे थी, दूर दूर के सगे संबंधी और मित्र स्रीमंत लोग ब्याह में समलित होने के लिए आये हुए थे, बारात का आगमन सुनकर वह सब लोगों के साथ स्वागत करने के लिए उसा स्थान पर आय नारायनी बारात की अपुरो शोभा देखकर वह चकित रह गये, उन्होंने सोचा ऐसी बारात तो कोई राजा भी नहीं ला सकता था, जो मनुष्य मेरे यहां ब्याह करने आया है, वह कोई साधारन व्यक्ति नहीं हो सकता, मैंने बड़ी भूल की, जो इनको अभिमान भरा पत्र लिख भेजा, इस बारात का भोजनादी द्वारा सतकार करना तो दूर रहा, मैं तो पर्याप्त जल भी नहीं पहुचा सकता, इस प्रकार सोचते हुए, वह शिग्र नर सिंग महताजी से मिलने के लिए आगी बढ़े, वह जब भगवान स्री किष्ण के डेरे के सामन तो उन्होंने अनुमान किया, कि यही समधी का डेरा हो सकता है। उन्होंने पहरेदार से ख़बर भेजी कि मदन राय मिलने के लिए आए हैं। आज्या पाकर पहरेदार उन्हें अंदर लिवा गया। उन्होंने भगवान को प्रणाम करते हुए कहा, नर सिंग राम जी, आ आपको मैं प्रणाम करता हूँ, भगवान ने किंचित विनोध का भाव बना कर कहा, मदनराय जी मैं तो उनका एक तुछ सेवक हूँ, चलिए मैं आपको उनके पास ले चलता हूँ, भगवान उन्हें साथ लेकर भक्त राज के पास आये, भक्त राज अत्यंत साधारन वेश भूसा में, कुछ भक्तों के साथ वैठे हुए हर किरतन कर रहे थे, वह भजन में इतने तलीन हो गए थे, कि उन्हें बाहरी जगत का कुछ भी ध्यान न रहा, उनकी इस इस इस्थिति और अतुल ऐश्वर्य के बीच इस साधगी को देख कर, मदन महता का सारा अभिमान आगे की सराहना की, भगवान ने भक्तराज का ध्यान भंग करके मदन राय जी का परिचय कराया, दोनों समधियों ने एक दूसरे को अभिवादन किया और प्रेम पुरुवक आलिंगन किये, कुशल समाचार होने के बाद मदन महताजी ने अपनी धिश्टता के लिए छमा म और कहा भक्तराज, आपके साथ संबंध होने के कारण आज मैं धन्य हो गया, भक्तराज ने उत्तर दिया, महताजी यह सब प्रभु की कृपा का ही परिड़ाम है, मदन महता ने भगवान के साथ नरसिंग राम का यथा शक्ति आतित्य सतकार किया, तथा विधी पुरुवक वर पूजन करके अपनी कन्या को दान कर दिया, बड़े समारोह के साथ विवाहकार संपन्न हुआ, मदन महता ने वस्तर, अलंकार, रतना दिवह मुल्य वस्तुमें दहेज में देकर पुत्री को विधा कर दिया, इस प्रकार, प्रनत पाल भगवान भक्त पुत्र शामल दा असका विवाहकारे संपन्न करके सकुटुम्ब अंतर हित हो गये, प्रीय भक्त जन, भक्ति शागर के इस पावन तट पर आप सभी का पुना हार्दिक स्वागत, अभिनन्दन, अभिनन्दन, अभिनन्दन है, जैसा कि आपको भक्त शिरोमरी, स्री नर्सिंग महताजी के ज अतर चड़ाओ, अब तक ज्यात हुए, उसी कड़ी में, अब आपको उनके जीवन के एक ऐसे पक्ष को दरसाते हैं, जब उनकी आत्मा उनका हिर्दय विदिल्न हो गया होगा, अत्यन्त दुख को वे कैसे सहन किये होंगे, इसका गुण रहस्य आप सभी के समक्ष प्रस्त हैं, भक्त नर सिंग मेहताजी के जीवन में, एक ऐसा दुखद छण भी आता है, जब उनके इकलोते पुत्र की मृत्यू हो जाती है, जो मनुष्य आज धनवान है, कल वही कंगाल हो जाता है, जो आज हिरिष्ट पुष्ट है, निरोगी है, वही कल कई रोगों का शिकार हो देता है, इसलिए हमारी प्राचीन गुरुजनों तथा महात्माओं ने इस संसार की नश्वर्ता दिखलाने के लिए इसे अब रच्छाया की उपमा दी है, यह संसार एक शन के लिए भी एक इस्थित में नहीं रहता, सदा बदलता रहता है, जब संसार की ही यह दशा है, तब संसार में उद्वुत अन्य वस्तुओं तथा जीवों की अवस्था का क्या पुछना? भक्त राजनर सिंगराम पर भी संसार का यह चक्र घुमा, एक दिन जिश शामलदास का विवाह इतने धूम धाम से किया गया था, वह शामलदास विवाह के कुछ ही समय बाद, अकस्मात इस लोक से सदा के लिए विदा हो गए, परंतु संसार में रहने पर भी संसार सागर की उत्ताल तरंगों द्वारा आंदोलित होने पर भी भगवान के सच्चे भक्त उसके दाग से वंचित रहते हैं, बलकि संसारिक दुख को वे भगवत कृपा मान कर बड़े उल्हास के साथ वर्ण करते हैं, क्योंकि उनके दृष्टी में दुख उनके भगवत प्रेम को और भी प्रगाड बनाता है, यही कारण है कि कुंती ने भगवान श्री कृष्ण से यह वर्दान मांगा था, हे भगवन, यदि आप मुझे पर प्रसन्न हैं, तो मुझे सदा दुख ही दीजी, फिर परम भगवत नर सिंग राम को ही दुख क्यों होता, उन्होंने तो पहले ही सब कुछ भगवान का समझ रखा था, और केवल भगवान को ही अपना बना लिया था, भगवान श्री कृष्ण का भजन निरंतर करते करते, उनका हिर्दय भगवन मैं हो गया था, वह मानो भगवत भक्ती रूप नौ का द्वारा, दुस्तर शोक सागर को पार कर चुके थे, इकलवते पुत्र की मृत्यू, तथा नौ विवाहिता पुत्र वधु के वैधव्य जैसे महान सांसारिक दुख से, वह लेश मात्र भी व्यथित न हुए, बलकी, पुत्र शोका कुल माडिक बाई को सांतोना देने के लिए, उन्होंने उस अवसर पर यह पदभीगा दिया, भलु थयू भांग जजाल, सुखे भजी शुम स्री गोपाल, अर्था, भला हुआ छूटा यह जंजाल, सु सुख भजेंगे स्री गोपाल, पति की ऐसी द्रीणता देख कर, और उनके उपदेश से प्रभावित होकर, माडिक बाई का भी शोक दूर हो गया, दोनों पति-पत्नी भगवान स्री कृष्ण की क्रिपा से, इस घटना को एक दम भुला कर, आनंद पुर्वक भगवत भजन और साधु सेवा में पुर्ववत जीवन व्यतीत करने लगे, भक्त शिरोमणी नर्सिंग मेहता जी, पुत्र वियोग से अभी पुणतया उबर भी न पाये थे, कि प्रायः छह मास बाद पित्र पक्ष प्रारंभ हो गया, गुजरात काठिया वाड में प्रायः सभी लोग, पितरों के निमित एको दिष्ट स्राध पुरुवक करके, पिंडदान करते हैं, उस दिन ब्रामण भोजन कराते हैं, नर्सिंग मेहता जी के पिता जी की श्राध ति थी, सब्तमी थी, उनके बड़े भाई, वन्शी धर जी ने उस दिन श्राध करने का निश्चय किया था, अतेव, उन्होंने एक दिन पुरुव अपने जाती भाईयों को भोजन का निमंत्रन दे दिया, वह कुल के प्रथा नुशार नर्सिंग राम के घर पर भी निमंत्रन देने आये, उन्होंने कहा, नर्सिंग, कल पिताजी की श्राध तिथी है, अतेव मैं तुम्हें सकुटुम्ब भोजन का निमंत्रन देता हूँ, अपने इस्त्री को आज ही भेज देना, क्योंकि वहाँ कई तरह का काम काज रहेगा, तुम भी कल प्रातह काल साथ वजे ही आजाना, वैरागियों के अखाडे में एक दिन मत जाना, नरसिंग राम ने बड़े शान्त चित से उत्तर दिया, भाई, साधु संत तो मुझे प्राणों से भी अधिक प्रीय है, अतह मैं तो साधुओं की सेवा करके ही आऊँगा, मेरी इस्त्री भी भगवान का नयवेद्य तयार करने के पश्चात कल ही आएगी, ओहो, भीक मांग मांग कर साधु सेवा करने का दंभ रखने वाले का इतना मिजाज, यदि तु इतनी लापरवाही रखता है, तो फिर पिताजी का श्राद भी क्यों नहीं कर लेता, पासन एक कोड़ी, बीच बजार में दवड़ी, बस यही तेरा हाल है, वन्शिधर क्रोध से तम तमाते हुए बोल पड़े, भाई, जब आपकी आज्या है, तो मैं अवश्य पिताजी का श्राद कर लूँगा, और अपनी शक्ति के अनुसार दोचार ब्राम्हनों को भोजन करा दूँगा, श्राद में सगे सम्मंधी तथा जाती भाईयों को भोजन कराना पारशपरिक विवहार है और उचित भी है, परंतु हम लोग जो स्रधया दियते अनेने ती स्राद्धम इस शास्त्र वाक्य को भूलाकर, केवल नात जात के लोगों को स्वादिष्ट भोजन कराने में ही अ अपने पितरों का उधार समस्ते हैं, यह ठीक नहीं है, अपनी श्वभाविक शांती के साथ नर सिंग राम ने निवेदन किया, इतना सुनते ही मानो वन्शिधर के जले पर नमक पड़ गया, क्रोध के मारे उनके नित्र लाल हो गये, और चुप चाप अपने घर आकर उन् सारा हाल दुरित गवरी को कह सुनाया, दुरित गवरी का भी पारा गरम हो गया, उसने देवर का सारा क्रोध अपने पती पर ही उतारना प्रारंब कर दिया, दुरित गवरी बोली तो तुम उस मुहजले के घर पर गए ही क्यों थे मैं तो उन भगत भगतानी को पहले से ही खूब पहचानती हूँ यदि वे श्राध में न आवें तो हमारा बिगड ही क्या जाएगा खाजूरे का एक पैर तूट ही जाए तो क्या वह लंगडा हो जाएगा इधर भगत राज ने शाध करने का निश्चे तो कर लिया परंतु घर में सेर भर भी अन का ठिकाना नहीं था फिर भी भकत राज निश्चिंत थे वह अपने एक मात्र स्वामी भगवान के सामने बैठ कर किर्तन करने लगी मारिक बाई ने उन्हें निश्चिंत देख कर उनके समीप जाकर कहा स्वामी कल आपने पिता जी का श्राध करने का निश्चय किया है और घर में सेर भर भी अन नहीं है पहले उसका प्रबंध करना चाहिए पहले मुझे प्रभु का भजन कर लेने दो उसके बाद मैं बाजार जाकर कुछ सामगरी कहीं से उधार लाने की चेश्टा करूँगा यदि उधार नहीं मिला तो मेरे नाथ जाने और पितर जाने भक्त राज ने निश्चिंतता पुर्वक उत्तर दिया स्वामिन हम उन परमात्मा को नाथ तो मान ही बैठे हैं परन्तु उनके घर न्याय कहां है देखिए भाई के घर पर तो इतनी अधिक संपत्ती है और हमें नित्ते अपने पेट की चिंता लगी रहती है इतना कहते कहते मारिक भाई के नित्रों से अश्रुधारा बहने लगी साध्यवी तु बार बार ऐसी घर नित और श्रद्धा परकट करते हुए बृथा क्यों भाशड करती है आज भी तुने फिर मेरे नाथ पर व्यर्थ दोशारोपन कर डाला भगवान वड़े न्याई और दयालु है उनके यहां पाप पुणिय का न्याई युक्त बदला दिया जाता है मेरा दुरभाग है कि मेरी अर्धांगनी होकर भी तेरे अंदर श्रद्धा का अभाव है प्रिये मैं बार-बार कह चुका हूँ और आज भी कहता हूँ कि जो सच्चा सोना होता है उसे ही घर्षण, छेदन, तापन तथा तारना आदि दुखों को सहते हुए कसवटी पर चड़ना पड़ता है स्वणकार को भी यही उचित है कि वह लोहाद धात्मों की परिक्षा न कर खरे सोने की ही परिक्षा करे वास्तों में आज हम कसवटी पर हैं और ऐसी कसवटी ही मनुष्य की सच्ची परिक्षा है मेरा द्रिण विश्वास है कि उस परम पिता के दर्भार में कभी भूल कर भी अन्याय नहीं होता नर्सिंग राम ने खुब जुरदार शवदों में पत्नी का शमाधान किया नात छमा करें अब मेरी आखें खुल गई हैं ऐसा कहते हुए माणिक वाई अपने पती भक्त शिरोमणी नर्सिंग मेहताजी के समक्ष आग्रह पुर्वक बोली अब अगर इससे भी अधिक कोई कष्ट आ पड़ेगा तो भी मैं विचलित न होंगी और उस क्रिपालू जगन नात पर पून विश्वास रखोंगी स्वामी मेरी पास यह जो दो मासे का सोने का कर्ण भूशड है इसे बेच कर आवश्यक सामग्री ले आई और कल का काम चलाई इतना कहते हुए माणिक बाई ने आभूशन नर्सिंग राम के हाथों पर रख दिया सच्ची अर्धांगिनी वही है जो पत्य की आपत्य में उसे धैरे प्रदान करे और उसके दुख में श्वयम सम्मिलिट हो जाए धीरज धर्म मित्र अरुनारी आपद काल परिखियं ही चारी धन नाश होने पर ही इस्तरी की परिख्षा होती है माडिक बाई का आभुषन लेकर नरसिंग रामजी बाजार में गए और उसे बेच कर उन्होंने जरूरी चीजें खरीद लाई केवल घृत लेना बाकी रह गया अन्य सामान लेकर वह घर पर आए माडिक बाई ने सब चीजें देखने के बाद कहा स्वामी इतनी सामगरी में केवल छह सात मनुष्यों का भोजन हो सकेगा अत्यों आप तीन चार ब्रामणों तथा पुरोहित जी को भोजन का निमंत्रन दे आईए मिहता जी नागरों के चौरे पर पहुँच गए वहाँ पर जाति के कई प्रतिष्ठित व्यक्ति बैठे हुए थे भक्त राज को देख कर प्रसन राय नामक एक नागर हंसते हुए बोला क्यों भक्त जी किधर को सुभाग मन हुआ है भाई कल पिता जी का श्राध है अतेओ दो चार नागर भाईवों तथा पुरोहित जी को भोजन का निमंत्रन देने आया हुँ नरसिंग राम ने सरलता पुरवक कहा फिर दो चार नागरों को ही क्यों बाकी लोगों का प्रसन दोश है ने मजा किया ढंग से कहा, महाराज, भगवत प्रसाद के तो सभी अधिकारी हैं, परन्तु कल तो मेरे बड़े भाई के घर पित्रिस्राद के निमित सारी जाती का निमंत्रन होगा ही, फिर मुझ अकिंचन के घर कौन भाई आना चाहेंगे, नर सिंग राम ने अभिमान रहित स्वर में कहा, महता जी, वंशी धर के घर पर जाती भोजन का निमंत्रन होने पर भी, आपको दुख मानने का कोई कारण नहीं है, आपके घर चल कर हम सब लोग भगवान को समर्पित किया हुआ, नैवेद्य अवश्य ग्रहन करेंगे, और इस तरह अपने देह को पवित्र क करेंगे, आपकी कामना भी पूर्ण हो जाएगी, प्रसन राय ने वक भक्ति प्रकट करते हुए कहा, किसी की किर्ति को कलंकित करने के लिए दुर्जन अत्यंत नम्र बन जाते हैं, प्रसन राय के इस भाव को वहां उपस्थित सभी नागरों ने संकेत द्वारा पृत्साह उन्होंने सोचा, आज यदि सारी जाति का निमंत्रन नरसिंग राम दे दे तो बड़ा अच्छा हो, जरा देखें तो यह कहां से हम सभी लोगों के भोजन का प्रबंध करता है, इस चाटुकारिता और वाकपटता के बावजूद जो शुद्ध हिदय मनुश्य होता है, उ अरसिंग राम ने मन में विचार किया, कि जब जाति के सभी प्रतिष्ठित व्यक्ति भगवत प्रसाद की अपेक्षा रखते हैं, तब उनका अनादर करना उचित नहीं है, फिर एक बार जाति गंगा के आगमन से मेरा घर पवित्र हो जाएगा, इस प्रकार का भाव मन में आते ही उन्होंने भगवान का स्मरण किया और सोचा कि निमंत्रन तो सारी जाति का दे ही दूँ, फिर परमात्मा की जो इच्छा होगी, वो होगा ही, बस उन्होंने पुरोहिद जी से कहा, पुरोहिद जी, आप साथ सो घर के सभी जाती भाईयों को भोजन का निमंत्रन दे आईए कल शायं काल श्री द्वारी का धीश की जय ध्वनी करते हुए जाती भैया मेरी पर्ण कुटी को पावन बना जाए यह भी एक आनंद का विशय होगा जैसी आपकी आग्या कहकर पुरोहित जी उठे और सभी जाती के लोगों को सकुटुम्ब निमंत्रन दे आए इस निमंत्रन की चर्चा सारी नागर जाती में फैल गई जो जिस तरह का आदमी था वो वैसी ही कलपना करता रहा वैसी ही बातें सोचता रहा कोई कहता आज लोगों ने भगत को फसा ही लिया कभी उसका घर भी देखने का मौका नहीं मिला था कोई कहता अरे यह सुखा निमंत्रन भर ही है गोपी चंदन और करताल के सिवा उसके घर और रखा ही क्या है वो वैरागी भला सारी जाती को कहां से भोजन करावेगा जब भोजन के समय पर बुलावा आवे तब जाने कोई कहता जो हो हम कोई अन बिना मरते तो है नहीं इसी बात से निश्चय भी हो जाएगा कि वो सच्चा भक्त है या उसने लोगों को ठगने के लिए वेश बना रखा है यदि सच्चा होगा तो सब को भोजन से संतुष्ट करके अपना वचन पूरा करेगा अन्य था अपना काला मुह भी न दिखाएगा कोई कहता अरे यार उसने किसी अक्ल के अंधे गाठ के पूरे आदमी को अपने जाल में फसाया होगा और उसी के बल पर आज इतनी उदारता एका एक उसमें फूट पड़ी होगी इस प्रकार जितने मुह उतनी बातें होने लगी भजनादी से छुटी पाकर नरसिंग राम घी का पात्र लेकर बाजार में चले उन वितराग महात्मा को कहां मालुम था कि समस्त जाति के भोजन के लिए आवश्यक घृतिस छोटे से पात्र में आवे गाया नहीं वो अपने भजन की ही धुन में घर से निकल पड़े उन्हें देखते ही ये के व्यापारी ने प्रश्ण किया क्यों महता जी कहां चले कौन सी चीज लेने के लिए पधारे है कोई साधु मंडली तो नहीं आई है नहीं सेठ जी साधु मंडली नहीं आई है आज पित्रिश राध में ब्राम्मन भोजन कराने के लिए दसमन घी की अवश्यकता है यदि अच्छा घरित हो तो दिखाईए भक्तराज ने उत्तर दिया घरित का मुल्य लेकर आये हैं या पीछे चुकाना चाहते हैं ब्यापारी ने पूछा भाई घरित का मुल्य अभी नहीं ले आया हूँ एक मास में अवश्य चुका दूँगा नरसिंग राम ने कहा सेठ ने विचार किया कि यह निर्धन आदमी एक मास में लगबग तीन सो रुपया कहां पावेगा कोई आमदनी का जरिया तो है नहीं इतना अधिक उधार लगाना ठीक नहीं है उसने कहा भक्त राज मेरे पास उतना घरित नहीं है अते उलाचार हूँ नरसिंग राम आगे बढ़े एक भगवत भक्त व्यापारी ने उनको प्रणाम करते हुए आगमन का कारण पूछा नरसिंग राम के सब हाल सविस्तार बता देने पर उसने नमरता पुर्वक कहा महताजी आपको जितने घीकी अवश्यकता हो आप मेरे यहां से ले जाए परन्तु पहले मुझे दो चार भगवत भजन सुना दीजिए चातक को स्वाती के जल की प्राप्ति होने पर निरधन मनुष्य को अकस्मात अतूल धन मिल जाने पर जितनी प्रसन्यता होती है उतनी ही नहीं प्रतियुत उससे भी कई गुना अधिक आनंद भक्त राज को हुआ उन्होंने सोचा जाती भोजन तो सायंकाल होगा ऐसा भजन करने का सुवसर फिर कब मिलेगा बस उस व्यापारी की दुकान पर आसन जमा कर बैठ गए और अत्यंत प्रेम के साथ भगवत संकिर्तन करने लगे उनकी सुमधुर प्रेम पगी वाणी सुनकर कुछ ही छणों में वहां सैक्णों व्यक्तिय कत्र हो गए और नर्सिंग जाती भोजन तथा फित्रिशाध को भूल कर प्रभु के भजन में लीन हो गए अब क्या कहना भक्त राज तो सब कुछ भूल कर भगवत प्रेम में डूब गए परंतु जिन भगवान के उपर उनका इतना गाड़ा प्रेम था और जिन्होंने उनका योग शेम वहन करने का बोज अपने सिर लिया हुआ था वह कैसे निश्चिन्त हो सकते थे भगवान ने अपने धाम में विचार किया कि नर्सिंग तो भजन में सनलगन हो गया है उसे इस बात का लेश मात्र भी खयाल नहीं कि पित्र श्राध करना है और ब्राम्हन भोजन का प्रभंध करना है यदि मैं चल कर उसका सारा कारे स्वयम नहीं करूँगा तो आज भक्त की मर्यादा नश्ट हो जाएगी और मेरी भी भक्त वत्सलता का वीरद बरबाद हो जाएगा उन्होंने त्वरित अक्रूर जी को बुला कर आज्या दी कि आप व्यापारी का वेश धारण कर श्राध तथा ब्राम्हन भोजन के लिए सारी आवश्यक वस्तुएं मेहता जी के घर पहुचा दीजिए मैं भी श्वयम नर्सिंग राम का रूप धारण कर वहाँ शिगर ही आता हूँ नर्सिंग राम जी को बाजार गए बहुत देर हो गई थी माणिक बाई सोचने लगी क्या हुआ जो घी लेकर नहीं लोटे क्या घी नहीं मिला अगर नहीं मिला हो तो फिर श्राध और ब्राम्हन भोजन कैसे होगा क्या आज ब्राम्हन दरवाजे से भूखे लोट जाएंगे ओह कितना बड़ा पाप लगेगा वो बड़े लापरवा हैं मालूम होता है किसी साधु मंडली में जाकर बैठ गये हैं और सारा काम का आज भूल गए नहीं तो वापस तो आही गए होते भगवन कैसे आज लाज रहेगी माडिक बाई इसी चिंता में बेचैन थी कि अकस्मात भगवान की आग्या के अनुसार सेठ वेशधारी अक्रूरी जी सारा सामान छकड़ों पर लादे लेकर चले आए माडिक बाई की चिंता एकायक दूर हो गई और वह बड़ी प्रसनता के साथ सारी सामगरी यथा स्थान रखवाने लगी थोड़े समय में ही श्वयम भगवान भी नर्शिंग राम के रूप में घृत लेकर आपहुचे इस गुप्त रहश्य को कोई जान न सका माडिक बाई ने महता रूपधारी भगवान से प्रश्ण किया इतनी देर कहां लगा दिये मैं बड़ी चिन्ता में पड़ गई थी इतना सब सामान कहां से प्राप्त हुआ सती आज पिताजी के श्राध के उपलक्ष में सारी नागर जाती को भोज देने की परमात्मा की इच्छा हो गई यह सब सामान उन्ही का दिया हुआ है भगवान ने हर्ष के साथ उत्तर दिया नाथ मैरा सोई पानी का सारा प्रबंध करती हूँ आप शिग्र पुरोहित जी को बुला लाइए मध्याहन का समय हो गया है अब श्राध का कार्य करना चाहिए मालिक बाई ने प्रसनता से कहा भक्त वेश में भगवान पुरोहित जी के घर पहुँचे उन्होंने विनित स्वर में कहा पुरोहित जी समय हो गया कृपया मेरे घर पधार कर एको दिश्ट स्राध करा दिजिए इस नश्वर भावतिक जगत में धनवान का ही अधिक मान होता है सर्वत्र धनवान ही पुज्य माना जाता है निर्धन मनुष्य यदि अत्यंत गुणी भी हो तो उसकी ओर कोई ध्यान भी नहीं देता यही कारण है कि किसी नीति कारणे यहां तक कह डाला है कि ज्यान वृद्धास्त पो वृद्धा वयो वृद्धास्त थापरे ते सर्वेधन वृद्धस्य द्वारी तिश्ठन्ति किंकरा अर्थात ज्यानी तपश्वी तथा वयो वृद्ध मनुष्यों को भी धनवान मनुष्य के द्वार पर किंकरवत रहना पड़ता है हमारे भक्त राज भी लोक द्रिष्ट में वास्तव में निर्धन ही तो थे फिर उनका कारी करने के लिए पुरोहित जी कैसे तयार होते उनकी अस्थूल द्रिष्ट में भी तो सच्चा यजमान वही था जो भरपूर दक्षिना दे दे अतेओ उन्होंने स्वार्त में अंधे होकर कहा नर्सिंगराम तुम जानते ही हो कि आज वंशी धर भाई का भी निमंत्रन आया है फिर उनको छोड़ कर तुम्हारे घर कैसे चला आउं भला क्यों पुरोहित जी क्या मैं आपका यजमान नहीं हूँ आपकी द्रिष्टी में धनवान और निर्धन सभी यजमान एक समान होने चाहिए नर्सिंग रूपधारी भगवान ने कहा इस पर ब्रामन देवता का स्री भगवान जी से क्या उत्तर होगा यह जानने के लिए अगला भाग सनिये आपका कल्यान होगा पुरोहित जी ने कड़क कर कहा सभी यजमान समान कैसे हो सकते हैं तुने तो संपूर्ण जीवन में आजनी मंत्रन दिया है और वन्शिधर का हर समय हर बार ही निमंत्रन आया करता है फिर आज भी तू भिक्षुक दक्षणा ही कितनी देगा बराबरी दिखानी चला है पुरोहित जी ने तिरस्कार भरेश्वर में कहा अच्छा महराज तब आज से इस्थीपा दीजिये कि नर्सिंग राम का मैं आज से कुल पुरोहित नहीं रहा मैं कोई दूसरा ब्रामण खोज लूँगा भगवान ने तनकर कहा पुरोहित जी ने ताव में आकर इस्थीपा लिख दिया पत्र लेकर भगवान वहां से चले आये रास्ते में एक मुर्ख निर्धन ब्रामण दिखाई पड़ा श्री भगवान जी ने कहा महराज आप मेरे घर एको दिश्ट स्राध कराने के लिए पधारेंगे ब्रामण ने नम्रता पुर्वक प्रार्थना की नर्सिंग रामजी मैं कुछ भी पढ़ा लिखा नहीं हूँ केवल खेती करके अपना और अपने परिवार का उदर पोशन करता हूँ अतह मैं आपके कारे के योग नहीं हूँ किसी विद्वान ब्रामण को खोजिए महराज आप ही सचे ब्रामण हैं और सब कुछ जानते हैं आप जो ब्रामण विद्वान होने पर अहंकार के मद में चूर हो वह ब्रामणत्तों से कोशों दूर है वैसे ब्रामण की मुझे आवश्यक्ता नहीं है आप कृपा कर मेरे घर पधारी आपके द्वारा ही मेरा कारी संपन्न हो जाएगा कहकर भगवान उस मुर्ख ब्रामण को घर ले आए जी हाँ स्री भगवान जी के आज्यानुसार घर पर श्राध की सब सामगरी तैयार थी भगवान श्राध करने बैठ गए भगवान का स्फर्ष पाने मात्र से ही वह मुर्ख ब्रामण समस्त वेद शास्तर का प्रकांड विद्वान बन गया और उसने अत्यंत विधि पुर्वक श्राध का कार्य पूरा कराया जो भगवान मुकम करो तिवा चालं पंगुम लंग है ते गिरिम की शक्ति रखते हैं उनके लिए इसमें आश्चर ही क्या था श्राध समाप्त हो जाने पर श्री भगवान जी ने ब्रामण को पचास स्वर्ण मुद्राएं दक्षिडा में दी और बड़े आधर के साथ भोजन कराया नागर वेशधारी भगवान के अनुचरों ने समस्त नागर जाति को बुला बुला कर अत्यंत प्रेम और आधर के साथ भोजन कराया सब लोग अत्यंत संतुष्ट हुए इस प्रकार संध्या समय तक भक्त राज का सारा कारी समाप्त कर अपने अनुचरों के साथ स्री भगवान अंतरहित हो गए सारा कारी समाप्त हो जाने पर अन्त में माडिकवाई प्रसाद पाने बैठी ठीक इसी समय भक्त राज ने हाथ में घृत का पात्र लेकर घर में प्रवेश किया वह अत्यंत देर हो जाने तथा श्राध न करने के कारण मन ही मन संकुचित हो रहे थे उन्हें देखते ही आश्चरे के साथ माडिकवाई ने प्रश्न किया स्वामी ब्रामण भोज समाप्त करके आप यह क्या ला रहे हैं अरे तु क्या कहती है ब्रामण भोजन और शाध हो गया मैं तो प्रातह काल ही जो घृत लेने के लिए गया सो अभी आ रहा हूं रास्ते में एक भक्त मिल गए उन्ही के हाँ थोड़ा भजन करके मैं अभी आ ही रहा हूं इसी से मुझे देर भी हो गई नर्शिंग रामजी ने बड़े भोले पन से वो विश्मय के साथ यह कहा तो फिर विधिवत शाध करके हजारों मनुश्यों को भोजन किसने कराया मैंने तो असपस्ट देखा कि आप ही सब कुछ कर रहे हैं आप मुझसे मजाक क्यों कर रहे हैं चकित होकर माडिक वाई ने प्रश्न किया प्रिये मैं मजाक नहीं कर रहा हूं मैं तो अभी अभी आ रहा हूं अवश्य ही यह सब मेरे प्रियतम मेरे भगवान स्री कृष्न का कार्य हैं उनकी लीला है मेरा स्वरूप बनाकर स्वयं मन मोहन नहीं मेरे धर्म की रक्षा की है भगवान की कितनी महती दया है मुझ पर इतना कहते कहते दोनों पति-पतनी के नित्रों से प्रेमाश्रू बरसने लगे वे अत्यंत प्रेम मगन होकर भगवद भजन करने लगे जै श्री कृष्ण श्रद्धे ये भक्त जनों आप समस्त श्रद्धालू भक्तों का भक्ती शागर के पावन तट पर पुनह एक बार हार दिक श्वागत अभिनंदन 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 है आज हम भक्त शिरोमणी स्रीनर सिंग महताजी के संदर्भ में उनके भजनों के महत्तों के संदर्भ में आपको कथा सुनाएंगे आप इन कथाओं का श्रद्धा पुरुवक्षर्मन करें वो इनका अनुशर्ण करें अपने जीवन को महत्तो पूर्ण बनाएं उसदिन एका दशी का दिन था भक्त दमपति का नियम था एका दशी का व्रत रखना और दिन भर भगवद भजन के अतिरिक्त दूसरा कोई कारे ना करना अतह उस दिन नित्य कर्मों से निवरित्त होकर दोनों पति-पत्नी भजन में सनलगन हो गए। अन्य दिन तो भोजनादी का कुछ जंजट रहता था जिससे भजन में कुछ बाधा पढ़ी जाती थी, किन्तु उस दिन तो उन भोजनादी से भी छुट्टी मिल गई थी। अतेओ, और दिनों से आज कहीं अधिक आनंद था उन्हें, निश्चिन्त रूप से दोनों का भजन चल रहा था। आज कल तो धारमिक कारियों में श्रद्धान रखने वाले बहुत से नोशिक्षित युवक्त, एकादशी आदिवरतों के दिन उपवास रखने की कोई आव रुद्ध हैं, परंतु, वास्तव में देखा जाए, तो वे भ्रम में हैं, हमारे प्राचीन रिशिमुनियों ने, एकादशी आदिवरतों को धर्म के साथ जोड़कर, हम पर बहुत भारी उपकार किया है, यदि हम धारमिक तत्तो को छोड़ भी दें, तो वैज्ञानिक द मन का सैयम करना, मनुष्य के लिए अत्यंत आवश्यक है, परंतु, मारिक बाई का शरीर उस दिन कुछ अस्वस्त था, उन्हें साधारन जुरसा प्रतीत हु रहा था, फिर भी वह शरीर का कुछ भी खयाल न कर, पति के साथ भजन करने में ही लीन थी, कोटी जन्मार जिते पुणिये कृष्णे भक्तिह प्रजायते, इस शास्त्रवाक्य को लक्ष में रखकर, वह अपना मनुष्य जन्म सफल बना रही थी, दोनों पति-पत्नी भगवत प्रेम में इतने मगन हो गय थे, मानो वे इस माईक जगत से निकल कर, भजनानंद के अ काल हो गया, भक्त राज भजन बंद करके असनान करने के लिए दामोदर कुंड पर आये, असनान समाप्त कर उन्होंने समीप वर्ति उद्यान से फूल और तुलसी दल लिया, और उसके बाद वह घर की ओर चल पड़े, उनके मुख से हरे कृष्ण हरे कृष्ण कृष्ण हर कि ध्वने अबाध गति से हो रही थी, रास्ते में जाते जाते अकस्मात, भक्त राज जैश्रे कृष्ण की आवाज उनके कानों में पड़ी, जरह सचेत होकर जब उन्होंने उधर द्रिष्टी घुमाई, तो कुछ दूरी पर एक अंत्यज अर्थात धेड को हाथ कर प्रडाम करते हुए देखा, बहुत पहले से उस अंत्यज की भक्त राज पर अत्यंत श्रद्धा थी, वह नित्यस्नान करके लवटते समय भक्त राज के दर्शन किया करता था, उसकी दृष्टी में भक्त और भगवान में कोई भेद नहीं था, नर्शिंग राम तो आत्मवत सर्व भूतेशु का भाव रखने वाले थे, उन्होंने उत्तर दिया, जै श्रीकिष्ण भगत, भक्त राज मैं आप से कुछ विनिती करना चाहता हूँ, अंत्यज ने नम्रता पुर्वक निवेदन किया, भाई, ऐसा कौन सा कार्य आपड़ा, जिसके लिए मुझ से विनिती करने की आवश्यकता पड़ी, मैं तो एक श्रीकिष्ण नाम के सिवा, और कुछ भी नहीं जानता, तथा पी मेरे योग्य कोई कार्य यदि हो भी, तो निहसन कोच बताओ भाई, महताजी, नर्शिंग राम ने अभिमान रहित होकर यह वाक्य कहे, महताजी, मैं किसी सांसारिक कारे के लिए विनिती नहीं करता, आज एका दशी का उपवास मैंने भी किया है, अतेव, रात्री में जागरन करके निमित भजन कराना चाहता हूं, क्या मेरी विनिती स्विका आप मेरे आंगन को आज पवित्र कर सकेंगे, अंत्यजने श्रद्धा के साथ अपनी इच्छा प्रकट की, भैया, इस काम के लिए विनिती करने का क्या प्रियोजन, भगवान का भजन करना तो मेरी काम ही है, फिर श्वयम भगवान ने कहा है, ना हम वसामि वैकुंठे, य जोगिनाम हिरदय नोच, मद भकता यत्र गायन तितत्र तिष्ठा मिनारद अर्थात, जिस स्थान पर भगवान का भजन होता है, वह शाक्षात वैकुंठ लोक ही है, जो मनुष्य भगवान का नाम लेता है, वही नजातिका होने पर भी देव समान है, और जो मनुष्य भगवद भजन के प्रभाव को जान कर भी भगवान से विमुख रहता है, वह उच्च कुल में उत्पन होने पर भी आत्म हत्या के महान पाप का भागी बनता है, भगवान का भजन करने तथा श्रोन करने का ब्राम्हण से लेकर, चांडाल परियंत सब को समान अधिकार है, श्रीमत भगवत गीता में तो ब्राम्हण, गव, हाथी, कुत्ते और चांडाल में भी सम द्रिष्टी रखने वाले ही सच्चे ज्यानी बतलाए गए हैं, और वह रहना भी चाहिए, इसी से भगवान ने समान द्रिष्टी रखने की बात कही है, भजन का तो सभी को अधिका अतह तुम अपने आंगन में तुलसी चबूतरे के समीप गूबर से जमीन को लीप पोत कर, भजन की तैयारी करो, मैं तुम्हारे इच्छा नुसार, आज रात्री को तुम्हारे आंगन में ही भगवान का भजन करूँगा इस प्रकार अंत्यज भग्त को वचन दे नर्शिंग रामजी अपने घर को आये, अंत्यज भग्त ने आज्या नुसार सब तैयारी की, तथा अन्य साध संतों और भग्तों को भी आमंत्रित किया नर्शिंग रामजी अपने घर पर भगवान का पूजन करके, करताल मृदंग आदि भजन की सामग्री लेकर, अंत्यज भग्त के आंगन में उपस्थित हुए और भजन करने लगे, वह बाहरी संसार को पून रूप से भूलकर, भगवत प्रेम में मस्त हो गए उनके नित्रों से आनन्द आश्रु की धारा निरंतर बह रही थी, वह अधिकाधिक उत्साह के साथ किर्टन करते जा रहे थे उनके आसपास बैठे हुए श्रुता, मंत्र मुग्ध सर्प की भाती, एकाग्र होकर भजनानन्द लूट रहे थे उस समय वहाँ पर मानों शान्ती, पवित्रता और आनन्द का ही सामराज फैल गया था इस प्रकार रात भर भक्त राज भजन करते रहे, भजन करते रहे उधर घर में माणिक बाई के जोर ने धीरे धीरे भीशन रूप धार्ण कर लिया उस समय उनकी परिचरिया करने वाला घर में कोई नहीं था वह भी निरंतर भग्वन नाम की ही रट लगाए हुए थी यहां तक की बेहोशी की हालत में भी उनकी जिहुआ भग्वान को ही पुकार रही थी मानों उन्होंने संसार से सारा संबंध तोड़ कर समाधिस्थ अवस्था में केवल भग्वान से ही संबंध जोड लिया हो प्रातहकाल भजन समाप्त कर जब नर्शिंग राम घर आए तो देखा की पतनी मरणाशन अवस्था में हैं केवल अंतिम सांसे गिन रही हैं नर्शिंग राम जीप उसकी सेवा में लग गए और भगवन नाम सुनाते हुए उसकी सुष्रुषा करने लगे परन्तु भगवान का विधान कुछ और था पति के आने पर उसने एक बार आखें खोल कर उनके दर्शन किये और अंतिम बार भगवान के नाम का जोर से उच्चारन करके इस मरत लोक से सदा के लिए नाता तोड़ गई उस समय का द्रिश्य वज्र हिर्दय मनुष्य को भी पिघलाने की शक्त रखता था फिर इकलोते नविवाहित युवक पुत्र की मृतिव तथा प्रवण अवस्था में सहधर्मिनी का द्यान्त दोनों विपत्तियों का एक साथ आना संसार में दुख की परमावधी ही कही जा सकती है परंतु फिर भी वितराग भक्त प्रवर नर्शिंग मेहता एक दम स्थिर और शाम्त थे वह वास्तों में इस जन्म मरण में संसार में रहते ही कहां थे जो यहां के दुख शोक उन्हें असपर्श कर पाते वह तो सदा किसी दूसरे ही दिव्य लोक में निवास करते थे जहां निरंतर एक रस आनंद प्रवाहित होता रहता है पत्नी का वियोग देखकर भक्त राज ने विचार किया कि इस संसार में जिस वस्तु के साथ रहने के कारण मैं संसारी कहलाता था आज उस परमवस्तु अर्थात मेरी इस्त्री को भी परमात्मा ने मुझसे अलग कर दिया भगवान ने यह अनुग्रह ही किया भजन करने में सहायता देने वाली संगिनी का वियोग हो गया परंतु संभव है इससे भजन और भी प्रगाड हो फिर मनुष्य को उचित है कि गई बात का शोक न करे भगवान की इच्छा से जो कारे होता है वो न्याय पूर्ण और मंगल में ही होता दुख आ पढ़ने पर शोक करने से मनुष्य को मिल भी क्या सकता है गीता में भगवान श्री कृष्ण ने भी यह आज्यादी है कि यो ना हिर्ष्यति ना द्वेश्टि ना शोचति ना कांग शति शुभा शुभ परित्यागी भक्ति मान्या समे प्रिय अर्था जो कभी हर प्रशित नहीं होता द्वेश्ट नहीं करता शोक नहीं करता कामना नहीं करता तथा जो शुभा शुभ करमों के फल का त्यागी है वो भक्ति मान पुरुष्य मुझे प्रिय है अतह इस संसार का शणिक सुक आने पर हर्श और दुख आने पर शोक करना भगवदाग्या का उलंगन करना है इस प्रकार विचार कर उन्होंने शांत चित्त होकर पत्नी का विधि पुरुवक अगनिसंसकार किया तथा शेस अस्थियों को गंगाजी में बहा कर घर लोट आई उधर अंत्यज के घर किर्टन करने का समाचार नागर जाती में फैल गया दुरिजन मनुश्य पर छिद्रान वेशन में तो चतुर होते ही हैं एन केन प्रकारेन अन्य मनुश्यों के साथ दुएश करने में ही वे अपने कर्तवे की इतिसरी समस्ते हैं इस तरह के नागरों को नरसिंग राम की निंदा करने का एक बहाना मिल गया नागरों के चवरे पर नरसिंग राम की चर्चा जोरों से शुरू हो गई जी चाचा जी उस भगत ने तो अब जात पात की मर्यादा को भी रसातल पहुचा दिया वह अब हद से बाहर जाने लगा है हमारा दुरभाग है जो हमारी जाती में ऐसा बगुला भगत पैदा हो गया एक नागर इवक ने निंदा पाठ का स्री गनेश किया आखिर बात क्या है असपस्ट क्यों नहीं कहते क्या तुम उस जादुगर से डरते हो सारंग धर मेहता ने गंभीरता पुर्वक बात को आगे बढ़ाई क्या आपने नहीं सुना यह तो सब लोग जानते हैं कि कलव भजन का बहाना करके रात भर एक धेड़ के घर ने संकोच पड़ा रहा अब तो उसे कोई कुछ कहने वाला भी नहीं है यदि वह योहीं करता रहा तो बस समस्त नागर जाति का सत्यानाश हो जाएगा बीच में ही प्रसन राय ने तिल को ताड बनाते हुए यह सारा वृतांत कह सुनाया चौरे पर उपस्थित सभी नागरों में कुलाहल मच गया सब लोग इस घटना पर अपनी अपनी राय देने लगे एक वृत्ध नागर ने कहा बस अब कलियुक का पूरा प्रभाव फैल गया है उच्च कुलोत पन ब्रामण अंत्यज के घर जाकर रात भर बैठा रहा प्रिथवी माता कैसे ऐसे पाप का बोज सहन करेंगी मेरे जैसे वृत्धों का तो अब संसार में जीना ही निरर्थक है एक दूसरे वृत्ध ने कहा यदि ऐसा अधर्म होने लगेगा तो थोड़े समय में ही प्रलय हो जाएगा अब तीसरे से कैसे रहा जाता नागर ने कहा तो फिर ऐसे पतितों का पाप हम कब तक देखते रहेंगे आज से ही उसे जाती से बाहर कर देना चाहिए आप ही उसका मिजाज ठिकाने आ जाएगा कुछ लोगों ने कहा कि वह तो भजन करने गया था वहाँ कोई खान पान की बात तो थी नहीं फिर क्यों ऐसा किया जाता है परन्तु नगाडे के सामने तूती की आवाज कौन सुनता उपस्तित सभी जाती नेता इस बात पर सहमत हो गए सबने हनिश्चे किया कि आज से नरसिंग महता जाती चिउत समझा जाए और उसके साथ खान पान आदिवेवहार बंद कर दिया जाए इस प्रकार भक्त राज को जाती से वहिस्कृत करके जाती नेताओं ने अपनी द्रिष्टी से अपनी जाती की पवित्रता की रक्षा की और इससे उन्हें बड़ा ही संतोश हुआ दूसरे ही दिन क्रिष्ण राय नामक एक नागर की माता के एकादशाह स्राद के निमित जाती भोज था जाती भर के अबाल व्रिद्ध सब लोग निमंत्रित किये गए थे केवल वहिस्कृत होने के कारण नर्सिंग मेहता को निमंत्रण नहीं दिया गया था संध्या समय क्रिष्ण राय के घर सभी नागर एकत्र हुए और भोजन के लिए पंक्ति लगा कर बैठ गए भक्त राज नर्सिंग राम को संभवत अभी इस बात का पूरा पता नहीं चल पाया था कि मैं जाती चूत किया गया हूँ उन्हे कहा पूरसत थी जो इस और वह ध्यान देते सच्चे भगवत भक्त तो एक छण के लिए भी अपने प्रभु को भूला कर दूसरी और ध्यान देना मरण से अधिक दुखदाई समझते हैं परन्त अपनी प्रतिग्या के अनुसार भगवान को तो चिंता रहती ही है भगवान अपना अपमान तो सह लेते हैं परन्त भक्तों का अपमान कदापी नहीं सह सकते उन्होंने नागरों को भी भक्त राज के अपमान का बदला देना उचित समझा उन्होंने तुरंत अपनी विचित्र माया फैलाई जब नागरों की पंक्ती में भोजन परोस दिया गया और उन्होंने भोजन करना प्रारंभ किया तब प्रतेक नागर ने अपने बगल में एक अंत्यज को बैठे देखा इस द्रिश्य को देखकर सभी नागर बड़े आश्चरिय में पड़ गये और भोजन छोड़ कर भागने लगे जाती के अगुआ सारंगधर ने चिन्तित होकर कहा अनंतराए गजब हो गया इन अन्तेजों के साथ भोजन करके तो आज हम सभी पाप के भागी बन गये अब क्या किया जाए हम लोगों को तो गंगाशनान करके प्राश्चित करना पड़ेगा इस पाप से छूटने का क्या कोई और उपाय है सारंगधर जी भक्त नरसिंग राम को जाती चित करने का ही यह परिणाम मालूम पड़ता है अब तो अपने किये का हमें फल भोगना ही पड़ेगा अनंतराए ने का तो क्या यह सब उसी जादुगर के हतकंडे हैं सारंगधर ने उच्छुकता पुरुवक पूछा नहीं भाई ऐसी बात नहीं है नरसिंग राम भगवान स्री कृष्ण के एक निष्ट सच्चे भक्त हैं प्राश्चित द्वारा हम अन्य पापों से तो कदाचित छूट सकते हैं परन्तु एक सच्चे भक्त के प्रत किये गए अपराधरूप पाप से गंगास नान करने या अन्य प्राश्चित करने से कदाप हमें मुक्ति नहीं मिल सकती यदि मेरी बात पर किंचित मात्र भी विश्वास हो तो शिग्र उन वितराग महात्मा के चरणों में प्रणाम करके उनसे शमा याचना करो तथा उन्हें जाति में मिलाकर अपने साथ भोजन कराओ हमारे अपराध का यही प्राष्षित है अनन्त राय ने अस्पस्ट रूप से यह कह सुनाया अनन्त राय नर्सिंग राम के मामा लगते थे विद्वता वाक पटता तथा नम्रता आदि सद गुणों के कारण समगर जाति में उनका बड़ा मान था अतह जाति के सब लोगों को उनके वचनों पर विश्वास हो गया जाति के दोचार प्रतिष्ठित पुरुस उसी समय नर्सिंग राम के घर पहुँच गये उस समय नर्सिंग राम भगवान को नैवेद्य समर्पित कर रहे थे अगंतुक जाति नेताओं ने उन्हें बंदना करके शमा या चना की तथा जाति भोज में सम्मिलित होने की प्रार्थना की भाईयों आप इतनी विनय क्यों कर रहे हैं ऐसा प्रार्थना तो भगवान से ही करनी उचित है मैं तो आप लोगों का एक तुछ शेवक हूँ मेरे अंदर कोई विशेशता नहीं नर्सिंग राम महता ने नम्रता पुरवक निवेदन किया वास्तों में जो सच्चे भक्त होते हैं वे भूल करके भी अभिमान नहीं करते वे तो देशी और बंधु जनों में तथा धर्मात माओं में भी समान भाव रखने वाले होते है नर्सिंग राम भी सच्चे भगवत भक्ते उन्होंने तुरंत जाती भोज में सम्मिलित होना स्विकार कर लिया जब नर्सिंग राम भी जाकर पंक्ति में बैठ गये तब पहले का दृष्य दूर हो गया और सब लोगों ने प्रसनता पुरवक भोजन किया इस प्रकार प्रगवत भजन के प्रभाव से नर्सिंग राम जाती वहिसकार की विपत्ति से बच गये और उनके विरोधियों को नीचा देखना पड़ा भक्त जन जैसा की आप लोग भी जानते हैं स्वार्थ में संसार में धनवान धनहीन दाता क्रिपन विद्वान मुर्क कुलीन अकुलीन इवं सज्जन दुर्जन का मानो परंपरागत वैर चला आ रहा है स्रीमद भगवत गीता में भी दैवी तथा आशुरी संपत्ति में परस पर विरोध बतलाया गया है परंतु यह कहने की अवश्यक्ता नहीं है कि उस वैर में यह बात भी उसी तरह निश्चित है कि अन्त में दैवी पक्ष की विजय और आशुरी पक्ष की पराजय सुनिश्चित है दैवी संपत्ति संपन्न नरसिंग राम भी आरंभ से ही यह युद्ध लड़ते आ रहे थे इन्हें पुनह एक संकट का सामना करना पड़ा उनकी पतनी को मरे प्रायह नौ दिन बीद चुके थे अब उनका श्राद करने और उस अवसर पर ब्रामणों तथा जाती भाईयों को भोजन कराने की आवश्यक्ता आन पड़ी थी परंत वो भगवान के भरोसे निश्चिन्त थे नागर जाती के प्रमुख व्यक्ती उनके पास आते थे और सारी जाती को एकादशाह और द्वादशाह दोनों दिन भोजन कराने पर जोर दे रहे थे परंत वनर सिंग राम परमात्मा की जैसी इच्छा कहकर बात टाल दिया करते थे एक दिन प्रातह काल ही सारंग धर बोले नर सिंग राम आज मैं तुम्हें एक सलाह देने के लिए आया हूँ तुम उच्छ कुल के पुरुष हो अपने कुल की प्रथा के अनुसार तुम्हें मारिक बाई के निमित एकादशाह और द्वादशाह दो दिन जाती भोज देना चाहिए इससे कम करने से तुम्हारी मर्यादा में बट्टा लगेगा सारंग धर जी आप ठीक कहते हैं परन्तु इसमें कुल की प्रथा का कोई खयाल नहीं यह बात अपनी वर्तमान अवस्था पर निर्भर करती है शक्ति के बाहर कोई कारे करना ठीक नहीं होता मैं तो बस दो चार साधु संतों को अभी भक्त राज ने इतना ही बस कहा था कि सारंग धर ने बीच में ही बात काटते हुए कहा पागल हो गए हो नर्सिंगराम दो चार भगत विखारियों को भोजन करा देने से तुम्हारी पतनी का कल्यान नहीं होगा जाति गंगा को त्रिप्त किये बिना उस बिचारी को कैसे सदगत प्राप्त होगी वह बिचारी क्या कुछ साथ लेकर गई है अब यही तो उसका अंतिम नाता है उसके नाम पर तुम इतना भी नहीं कर सकते बार बार थोड़े ही करना है नरसिंग राम बोले भाई जी आपका कहना तो यथार्थ है मरने वाला व्यक्ति अपने साथ कुछ ले नहीं जाता और उसके नाम पर यथा शक्ति ब्राम्हण भोजन कराना उचित भी है परंतु यह कोई आवश्यक भी नहीं कि अपनी शक्ति के बाहर कई दिनों तक अधिकाधिक आदमियों को भोजन कराया जाए श्रद्धा पुरवक जो कुछ भी किया जाता है वही श्राध कहलाता है उस आत्मा के नाम पर श्रद्धा पुरवक जितने ही लोगों को भोजन कराया जाएगा उतने से ही उसे शांती मिल जाएगी और उसकी सदगती होगी जाती वेवहार भी ठीक ही है परंतु साधूं और अनाथों की सेवा उससे कहीं अधिक महत्तु रखती है जाती भोज तो अधिकतर वेवहार का विशय है नरसिंग राम ने उत्तर दिया सारंग धर उपदेश लेने तो आये नहीं थे वह तो समस्त जाती की ओर से पंच बन कर आये थे और उन्हें अपना काम बनाना था अतव शिग्र ही नरसिंग राम को छोड़ने वाले नहीं थे उपदेशों ही मुर्खाणां प्रकोपाय न शांते इस न्याय के अनुसार नरसिंग राम के उपदेशों का उन पर उलटा ही असर पड़ा और उन्होंने भीशन रूप धारन कर लिया उन्होंने कहा नरसिंग राम ऐसा ज्यान किसी लंगोटी धारी साधु को ही देना आज तक तुमने जाती में रहकर सबके घर भोजन किया है और आज जब अपने खिलाने का आउसर आन पड़ा है तब छटकना चाहते हो ऐसा कदापी नहीं हो सकता मैं कहे देता हूँ कल से दो दिन तक तुमको जाती भोजन कराना ही पड़ेगा इसके लिए चाहे इस घर को बेच दो या अपने इस्त्री के गहनों को सारंग धर की बात सुनकर सरल सुभाव नर सिंग राम ने भगवन नाम का जब करते करते मस्तक हिला कर हामी भड़ती बस फिर क्या था सारंग धर का विजय डंका बजगया वो अपनी विजय पर फूला हुआ अपने घर वापस लाउट आया सारंग धर के चले जाने पर भक्त राज सोचने लगे मैंने जाती भोजन कराने के लिए हाँ तो कह दिया किन्तु अब इसको पून करना तो श्याम सुन्दर के ही अधीन है जैसी उनकी इच्छा होगी करेंगे वियर्थ चिन्ता करके समय का दुरूप योग करने में क्याला भै यह सोचकर वह भगवान के ध्यान में मगन हो गए इधर चावरे पर बैठकर नागर जात के कुछ प्रमुखलुब आपस में गपशप लड़ा रहे थे इसी समय चार यात्री वहां आये और उन्होंने नम्रता पुर्वक पूछा भाईयों इस नगर में ऐसा धनवान कौन व्यापारी है जो हमारे सात सौ रुपे लेकर दौारिका की एक हुंडी लिख दे चौरे पर उपस्तित नागरों में नरसिंग राम की चर्चा चल रही थी यात्रियों की बात सुनकर एक इरिश्यालू नागर ने तुरंत उत्तर दिया आप लोग नरसिंग मेहता के घर चले जाईए दौरिका में उनकी बहुत बड़ी पेड़ी अर्थात दुकान है हुंडी वहीं श्विक्रित हो जाएगी आप लोगों को अन्या स्थान में ऐसी सुविधा नहीं मिलेगी दो एक और नागरों ने भी व्यंग से हां में हां मिला दी बेचारे यात्रियों को विश्वास हो गया और वे पूछते पूछते मेहता जी के घर पर आप पहुँचे भक्त राज भगवत भजन से निवरित होकर भगवान को नैविद्ध समर्पित कर रहे थे यात्रियों ने मेहता जी को नमस्कार किया भक्त राज ने अभिवादन का उत्तर देने के बाद उन्हें आसन जल और भगवत प्रसाद प्रदान कर उनका यतोचित सत्कार किया और फिर आगमन का कारण पूछा नरसिंग राम जी हम लोग परदेशी यात्री हैं जूनागड से द्वारिका पूरी का मार्ग विकट होने के कारण द्रव्य लेकर चलना हमें अनुचित और भयावः प्रतीत होता है अत्यो ये साथ सो रुपे लेकर यदि आप द्वारिका की हुंडी लिख दें तो बड़ी कृपा होगी एक ने नम्रता पुर्वक कहा हरिजनो मेरा घर आप लोगों को किस ने बताया भक्त राज ने हस्ते हुए पूछा भक्त राज यहीं पास में एक चौरे पर कुछ भले आदमी बैठे थे उन्हीं लोगों ने आपका परिचे दे कर विश्वास दिलाया है यहां द्वारिका की हुंडी मिल जाएगी एक यात्री ने उत्तर दिया यह सुनकर भक्त राज को अपने जाती भाईयों की करतूत पर हसी आ गई सज्जन पुरुष दुर्जनों के अनुचित कारियों से भी घबडाते नहीं है बलकि उन्हें भी उपियोगी समझ कर संतोश मानते हैं महा सागर के खारे जल को अम्रित बना कर मेघ मंडल जगत को जीवन परदान करता है भक्त राज ने सोचा कि इस अनायाश उपस्थित संयोग में अवश्य ही इश्वरी संकेत होना चाहिए अन्यथा यह असंभव कारे संभव कैसे होता कल से ही तो पत्नी के एकादशाह द्वादशाह के निमित जाति भोजन कराना है इसी कारे के लिए इस रूप में भगवान ने सहायता भेजी होगी नहीं तो इन यात्रियों का और मीरा यह संयोग ही कैसे बनता भला समय विचार कर कारे करने वाला ही मनुश्य सावधान कहा जाता है अता हुंडी लिखने में विलंब करना उचित नहीं है परमात्मा की इच्छा के अनुसार यह सुयोग उपस्थित हुआ है और मेरी हुंडी वहद्वारी का वासी भगवान अवश्य ही स्विकार कर लेंगे ऐसा दिर्ण निश्चे करके भक्त राज ने साथ सव रुपे ले लिये और हुंडी लिख कर उन्हें दे दी प्रिय भक्तों आगे की कथा बहुत ही रोचक है भक्त और भगवान के बीच क्या संबंध होता है क्या भावनाएं होती है इसका प्रमाण आप सबको देखने को प्राप्त होगा भक्त शिरोमर स्री नर्सिंग राम महताजी ने हुंडी में क्या लिखा ये सुनकर आपको बड़ा ही आनंद प्राप्त होगा सिद्ध स्री परम शोभाधाम स्री द्वारी का निवासी प्रियतम प्राणाधार सेठ स्री सामल शाह वासुदेव की सेवा में सप्रेम प्रणाम आगे निवेदन है की मैंने यहाँ पर इन चार यात्रियों से नगद साथ सौ रुपए लेकर आप पर यह हुंडी लिख दी है अता इस हुंडी पत्र को देखते ही इन लोगों को पूरे साथ सौ रुपए नगद दे देने की क्रिपा करें लिखावट जूनागड से आपका नम्र सेवक नरसिंग राम हुंडी लेकर चारो यात्री वहां से रवाना हो गए भगवान को नैवेद्य समर्पित कर भक्त राज भगवान से विनय करने लगे हे भक्त वत्सल भगवन आपके ही विश्वास पर मैंने हुणी लिखी है क्या आप उसे स्विकार करके मेरी प्रतिष्ठा की रक्षा नहीं करेंगे नाथ मैं तो समझता हूँ कि उससे मेरी प्रतिष्ठा में तो किसी प्रकार की हानी नहीं पहुँचेगी बलकि जगत में आपकी ही हसी होगी दयालुदा मुदर क्या आपको खबर नहीं है कि कल से दो दिन परियंत सारी जाती को भोजन कराना पड़ेगा इसी कारण मैंने यह ध्रिष्टता की है और वह भी किवल सात सौ रुपय के लिए जगनात आपके भंडार में सात सौ रुपयों की क्या बात है आपने मरणोन मुख गजंद्र को प्राणदान दिया था सती पान्चाली को भरी सभा में अक्षय चीर प्रदान करके उसकी लाज बचाली थी इतना ही नहीं प्रतियुत मेरे ही पुत्र के विवाह में पिता जी के श्राध में तथा अन्य व्यवहारिक प्रसंगों पर आपने मेरी सहायता की है क्या इन सात सौ रुपयों का प्रबंद आप नहीं कर सकेंगे प्रार्थना करते समय भक्तराज के नेत्रों से अस्रु प्रवाह चल रहा था इतना कहकर वो भगवान की प्रतिमा के चर्णों में लोट गए वो कब तक इस इस्थिती में पड़े रहे इसकी उन्हें स्वयम भी खबर न रहे दूसरे दिन प्रातह काल से ही जाती भोज की तैयारी होने लगी आवश्यक सामगरी आवश्यक सबसामगरी बाजार से आ गई और बड़ी धूम धाम के साथ दो दिनों तक लगातार जाती भोजन होता रहा जाती भर के लोग बड़े संतुष्ट हुए उधर चारो तिर्थ यात्री यथा समय द्वारिका पहुँच गए उन्होंने भगवान द्वारिका धीश के दर्शन करने के पश्चात हुंडी का रुपया लेने के लिए सेठ शामल शाह वासुदेव की खोज करना प्रारंब कर दिया बाजार में पूछने पर किसी ने उस व्यापारी का नाम पता नहीं बतलाया तिर्थ यातरी बड़े चक्कर में पड़े उनके मन में शंका हुई उन्होंने सोचा कहीं उस भगत ने हम लोगों के साथ ठगी तो नहीं की यदि ऐसा हुआ तो जूनागड में तो उसका घर है ही वहां से कहां जाएगा भला वहां तो उसे रुपया देना ही पड़ेगा परन्तु वह देखने में तो सत्पुरुष मालूम होता था वह दोखा कैसे दे सकता है लेकिन यहां तो शामल शाह सेठ का कोई नाम निशान भी नहीं है इस तरह विचार करते हुए उन्होंने सेठ की खोज करने में सारा दिन व्यतीत कर दिया परन्तु किसी मनुष्य ने उस सेठ का नाम निशान तक नहीं बतलाया यात्री बड़े निराश हुए उन्होंने सोचा अब यहां सेठ का पता मिलना कठिन है जूना गड़ चल कर ही रुपया वसूल कर लेना चाहिए दूसरे दिन अमावस्या का पर्व होने के कारण द्वारिका में यात्रियों की बड़ी भीड हो रही थी पंडे लोग अपने अजमानों के पाप निवारान्त उन्हें विधि पुर्वक गोमती में असनान करा रहे थे भगवान के दर्शन पूजन के लिए लोग मंदिर में तूटे पड़ते थे सर्वत्र गोमती मैया की जय और भगवान द्वारिका धीश की जय की धोनी से आकाश गूज रहा था इसी समय भक्त वत्सल भगवान भूधर भक्त का कारे करने के लिए सेठ के रूप में प्रकट हो गए उन्होंने मंदिर के पास ही एक छोटे से चबूतरे पर अपना आसन जमा दिया इधर चारो यात्री गोमती असनान करके भगवान के मंदिर में आये वे भगवान के दर्शन कर मंदिर से निकले और जूनागड चलने का विचार करने लगे मंदिर से चलते ही रास्ते में उनकी द्रिष्ट इस नई गद्धी पर पड़ी, उन्होंने सोचा चलते चलते जरा यहां भी पूछ लें, उनमें से एक ने प्रश्न किया, सेठ जी, आपका शुभ नाम क्या है? मेरा नाम है शामल शाह वासुदेव, शेठ स्वरूप भगवान ने उत्तर दिया, यह सुनते ही आत्रियों के सुखे हिर्दे पर आशा की अमरित वर्शा हो गई, अनाया सेठ जी के मिल जाने से, उन्हें अपार आनंद प्राप्त हुआ, उन्होंने तुरंत सेठ जी के हाथ म हुंडी दे दी, सेठ जी ने हुंडी देखकर उसे मुनीम के हाथ में दे दी, और सात सौ रुपए चुका देने की आग्यां भी दे दी, मुनीम अक्रूर जी ने पूरे सात सौ रुपए गिन कर यात्रियों के सम्मुख रख दिया, यात्रियों ने रुपए गिन कर ले लि और उनका सारा हाल सेठ रूपधारी भगवान को सुनाया। भगवान ने भी भक्त की प्रशंशा करते हुए कहा। नरसिंग राम जी मेरे परमस नहीं है। मैं तो उनका एक आज्याकारी हूँ। इस प्रकार भगवान स्री किष्ण ने भक्त वरनर सिंग राम की हुंडी स्विकार कर भक्त की प्रतिष्ठा की रक्षा की और अपनी भक्त वत्सलता के यश को अच्छून रखा। चुकि आप लोग भली भात जानते हैं, भारती जीवन की एक विशेस बात है संयुक्त परिवार की प्रता। इस प्रता ने किसी समय हमारे गारहस्त जीवन को महान, उज्वल और सुख शान्ति मैं बनाने में बड़ी सहायता की थी। और आज भी अनेक अस्थलों में इसके गुण देखे जाते हैं, परंत हमारी अज्ञान तावश इस सुन्दर प्रता का भी एक दुश्परिडाम हमारे घरों में पाया जाता है। और वह है ग्रिह कलह, जी हाँ, आज अधिकांश परिवार इस ग्रिह कलह के शिकार हो रहे हैं, इसके कारण हजारों, कूमल, अविकसित कलियां, अनेक कुल ललनाएं, अकाल ही काल के गाल में समा जाती हैं। और कितने ही संपन परिवार सदा के लिए दुख सागर में डूब जाते हैं। यद्यपी, यह कलह अत्यंत साधारन सी बातों पर ही होता है, परन्तु यह अहरनिश सारे परिवार को आग की तरह तपाता रहता है। और किसी भी ग्रिहपत के लिए उसे बुझाना असंभव हो जाता है। यहां तक की जो न्याधीश का चहरी में बैठ कर, दुनिया के बड़े बड़े और अत्यंत जटिल मामलों को तै किया करते हैं। उन पर अपना राय, अपना मंतव्य दिया करते हैं, उन्हें सुलजाया करते हैं। वे भी अपने घर के मुकदमे का फैसला करने में असमर्थ हो जाते हैं। जो उपाधी प्राप्त डाक्टर भीषण से भीषण प्रान घातक रोगों की चिकित्सा बड़ी सफलता के साथ किया करते हैं, वे भी इस ग्रिह रोग को दूर करने में असफल रहते हैं। इस भारती ग्रिह कलह की भयंकरता इससे अधिक और क्या वर्णन किया जाए भगवान। इस महामारी से भारत की रक्षा करें। भक्त राजनर सिंग राम की प्रिय पुत्री कुमरवाई का विवाह एक सुसंपन शिक्षित परिवार में हुआ था और जब से ससुराल गई थी, तब से बराबर ही कुलोचित धर्म का पालन पूर्ण रूप से करने की चेश्ठा भी करती थी। वह कभी किसी काम से जी नहीं चुराती थी और सदा सब के लिए आदर भाव और प्रेम का बरताव करती थी। फिर भी घर में बेचारी का मान नहीं था। घर में निरंतर कलह रहता था, सास, जठानी और ननद, सभी उस पर व्यंग बान वरसाया करते थे। एक तो वह गरीब घर की बेटी थी, दूसरे उसका पती, वसंत राय, दुर्व्यसनी, लंपट और क्रोधी था। इस कारण उसकी सिकायत भी कोई नहीं सुनता था। वह बेचारी भीतर ही भीतर अपनी व्यथा से नित्य घुला करती थी। इसके अतिरिक्त एक तीसरा कारण और उपस्थित हो गया, इधर उसकी शादी हुए कई वरस बीत गए, परंत उसे कोई संतान नहीं थी। समाज में पुत्र हीना, कुल वधुओं को लोग अभागिनी समझते हैं और इस कारण भी उन्हें बहुत कुछ सहना पड़ता है। लोग उन्हें तरह-तरह के दुरवचन सुनाते हैं और उस पर दूसरा विवाह कर लेने की भी धमकी देते रहते हैं। कुमरबाई और दुखों को तो सही रही थी, यह दुख उसके लिए असहनी हो गया। क्योंकि इसमें उसका दोश ही क्या था, अथवा इसके लिए स्वयम वह कर ही क्या सकती थी। कुमरबाई के ससुर स्रीरंगधर महताजी, राज्य के एक उच्च पदपर थे। वह स्वयम एक विचारशील तथा दयालु सभाव के पुरुष थे। वह पुत्र वधु के कस्टों से विलकुल अपरचित नहीं थे, फिर भी वह इस मामले में कुछ करने में असमर्थ थे। अतेव, वह बेचारी एक मूख पशु की भांती, सब सुनती सहती थी, और एक मात्र भगवान से अपने दुख सुना कर संतोश कर लेती थी। कहते हैं, जब मनुष्य सब और से आशायें छोड़कर केवल एक भगवान को दीनभाव से पुकारता है, तब उसकी पुकार भगवान के कानों में अवश्य पहुंसती है। और फिर भगवान को उस प्राणी का कश्ट दूर किये विना, चैन नहीं मिलता। आखिर असहाया कुमर बाई की भी मूख आवाज भगवान तक पहुच ही गई, और भगवान जी ने उस पर क्रिपा की, वह गर्व होती हुई और धीरे धीरे उसका गर्व साथ आठ मास का हो गया। आगे आपको जान कर प्रसंता होगी कि गुजरात काठियावाड में पुत्र वधू का सीमन्त प्रसंग बड़े धूम धाम के साथ मनाया जाता है। और दो दिन तक जाती भोज दिया जाता है जिस हिस्त्री का सिमन्त होता है उसका पिता पुत्री तथा पुत्री के सारे कुटुम्बियों को यथा शक्ति वस्त्रादि देकर संतुष्ट करता है उच्च कुलों में तो वेद रहित सिमन्त संसकार सास्त्रोक्त विधि के साथ किया जाता है कुणरबाई का भी सिमन्त महुर्त माग शुकला शप्तमी के दिन निश्चित हुआ सभी संबंधियों के पास आमंत्रन पत्रिका भेज दी गई परंतु कुणरबाई के पिता नर्सिंग राम की निर्धनता का ख्याल कर उनके पास कुम कुम पत्रिका नहीं भेजी गई जब इस बात की खबर कुणरबाई को हुई तो उसे बढ़ा गहरा दुख हुआ उसने सास के पास जाकर बड़ी नमरता के साथ पूचा सासुजी क्या जुनागर मेरी पिताजी के पास कुम कुम पत्रिका नहीं भेजी गई वह क्या करेगा जो उसे कुम कुम पत्रिका भेजी जाती हमारे इतने विशाल कुटुम्ब के लिए वह चीर कहां से जुटाएगा उसके घर तो शंख बज रहा है सास ने रुखाई के साथ उत्तर दिया सास जी आपका कहना ठीक है परन्तु माता पिता का प्रेम अपनी संतान पर कितना होता है इस बात को आप जानती ही है इस्थिति खराब होने पर भी वह अवश्य मेरी साध पूरी करने का कुछ प्रियत्न करेंगे आप उनके पास आमंत्रन पत्र अवश्य भेज दीजिए कुमर भाई ने आग्रह पुरुवक निवेदन किया मा भाभी का कहना ठीक है जरूर निमंत्रन पत्र भेजो उनकी शक्ति तो है ही साधूओं के साथ यहां आकर हम लोगों को गोपी चंदन तुलसी के हार और कौपीन देने की और हम लोगों को भी अपना सा लंगोट धारी साधू बना देने की माता जी उनको तो अवश्य बुलावा भेजना चाहिए बीच में ही कुमर भाई की ननद ताना मारते हुए यह व्यंग बाण उगली ननद के इस कटाक्ष से कुमर भाई के हिर्दे को बड़ा धक्का लगा उसकी आँखों में बर्वस आंसु भर आये एक कुलीन कुलवधु के पास रूदन के सिवा और बलही क्या होता है सास जी आप ऐसी निर्दैता न कीजिए मेरे पिता जी के पास समाचार अवश्य भेज दीजिए अगर वह कुछ नव भी लावें तो आप के पास कमी ही किस बात की है कम से कम हम पिता पुत्री की मुलाकात तो हो जावेगी मैं जब से आई हूँ तब से जूनागड एक बार भी नहीं गई आप जानती ही है और वह फूट फूट कर रोने लगी इस समय कुमर बाई का विलाप सुनकर कोई भी वजर हिर्दय द्रवित हुए बिना न रहता परन्तु फिर भी उसके सास के हिर्दय पर तनिक भी असर न हुआ उसने उस विलाप का भी उल्टा ही अर्थ निकालावा कहने लगी देखो कैसी गरीब गाय जैसी बन जाती है यहाँ पिता जी पिता जी कह रही है और वहाँ कोई पूछता भी नहीं है इसे यदि उस निगोडे में किंचित भी प्रेम होता तो किसी दिन यहाँ आ कर वेटी की खबर न ले जाता जब से आई तब से एक चिडिया भी तो जाकने नहीं आई उसे काहे का प्रेम उसे तो प्रेम है मुफ्त का माल खाने से और टोपी लंगोटी धारण करके नाचने कूदने से टोपी में है तीन गुन नहीं मुनीम नहीं सेठ बाबा बाबा सब करें और भरे खुशी से पेट फिर उसको और चाहिए भी क्या बस दिन भर शाली ग्राम पत्थर से माथा कूट कूट कर वह इसी धुन में नमालुम और क्या-क्या कह डालती किन्तु इसी वीच स्रीरंग धर महता घर में आ गय और मामला शान्त हो गया उन्होंने पत्नी की आवाज तथा बहु की रुलाई सुनकर किंचित क्रोधा वेश में पूछा क्या बात है आज बहु रोक्यों रही है तुम दोनों मा बेटी क्यों इस गरीव लड़की के और मैं कहती हूँ कि कोई जरूरत नहीं है स्रीरंग धर की पत्नी ने उत्तर दिया इसमें कौन बात है मैंने तो इसलिए पत्रिका नहीं भेजी बहु कि इससे भक्तराज के भजन वे व्यर्थ बाधा पहुँचेगी और कुछ व्याय का भार आ जाने से उन्हें कष्ट भी होगा यदि तुम्हारी ऐसी इच्छा है तो मैं आज ही ब्राम्हण के हाथ कुम्पुम पत्रिका भेज देता हूं स्रीरंग धर महता ने शुद्ध हिर्दे से आश्वासन देते हुए कहा अपने वचन के अनुसार स्रीरंग धर महता ने तुरंत एक व्राम्हण को बुलाया और आमंत्रन पत्र देकर उसे जूना गड़ भेज दिया कुमरबाई को इस बात से शंतोश हुआ और वह प्रसनता पुर्वक अपने ग्रिहकारी में लग गई आप लोग जानते हैं कि इस संसार में रहकर भगवान की भक्ति करना दोधारी तलवार के साथ खेलने के समान है ऐसे भक्तों के सामने एक और सांसारिक बाधाएं दिवाल की तरह खड़ी रहती हैं और दूसरी और शुद्ध सात्विक जीवन की सुनहली जलक उन्हें अपनी और खीचती रहती है फिर भी भक्त भगवान की क्रिपा से अपने सांसारिक और पार्मार्थिक दोनों कारियों को शास्त्रों की आग्या के अनुसार ठीक ठीक संपन्द करते हैं मध्याहन का समय हो चुका था भगवान का पूजन करके नरसिंग राम महता जी भोजन की तैयारी कर रहे थे ठीक उसी समय स्री रंगधर महता जी के भेजे हुए ब्राम्हन ने आकर उनके हाथ में कुम-कुम पत्रिका दी पत्रिका खोल कर वा बांचने लगे परम्सनेही भक्त राजनरसिंग राम जी सप्रेम भगवत स्मरन आपकी पुत्री कुमर बाई का सीमन्त महुर्त माग शुकला सप्तमी रविवार को निश्चित हुआ है अतह आपसे निवेदन है कि आप इस शुब अवसर पर अपने इस्ट मित्रों के साथ पधार कर मेरे आंगन की शोभा बढ़ाने की कृपा करें यहाँ सब तरह से कुशल है आशा है कि आप भी कुशल पुर्वक होंगे आपका सनेही संबंधी स्रीरंग धर राय महताजी ने ब्रामण का यथोचित सतकार किया और दूसरे दिन विधा कर दिया भक्तराज ने अपने मन में विचार किया आज तक के व्यवहारिक कारियों में और मेरे जीवन में भी यह अंतिम प्रसंग है अतह यथा शक्ति देकर पुत्री को संतुष्ट करना चाहिए किन्तु इसके लिए मुझे क्या मैं व्यर्थ क्यों चिन्ता करूं वही भक्त वत्सल भग्वान मेरे इस अंतिम प्रसंग को भी सिद्ध करेंगे भक्त राज ने किसी सेवक की तूटी बैल गाड़ी और बूढ़े बैलों को जोत कर जूनागर से प्रस्थान किया उनके साथ दो चार साधूं का समुदाय भी था और सामान में केवल भग्वान की प्रतिमा करताल तथा गोपी चंदनादी पूजा की सामगरी थी प्राय आठ दस दीन में भगवत किर्टन करते हुए वह उना पहुँच गए स्रीरंग धर महता के घर खूब धूम धाम के साथ उत्सव की तयारी हो रही थी भक्त राज के आने का समाचार सुनकर वह उनसे मिलने के लिए आए उन्होंने कुशल समाचार पूछ कर एक पुराने मकान में उनके ठहरने का प्रबंध कर दिया सब्य समाज तो भक्ती को एक खिलवार समस्ता है भला ऐसे व्यर्थ तमाशा करने वालों को किसी सुन्दर अस्थान में उतारने से क्या लाब परंतु हमारे भक्त राज के लिए तो पर्ण कुटी और राजभवन एक समान थे उन्होंने भगवान की प्रतिमा को एक किनारे अस्थापित कर दिया और अश्नानादि करके नियमानुसार स्रीकिष्न किर्तन में प्रविर्त हो गए पिता के आने की खवर सुनकर कुणरवाई को बड़ी प्रसनता हुई वह उनसे मिलने के लिए उस अस्थान पर पहुँच गई परंतु वहां का धंग देखकर उसे बड़ी निराशा हुई और उसकी आखों से अश्रुधारा बहने लगी बेटी क्यों रो रही है भजन पूरा करके भक्त राज ने पूछा पिताजी सारी नागर जात मेरा मजाक उड़ा रहे यदि आप इस साधु मंडली को साथ नौला कर अपने कुछ भाई बंधुओं को साथ ले आते तो इन लोगों को बुरा नमालुम होता कुमरवाई ने उत्तर दिया बेटी तुम उन लोगों की बातों पर ध्यान क्यों देती हो तुम नहीं जानती कि गंगा पाप का शशिताप का और कलपतरु दरिद्रता का नाश करता है परंतु महाजन संत लोग पाप, ताप और दरिद्रता तीनों का नाश करते हैं फिर इनसे बढ़कर अपने आत्मिय और संबंधी कौन है सांसारिक भाई बंध तो बस स्वार्थ पर निर्भर करते हैं अगर स्वार्थ सिध्ध न हो तो माता, पिता, भाई, बहन, सगे संबंधी जितने हैं, सभी बिराने हो जाते हैं अतेओ, मैं ऐसी कल्याण कारिणी साधु मंधली को छोड़ कर स्वार्थी संबंधियों का संग जान बूझ कर कैसे करूं नर्सिंग राम ने बिटिया को समझाया अच्छा, पिता जी, संग की बात जाने दीजिए बतलाईे, मेरी सास, ननद और अन्य कुटुम्बियों के लिए आप चीर की स्परकार के लाएं हैं कुमर बाई ने उत्सुकता पुरुवक पिता से पूचा पुत्री, तुम तो जानती ही हो कि तुम्हारा यह कंगाल पिता कुछ भी करने की शक्ति नहीं रखता जो कुछ भी करना होगा वही दीन दयालू करेंगे भक्त राज ने निश्चिंतता पुरुवक उत्तर दिया पिता जी, कल ही तो सिमंत का मुहुर्त है और आप साथ में कुछ भी लाए नहीं फिर भगवान किस प्रकार पहुचा जाएंगे वह कहां रहते हैं यह भी तो निश्चित नहीं है अधीर होकर कुछ भाई ने पूछा बेटा, तुम यह क्या कह रही हो तुम इतना घबरा क्यों रही हो तुमने तो उन प्रव की दीन दयालुता प्रत्यक्ष देखी है तुम्हारे भाई शामलदास के विवाहकारे में उन्होंने कितना प्रिश्रम किया था तुम्हारी बिदाई स्वयम भगवान ने ही तो की थी फिर तुम्हारे हिदे में ऐसी शंका क्योंत पन्न होई उनका निमास तो जड़ चेतन आकाश पाताल और पृत्वी में सरवत्र है अता तुम निशिंत होकर अपने घर जाओ भगवान सब कुछ अच्छा ही करेंगे भक्त राज ने कुमरबाई का समाधान करते हुए कहा कुमरबाई कुछ आश्वस्त होकर अपने घर वापस चली गई और ग्रिहकारिय में प्रविर्थ हो गई इधर नर्सिंग मेहता भगवान को नैवेद्य प्रदान करके साधु मंडली के साथ स्री रंग धर मेहता जी के घर पर आये वहाँ जाति भर के लोग एकत्र हुए थे और भोजन की तैयारी हो रही थी लोग असनान करके भोजन के लिए बैठ रहे थे नर्सिंग राम जी भी असनान करने बैठे परंतु जल इतना अधिक गरम था कि उसे अशपर्ष करना भी कठिन था उन्हें क्या पता कि परिक्षा के लिए जान बूज कर इतना गरम जल दिया गया है उन्होंने सरलता पुरवक थोड़ा सा ठंधा जल मांगा इस पर कुमर बाई की सास ने परिहास करते हुए कहा आप तो भगवान के प्यारे भक्त हैं आकाश्य विरिष्टी कराकर भगवान से ठंधा जल ले लिजी वहाँ पर जितने नागर उपस्थी थे सबने व्यंग में एक स्वर से कहा हाँ हाँ ठीक तो है भक्त राज जी के लिए यह कौन सी बड़ी बात है चव मुख से लोगों की व्यंगात्मक प्रश्ण द्रिष्टी स्वयम पर पढ़ते देखकर भक्त राज बड़े ही पेशो पेश में पढ़ गए सोचा सब लोग भोजन के लिए तयार बैठे हैं जब तक विरिष्टी नहीं होगी तब तक सब लोग बिना भोजन के ही रहेंगे और इधर ये लोग जल भी नहीं देना चाहते खेर भगवान की जैसी इच्छा हो इतना कहकर उन्होंने अपनी करताल मंगाई और मलहार राग में भगवान का किर्तन शुरू कर दिया किर्तन का भाव इस प्रकार था भगवन क्या आपने सुधनवा की तेल की कड़ाई को अपनी कृपा सुधा के द्वारा शीतल नहीं कर दिया था यह भी तो उसी प्रकार का कार्य है प्रभू आपने अनेक बार मुझे सहायता दी है क्या इस धर्म संकट से मुझे पार उतारने में आप असमर्थ बन जाएंगे हे मेरे श्यामघन तुरंत जल बरसाने की कृपा करें और इन मजाक करने वालों का मुह बंद कर दे भजन समाप्त होते होते माघ मास का निर्मल आकाश घनगोर काली घटाओं से च्छा गया देखते देखते सामन भादों की तरह मुसलाधार जल बरसने लगा बने ठने सब लोग भीग गए भगवान की क्रिपा से भक्त राज का उश्णोदत शीतल हो गया वर्षा बंद होई तवस्नान करके वह भी सब लोगों के साथ भोजन करने के लिए आसन पर बैठ गए सब लोग उनकी भक्ती देखकर आश्यरे में डूब गए फिर भी सबको भगवान पर विश्वास नहीं हुआ उन्होंने समझा इसमें नर्सिंग राम की कोई जादू गरी होगी दूसरे दिन प्रातह काल से ही सीमंत संसकार आरंब हो गया स्रीरंग धर्मिहता का आंगन विद्वान ब्रामण सगे संबंधी कुल परिवार युवा ब्रिद बालक इस्त्री पुरश इत्यादि से खचा खच भरा हुआ था नाना प्रकार के बाजे बज रहे थे और मंगल गीत गाय जा रहे थे धीरे धीरे वैदिक विद्ध के अनुसार सांगो पांग सीमंत संसकार संपन्न हुआ अब संबंधियों को चीर प्रदान करने का समय उपस्थित हुआ कुमरबाई ने आँख उठा कर एक बार अपने पिता जी की योड देखा मानो संकेत द्वारा चीर प्रदान करने की बात उसने अस्मरण कराई भक्तराज ने औसर उपस्थित देख अपनी करताल उठाई और किर्तन करते हुए भगवान को पुकारना आरंब किया उन्होंने जो भजन गाया उसका तात्य पर ये इस प्रकार था ही भक्तवत्सल परमात्मन मैं आपका हूँ आप मेरे हैं फिर आप क्या इस अंतिम व्योहारिक कारे में मुझे सहायता नहीं देंगी प्रभो आपने जो यह वचन दिया है कि सहकृत देव प्रपन्नाय तवास्मिति चोयाचते अभयम सर्व भूत अभ्यो ददाम में तद वृतम मम अर्थात जो एक बार भी मेरे शरण होकर मैं तुम्हारा हूँ कहकर याचना करता है उसको मैं सब भूतों से अभय कर देता हूँ यह मेरा वृत है इस प्रकार भजन करते करते भक्त राज तनमय हो गए उधर उपस्थे तिस्त्रियों में भक्त राज के इस कारे के विशय में चर्चा होने लगी एक इस्त्री ने कहा देखो इस वैरागिये को क्या यही चीर देने का ढंग है इस प्रकार गाने नाचने से भला भगवान आकर चीर दे जाएंगे तुम्हें इतना भी मालूम नहीं अरे पास में रखा हुआ शंक और गोपी चंदन तो हमें मिल ही जाएगा दूसरी ने हसते हुए कहा यह सुनकर सभी स्त्रियां हस्पणी कुमर बाई लज्जा और अपमान के मारे शिकुड गई सोचने लगी धरती फटे और मैं उसमें समा जाऊंँ अपने पिता के संदर्व में इतने अपमान भरे शब्द सुनकर कौन सी पुत्री ऐसा सोचने पर विवस न हो जाएगी सकती थी एक धर्म परायणा अनभवी व्रिद्धा इस्त्री ने सब को मना करते हुए कहा भगवान के ऐसे एकांतिक भक्त की हसी नहीं उड़ानी चाहिए मालूम नहीं वे क्या लीला करड़ा लें भगवान की सच्ची भक्त के बल पर क्या नहीं हो सकता क्या तुम लोगों ने द्रवपदी के चीर बढ़ने की बात नहीं सुनी है जगत में समालोचकों की कोई कमी नहीं प्रतेक मनुष्य चाहे उसे कुछ जानकारी हो अथवा नो हो अपनी बुद्ध के अनुसार दूसरों की समालोचना करता ही रहता है समालोचना की इतनी प्रवल बाढ़ चला करती है कि यदि साधक और स्थिर्चित तवाला हो तो उसे पत्वरस्ट होते भी देर नहीं लगती भक्त राजनर सिंग राम तो ऐसी सांसारिक बाधाओं से एक कदम परे थे उन्हें इतनी कहां फुरसत थी कि वह दूसरों की समालोचना सुनते वह तो तनमय होकर बस भगवान का आहवान कर रहते आखिर उनकी एक मुखी दीन पुकार साथ लोकों को भेद कर दीव्य भगवत धाम में पहुच ही गई और भक्त वत्सल भगवान ततकाल भक्त का कारी करने के लिए तीवर गती से चल पड़े भक्त राज का किर्तन समाप्त होते ही मंगल गीत गाती हुई अनेकों दीव्य वस्त्राभूशनों से सुसजित दीव्य तेजो मई सुन्दरियों के साथ एक भव्य रूप सेठ के रूप में स्वयम भगवान ने संसकार मंडप में प्रवेश किया इस रहस्य को दूसरा कोई नहीं जान सका जानता भी कैसे इन चर्म चच्चुओं के द्वारा योग माया समावृत भगवान के दीव्य विग्रह के दीव्य दर्शन दूसरों को कैसे हो सकते थे भक्त राज भगवान को पहचान कर उनके चरणों पर लोट गए सेठ रूप धारी भगवान ने अपना परिचे देते हुए स्री रंगधर महता से कहा स्री रंगधर जी नर्शिंग जी मेरे अभिन सका है मैं द्वारिका में रहकर इनके साजे में व्यापार करता हूँ मेरी सारी संपत्ति इनहीं की क्रिपा का फल है इतना कहकर सीठ जी ने अपने ही हाथों समस्त संबंधियों को अमुल्य वस्त्रा भूशन प्रदान किये जाती प्रथा से बहुत अधिक धेर के धेर चीर प्रदान करके उन्होंने सब को संतुष्ट कर दिया सभी उपस्थित लोगों ने विश्मय के साथ इस लीला को देखा और सब ने भक्त राज की भूरी भूरी प्रशन शाके भक्त राज ने गदगद कंठ से भगवान का हर्दिक स्वागत किया स्री रंग धर के आगरह करने पर भगवान ने उस दिन उनका आतित स्विकार किया और दूसरे दिन वहां से विदा होकर अंतर हित हो गए साधु मंडली के साथ भक्त राज भी जूना गढ़ लोट आए इस परकार स्री भगवान ने अपने भक्त की एक बार फिर से लाज रख ली प्यारे भक्तों जैसा कि आप सब जानते हैं मनुष्य के जीवन में कोई एक बात भी विचित्र हो जाती है तो उसकी ख्याती सरवत्र फैल जाती है फिर जिसका सारा जीवन ही रहस्य में हो अपुर्व हो वह भला कब तक संसार की आँखों से अपने को छीपा सकता है भक्त स्रेष्ट नर्सिंग राम जब से बड़े भाई से अलग हुए थे तभी से उनका जीवन दुनिया की दृष्ट में रहस्य में हो गया था रोजगार कुछ भी नहीं दिन रात भजन किर्टन में लगे रहते थे वेश गरीबों सा था परन्तु अवसर आने पर उनका खर्च देखते ही बनता था बड़े बड़े स्रीमंतों के यहां भी संभवत उस धंग से कारे नहीं होता था सब लोग इस बात पर हैरान थे कि आखिर यह मामला क्या है जब पुत्री का सिमंत संपन करा के नर्सिंग जी लोटे तब उनका यश और भी अधिक बढ़ गया सर्वत्र उनहीं की चर्चा होने लगी किन्तु इस शुयश को उनकी जाति के इरिश्यालू लोग कैसे सह सकते थे नर्सिंग राम जी की बड़ाई सुनकर उन्हें मानों जूडी चड़ आई हो और वे इस रोग की जड़ ही काटने की चिन्ता में लग गये उच्च मनुष्य की बराबरी न कर सकने पर दुष्ट मनुष्य रिश्या वश्य उसे किसी भी भांती नीचे गिरा कर भी अपनी बड़ाई बचाने की व्यर्थ चेश्टा किया करते हैं परन्तु ऐसे लोगों के कारण सत्पुर्षों की कभी तनिक भी हानी नहीं होती वर्म उनकी प्रतिष्ठा और भी बढ़ जाती है और ऐसा प्रियत्न करने वालों को ही उल्टे मुह की खानी पढ़ती है फिर भी दुर्जन अपनी मूढ तावश बाज नहीं आते नागर जाती के कुछ लोगों ने एक शड़यंत्र रचा जिसमें सारंग धर और नर्सिंग राम के बड़े भाई वन्शी धर भी सामिल थे उन लोगों ने शहर की सबसे मशहूर और सुन्दरी वेश्या चंचला को रूपयों का लालच दे कर भक्तराज के पास उन्हें अपने मोह पाश में फंसाने के लिए भेजा संध्याकाल की पूजा आरती त्यादि समाप्त करके साधुमंडली के वीच में उपस्थित होकर भक्तराज हरी किर्तन करने की तयारी कर रहे थे धूप पुस्प की सुवास और भगवान के सानिध्ध के कारण ही वहां का वाता वरण वड़ा ही पवित्र और आनंद में हो रहा था ठीक इसी समय श्वेत वस्त्र धारण किये गोपी चंदन का तिलक किये और गले में तुलसी की माला पहने चंचला ने भक्तराज के घर में प्रवेश किया उस समय वह एक भक्ति मत्ति साधिवी की तरह शोभादी रही थी उपस्थित संतों को जय स्री किष्ण करके वह एक ओर बैठ गई और बड़े भाव के साथ सब के संग मिलकर हरी किर्टन करने लगी सभी साधू यहां तक की स्वयम भक्तराज भी मंत्र मुग्द की तरह उसकी तनमैता देखने लगे भजन समाप्त होने पर भक्तराज ने चंचला से प्रश्ट किया आपका शुभ निवास कहां है? मेरा निवास प्रभास छेत्र में है मैं द्वारिका जी जा रही हूँ आपका नाम सुनकर एक कार के लिए मैं आपके पास आई हूँ चंचला ने अपना मिथ्या परिचे दिया ऐसा कौन सा कार है जिसके लिए आपको मेरे पास आने की जरुवत पड़ी? भक्तराज ने विश्मय के साथ प्रश्ट किया मैं एक दान लेने की इच्छा से यहां आई हूँ चंचला ने उत्तर दिया साध्वी यदि तुम्हें किसी तरह का दान लेने की इच्छा है तो तुम किसी स्रीमंत के घर पर जाओ मेरे पास तो इस करताल के सिवा और इस मृदंग के अलावा वो गोपी चंदन के अत्रिक्त और कोई भी वस्तु नहीं है भक्तराज ने सरलता पुरुवक कहा भक्तराज जो वस्तु मैं आपसे लेना चाहती हूँ उसे मैं और किसी से लेना नहीं चाहती यदि आप मेरे उपर कृपा करें तो मैं कृत कृत्य हो जाऊंगी चंचला ने वीनय दिखाते हुए का अच्छा बोलो तुम्हें किस वस्तु की चाह है यदि भग्वान की इच्छा होई तो अवस्य मिल जाएगी भक्तराज ने उदासीनता पुर्वक कहा आपकी आज्या हो गई है बस इस समय इतना ही पर्याप्त है पीछे समय आने पर मैं आपसे मांग लूँगी चंचला ने कहा विकारी मनुष्यों की दृष्टी में सभी मनुष्य अपने जैसे विकारी ही दिखाई देते हैं वे शुद्ध मनुष्यों को भी विकारी ही मान बैठते हैं शुद्ध मनुष्य के ज्यान युप्त शब्द भी उनको विकार के सूचक मालुम होते हैं और वे उनका उल्टा अर्थ लगा कर अपना अभिष्ट सिद्ध करने का प्रियत्न करते हैं। चंचला ने भी भक्त राज के शब्दों का उल्टा ही अर्थ लगाया। उसने समझा भक्त राज ने मेरे रूप पर मोहित होकर मेरी याचना सीकार कर ली है। भजन समाप्त होने पर सब लोग अपने अपने आशन पर जाकर सो गए। चंचला को भी भक्त राज ने एक उप्युप्त स्थान सोने के लिए प्रदान कर दिया। अंत में वह भी मंदिर के दरवाजे पर अपना आशन लगा कर सो गए। धीरे धीरे सब लोग गहरी निद्रा में डूब गए परन्तु चंचला पर निद्रा देवी ने कृपा नहीं की। वह तो अपने श्वार्थ साधन की चिन्ता में उप्युप्त समय की प्रतिक्षा कर रही थी। आधी रात बीत जाने पर जब चंचला को विश्वास हो गया कि अब कोई जगा नहीं होगा तब उसने अपने साधे कपड़े उतार कर सुन्दर सुन्दर वस्त्रा भूशन धार्ण किये। उस समय उसकी मुखा क्रिती, शरीर की गठन और स्रिंगार देखने से वह कोई देवांगना सी प्रतीत हो रही थी। वह अपने आसन से उठी और मंद गति से भक्तराज के आसन के पास पहुँच गई। उसके चरणों की नुपुर धोन सुनकर भक्तराज जग गए। कौन है इस समय। भक्तराज ने प्रश्न किया। मैं वही हूँ जो आपके साथ भजन कर रही थी। चंचला ने उत्तर दिया। फिर इस समय तुम यहां क्यों आई। भक्तराज ने पुनह प्रश्न किया। नर्सिंग राम जी। मैं आज आपके पास रितुदान लेने आई हूँ। जिसके लिए आपसे शाम को मैंने प्रार्थना की थी। मैं अन्य किसी वस्तु की इच्छा नहीं करती। चंचला ने अभी इतना ही कहा था कि उसकी निरलज्जता को देख कर नर्सिंग राम अवाक हो गए। उनके मुह से केवल हरी हरी शब्द निकल पड़े। चंचला ने पुनह अधीर होकर कहा भक्त राज आप अब मुझे अधिक न सताईए। शिग्र मेरी मनह कामना पूर्ण करके मुझे संतुष्ट कीजिए। साध्वी तुम यह क्या कह रही हो ? क्या मेरे पास तुम यही दान लेने के लिए आई हो ? साध्व का स्वांग धारण कर ऐसा नीच विचार मन में भी रखने से मनुष्य पाप का भागी बनता है और अंत में अधह पतन के गहरी गर्त में गिरता है। भक्त शिरोमण के प्रवचनों को सुनकर एक वेश्या के जीवन के परिवर्तन की यात्रा प्रारंभ हो जाती है। भक्त शिरोमणी ने उसे किस भाती इस जीवन के गूढ रहश्य को समझाया, इसके महत्यों को किस तरह बताया, आप लोग भी उसका अनुशरण करें। नर्शिंग महताजी ने चंचला से बड़े ही शनेहिल शबदों में कहा, मनुष्य जीवन पाप करने के लिए नहीं, अक्षय पूने का उपारजन करने के लिए है, व्यविचार के लिए नहीं, सैयम के लिए है, वासना के तृत के लिए नहीं, अपीतु, शुद्ध प्रेम प्राप्त करने के लिए है चरित्र का सर्वनाश करने के लिए नहीं सचरित्रता का संग्रह करने के लिए है अविद्या की उपासना करना मनुष्य जीवन का लक्ष नहीं है बलकि अविद्या का नाशकर सविद्या का सेवन करना ही इसका मुख्य उदेश्य है कहा गया पुर्व पारजित पूणिय के प्रभाव से यह दुरलव मनुष्य दें तथा वेद ज्ञान संपन पुर्षत्व प्राप्त होने पर भी जो मूड बुद्धि व्यक्ति मोक्ष की प्राप्त के लिए प्रयत्न नहीं करता वह आत्म घाती मनुष्य असत संसार को ग्रहन करके स त्वयम अपना नाश करता है साध्वी विशयों की त्रिष्णा संसार के अन्य पदार्थों की त्रिष्णा तथा मान किर्ति आद की त्रिष्णा मनुष्य को बलात नरक की ओर ले जाती है फिर यदि एक बार इन त्रिष्णाओं की पुर्ति भी कर दी जाए तो मनुष्य को उनसे साश्वत सुख कदापी नहीं मिल सकता बलकि इन त्रिश्णाओं को प्रत्साहन देने से ये और भी बढ़ती हैं उम्र बीत जाती है शरीर बुढ़ा हो जाता है परंत त्रिश्णा नहीं बुढ़ी होती यह कामना की आग विशय रूपी इंधन से बुझती नहीं है ज्यादा धधकती है और मनुष्य की समस्त सुख शांती को भस्म करके फिर से जन्म मरण के भयानक चक्कर में डाल देती है अत्यो इस त्रिश्णा का नाश करना ही मोक्ष का प्रधान साधन है भोगों की प्राप्ति से त्रिश्णा का शमन नहीं होता क्योंकि न जातु काम कामना नामूप भोगेन साम्यति हविशा क्रिश्ण वर्त मेव भूय एवा भिवर्धते अर्थात गृत की आहुति से अगनी विशेश प्रज्वलित होती है इसी प्रकार इच्छाओं की त्रिप्ति करने से विभयंकर रूप धारन करके मनुष्य का सत्यानाश करने में सह आयता करती है संसार भी एक प्रकार का महा रोग है इसको दूर करने के लिए भगवान नाम स्वरूप दिव्य औशधी बड़ा ही उपकार करने वाली है परंतुस औशधी सेवन के साथ साथ विश्यादी रूप कूपत्य का सेवन करते रहने से नए नए रोग के अंकुर उ आद्धे हो जाता है इतना ही नहीं विश्याशक्ति के बढ़ जाने से भगवान नाम छूट जाता है और यह महारुग सन्निपात का भीशन स्वरूप धारन कर लेता है यह जीव अनेक जनमों से संसार के इंद्रीय जनित विश्यशुक का अनुभव करता आ रहा है परंतु फिर भी उसको तनिक भी संतोष का अनुभव नहीं हुआ है अतह शास्त्रकारों ने तथा अनुभवी महात्माओं ने यह निश्चय किया है कि यह संसार अनित्य और सुखही नहीं है भगवान ने कहा है अनित्यम सुखम लोक मिमं प्राप्य भजस्व माम इस अनित्य और स सुखहीन संसार को पाकर मुझे को भजो। अतेव। केवल आत्म चिंतन और भजन का दिव्य आनंद ही सच्चा सुख है। विशयों का आनंद तो मुर्खता से प्रतीत होते हैं। भक्त राज ने उसे समझाया। भक्त राज नर्शिंग महताजी के इस विश्तरित विवेचन ने चंचला के हृदय को एक दम से पलट दिया। उसके जन्म जन्मांतर के कूसं सकारों पर मानों जादू का सा असर हो गया। और वे उसके हृदय पटल पर से अपने आप खिसकने लगी। विशेगंध से अपवित्र बना हुआ उसका तमों मैं स्वरूप सत्संग कारी पुर्णिमा के संसर्ग से निर्मल चंद्रमा की भाति विक्सित होने लगा। उसके सवंदर्य में सात्विक शान्ति का सम्मिश्रण हो गया। शमा कीजिये भक्तराज, आज आपने मुझे प्रगाड अंधकार में से निकाल कर परम प्रकाश में पहुचा दिया। आज से आप ही मेरे सच्चे सदगुर हैं। आपके सदुपदेश ने मेरे विकारों को निर्मूल कर दिया। परन्तु मैंने आज तक पाप कमाने में कोई कसर नहीं रखी है। मेरे दुह संग से अनेक शुशील इवकपत वरष्ट होकर नस्ट वरष्ट हो चुके हैं। आज अपने कुकृत्यों का स्मरण कर मेरा कलेजा काँप उठता है। उन्हें देखते हुए तो ऐसा मालूम होता है कि मुझे रवरव नरक में भी अस्थान मिलना बहुत ही कठिन है। आप मेरे कल्यान मार्ग के निर्देशक बनकर मुझे उचित शिक्षा दीजिए। गद गद कंट से यों कहती हुई चंचला भक्त राज के चरणों में गिर पड़ी। पुत्री अनेक प्रकार के पाप करने पर भी यदि मनुष्य सच्चे हिर्दे से पश्चा ताप करे तो वह उन पापों से मुक्त हो जाता है। फिर भगवान का अनन्य चिंतन तो पतित मनुष्यों को भी पावन बनाने के लिए प्रसिद्ध ही है। तुम अपने घर पर जाकर भगवान का अनन्य मन से प्रेम पुर्वक अस्मर्ण करो। तुम्हारे लिए यही सच्ची शिक्षा है। मैं गुरू बनना नहीं चाहता क्योंकि मुझ में ऐसी योग्यता ही नहीं है। भग्त राज ने विनम्रता पुर्वक चंचला से कहा। चंचला भग्त राज की आग्या शिरोधारी कर अपने घर चली गई। उसने उसी दिन से अपनी वेश्या वृत्ति छोड़ दी और बहुत सादगी के साथ रहकर भगवत भजन तथा साद सेवा में जीवन बिटानी लगी। आठ दस दिन बाद सारंग धर चंचला की घर गया, वहां का नया रंग धंग देखकर वह दंग रह गया। चंचला उस समय साधुमंडली में वैट कर भजन कर रही थी, उसके चहरे पर एक अलवकिक तेज खेल रहा था। क्यों चंचले, उस विशय में क्या हुआ सारंग धर ने पूछा। सारंग धर जी, आप निरपराद भक्त राज को व्यर्थ ही दोश लगा कर, महान पाप के भागी बनना चाहते हैं। परंतु याद रखिये, दूसरे के लिए जमीन में गड़ा खोदने वाला, मनुष्य खोद ही उसमें गिर पड़ता है। आप लोगों का द्वेश उनके उपर कोई प्रभाव नहीं डाल सकता, मुझे तो घ्रणा होती है, कि आप लोग जाती के अगर गणे करणधार होते हुए भी, दूसरे मनुष्य का उतकर्स नहीं सा सकते, मैं इससे अधिक आपसे बातें करना नहीं चाहती, आप जाने और आप का काम जाने, इतना कहकर चंचला पुन भगवत भजन में लीन हो गई, पर मातमा की कला अकल है, चंचला के यहां से तिरस्कृत होकर जब सारंग धर वापस लवटा, तो मार्ग में एक भयंकर सर्प ने उसे डस लिया, पल भर में सर्प का विश उसके रोम रोम में फै पड़ा, देखते ही देखते वहां बहुत से लोग एकत्रित हो गए, नाना प्रकार के उपचार किये गए, परंत विश नहीं उतरा, लोग उसके जीवन से निराश हो गए और उसके परिवार के लोग रोने लगे, अन्त में एक नागर ने कहा भाईयों, एक उपाय है, उस उसे भी करके देख लेना चाहिए, आज कल नर सिंग राम जादुगर बना हुआ है, कदाचित उसके हाथ से सारंग धर जी का सर्प विश उतर जाए, सब लोग सहमत हो गए, और सारंग धर को भक्तराज के मंदिर में उठा लाए, जब भक्तराज से सारा हाल कहा गया, तो उ उन्हों ने कहा भाईयों, मैं कोई तंत्र मंत्र चो जानता नहीं, हाँ भग्वान की क्रिपा से उनके चर्णोदक से कदाचित मृत्यू का भय दूर हो जाए, इतना कहकर भक्तराज ने भग्वान का अस्मरन किया, और भग्वान का चर्णा मृत लेकर सारंग धर के मुह प अतर गया, और वह सचेत होकर उठ बैठा, परन्त वह सामने नर्सिंग राम को देखते ही, भीतर ही भीतर क्रोध से जल उठा, वह वहाँ से उठकर चुप चाप घर चला गया, इस प्रकार भक्त राज ने दुएश का बदला प्रेम से देकर, अपने विश्व प्रेम का आप सभी ने भक्त शिरोमण की कथाओं में यह देखा कि उनके साथ कितनी अलोकिक घटनाएं घटती हैं, परन्त फिर भी भक्त राज नर्सिंग महता जी अपने आध्यात्मीक मार्ग से तनिक भी विचलित नहीं होते हैं, अब आगे उनकी कथाओं में कुछ और भी रोच प्रसंग सुनियें, वो कहते हैं न, सर्प को दूध पिलाने से उसका विश्य और बढ़ता है, यद्यपि भक्त राज नर्सिंग राम जी ने सुभाविक दया से ही सारंग धर को जीवन दान प्रदान किया था, परन्त उस पर उसका उल्टा ही प्रभाव पड़ा, उसने सम आजा, नर्सिंग राम जादूगर है, और यह सब उसी का किया धरा है, अतेव भक्त राज के प्रति उसके मन में द्विशागनी और भी अधिक भबक उठी, जीस समय का यह प्रसंग चल रहा है, उस समय जूनागड के राज्यासन पर राव मांडलिक नामक शत्री राजा व भक्त राज का मान भंग करने में समर्थ न हुआ, तो उसने राजा से ही उनकी निंदा करना प्रारंब कर दिया, परन्तु राजा उसकी बात पर विशेश ध्यान नहीं देता था, किन्तु सारंग धर अपनी धून का बड़ा पक्का था, भक्त राज को प्राण दंड या का शिकायत सुनाता ही रहता, अंत में एक दिन राजा से उसने यह भी कह दिया, कि रात्री में भजन के बहाने नर सिंग राम अनाचार का प्रचार कर रहा है, ऐसे ढोंगी को दंड देना अत्यंत आवश्यक है, कहावत है कि बड़े लोगों को कान होते हैं, नित्र नहीं होते नित्य प्रति दिन शिकायत सुनने के कारण एक दिन राजा ने भक्त राज को राज सभा में बुलाने की आग्या दे दी, और दूसरे दिन उनका न्याय करने का निश्चे किया गया, उसी दिन भक्त राज जब भगवान की सेवा पूजा समाप्त करके भगवान नाम का पूछा, ब्राम्हन ने उत्तर दिया, भक्त राज, ब्रिध्धावस्था के कारण मैं द्रव्य कमाने में अशक्त हो गया हूँ, और इस कारण मेरी कन्या के विवाह योग्या हो जाने पर भी, मैं कन्यादान करने में असमर्थ हो रहा हूँ, यदि आप मुझे साठ रुप नहीं है, परन्त थोड़ी देर आप यहां बैठिये, चेश्चा करता हूँ, यदि इश्वर की कृपा होई तो आपका कारी हो जाएगा, नर्चिंग राम ब्राम्हन को घर में बैठा कर स्वयम बाजार में गए, और उन्होंने अपनी जान पहचान के कई लोगों से 60 रुपया देने के लिए राजी नहीं हुआ, लोगों को भैथा कि यह फिर रुपया कैसे लोटा सकते हैं, अंत में नर्चिंग राम धरनी धर नामक एक नागर के घर पर आये, धरनी धर एक भक्त आदमी था और नर्चिंग राम पर उसकी कुछ श्रद्धा भी थी, परन्त था तो वह बड़ा अस्पष्ट वादी, जब नर्चिंग राम ने अपना सारा हाल उसे सुनाया तो उसने अहारे वेवारे चो अस्पष्ट वक्ता सुखी भवेत इस न्याय के अनुसार, अस्पष्ट ही कहा, नर्चिंग राम जी, वैसे तो मुझे आपको रुपया देने में कोई आपत्ति नहीं है परंत रुपए पैसे का मामला जरा टेड़ा होता है केवल जबान पर विश्वास रखने की अपेक्षा कोई वस्तु गिर्वी रख लेना उत्तम है यदि आप कोई चीज ले आवें तो मैं अभी 60 रुपए दे सकता हूँ भक्त राज ने विचार किया मेरे पास कोई वस्तु गिर्वी रखने योग्य तो है ही नहीं तो क्या अब ब्रामण का कार नहीं होगा एक शण सोचने पर एक उपाय उन्हें सुझा उन्होंने सोचा कि मेरे पास सबसे प्रिय वस्तु केदार राग है भगवान का आवाहन मैं इसी राग के द्वारा किया करता हूँ इस राग के विना मेरा कार एक शण भी नहीं चल सकता अतेव यह राग मेरे लिए बहु मुल्ले भी है यदि इसे धरनी धर अपने पास रख लें तो ब्रामण के लिए मैं इसे भी गिर्वी रख सकता हूँ नर सिंग राम ने यह हो तो मैं केदार राग आपके पास रख सकता हूँ जब तक आपके रुपए चुका न दूँगा तब तक चाहें प्राण भी चले जाएं मैं केदार राग नहीं गाऊंगा धरनी धर को मालूम था कि केदार राग भक्त राज के लिए कितनी आवश्यक है अतेवह तयार हो और भक्त राज ने उसे इस आशय का प्रतिग्या पत्र लिख कर दे दिया कि मैं नर्शिंग राम महता भगवान को शाक्षी मान कर कहता हूँ कि जब तक मैं धरनी धर जी को 60 रुपए चुकान दूँगा तब तक केदार राग नहीं गाऊंगा इस प्रतिग्या पत्र को ल रुपए लेकर आये और उन्होंने ब्रामण को सब रुपए समर्पित कर दी ब्रामण भक्त राज को हारदिक आशिरवाद दे कर विदा हुआ भक्त राज इस कसवटी पर भी खरे उतरे इतने मृदुल इतने निष्ठावान इतने मर्मश परसी थे अपने भक्त राज नर भक्त राज उपस्थित हुए सारंग धर वंशी धर अनंत राय इत्यादी अपने ही कुटुमबी जन नर सिंग राम का अपमान करने के लिए इस तरह उतारू होकर दरबार में बैठे थे जिस तरह काठ को काटने के लिए काठ का ही टुकडा कुलहाडी का बेंट बना हुआ भक्त राज को ग्यान हीन ठहराने के लिए सारंग धर अपने साथ शहर के दो चार सन्यासियों को रूपेयों का लालच दे कर लिवा आया था जब सब लोग आकर यथा स्थान बैठ गए तब राजा ने सारंग धर की मंडली की ओर देखते हुए कहा कहिए आप लोगों का क्या कहना है राजन यह नरसिंग राम इस शहर में रहकर अनेक प्रकार के ढोंग रच कर जनता को भ्रहम में डाल रहा है भक्ति का जुठा बहाना बनाकर अनेक प्रकार के अनाचारों का पोशन कर रहा है और स्वयम अज्ञानी होने पर भी अन्य मनुश्यों को ज्ञान देने का निंदित एवं धर्म शास्त्र विरुद्ध कारे कर रहा है अतह राजा का धर्म है कि ऐसे अधर्म की विरुद्ध करने वाले मनुश्यों को उचित दंड देकर अधर्म से देश की रक्षा करे सारंग धर ने अपनी शिकायत दर्ज की सारंग धर जी मैं बहुत दिनों से भक्त राज की किर्ति सुन रहा हूँ वो भग्मान क्रिष्ण के प्यारे भक्त हैं जन्मों से लेकर आज तक उनके उपर किसी प्रकार का कलंक आया हो ऐसा मैंने कदापी नहीं सुना है फिर आज वृद्धावस्था में उनके अंदर कोई कूप्र विर्ति पैदा हो जैसा कि आप कहते हैं असंभव है ऐसे वितराग महात्मा भगवत भक्त के द्वारा संसार को सच्चे मार्ग पर ला देते हैं उनका आचरन ही धर्म शास्त्र बन जाता है आखिर आपका धर्म शास्त्र क्या है ऐसे ही महानुभाओं का अनुभव उपदेश और जीवन प्रडाली ही तो है अतह इनका आचरन कभी धर्म शास्त्र विरुद्ध नहीं हो सकता अब रही उनके अनाचार की बात सो इस विशय में जब तक कोई विश्वस्नी य गवाही नहीं मिल जाती तब तक उनको दुराचारी कहना पाप है राजा ने सारंग धर के मुह पर जैसे तमाचा के रूप में अपना उत्तर दे मारा ततपश्चात साहस करके अनंत राय ने बोलना शुरू किया राजन आपने जो कुछ व्याख्या सुनाई वह अनन्य भक्तों के लिए बिलकुल यथार्थ है यह नर्सिंग राम तो मेरा भांजा ही है परन्तु यह कहते हुए मुझे तनिक भी संकोच नहीं होता कि हवास्तों में भजन के बहाने अनाचार ही बढ़ाता है इस विशय में मेरा एक परत्यक्ष अनुभव है सो मैं निवेदन करता हूँ मेरी इस्त्री भी नित्य इसके भजन में शम्लित होती है वह नित्य आधी रात को भजन के बीच में इसे जल पिलाया करती है इस बात को सारंग धरजी ने मुझसे कई बार कहा परन्तु मैं इसे नहीं मानता था एक दिन जब मैंने श्वयम उसे पानी पिलाते देखा तो दूसरे दिन उसे भजन में जाने से मना कर दिया परन्तु उसने मेरी बात नहीं मानी और उस दिन भी चली गई हिर रंज होकर दूसरे दिन मैंने उसे बांध कर कमरे में बंद कर दिया और ताला लगा कर चाभी अपने पास रख लिया मैंने सुना था कि भजन के बीच में यह दूसरे के हाथ का जल नहीं पीता इसलिए कौतुहल वश मैं उस रात इसके घर यह देखने गया कि आज इसकी टेक कैसे रहती है परंतु भजन के बीच में विश्राम के समय मैंने अपनी आखों से देखा कि वही मेरी इस्त्री इसको जल पिला रही है यह दृश्य देखते ही मुझे बड़ा क्रोध हुआ कि उसे किसने निकाल दिया मैं उसी शन घर पर गया परंतु वहां जाकर देखता हूँ कि ताला भी बंद है और वह उसी तरह बंदी अवस्था में राधा कृष्ण के नाम की धुन लगाती हुई पड़ी है तब तो बड़ा आश्चरी हुआ कुछ समझ में ही नहीं आया कि मामला क्या है अंत में मैं इस निश्चे पर आया कि इसी प्रकार नर्सिंग राम जादू के बल पर अनेक इस्त्रियों को अपनी ओरा करशित करता है और फिर उनके साथ स्वेच्छा विहार करता है यदि आपको विश्वास न हो तो आप स्वयम शहर में चल कर चंचला वेश्या को देखाईए उसने भी इसी के फंदे में फसकर विचित्र वेश धारण कर लिया है और नित्यवह भी इसके यहां जाया करती है यह बात शहर के तमाम लोग जानते है राजन क्या कोई मनुष्य रात्री के समय एकांत में किसी वेश्या के साथ रहकर पवित्र रह सकता है भला काजर की कोठरी में श्वेत वस्तर पहन कर रहने वाला कभी उसके दाग से बच सकता है आप श्वयम ही विचार करें कि हम लोगों का अभियोग ठीक है या नहीं अनन्त राय के प्रमाण वक्तव्य को सुनकर राजा बड़े विचार में पड़ गए उन्होंने सोचा कि चंचला वेश्या की बात तो सर्व विदित है ही कि वो भक्त राज के पास जाया करती है फिर अनन्त राय इश्वर की शपत लेकर स्वयम अपना अनुभव कह रहे है अपने घर के विशय में एक प्रतिश्चित व्यक्ति कभी भी जूट नहीं बोल सकता फिर इस विशय में निर्ड़े कैसे किया जाये अच्छा जरा नर्सिंग राम जी से भी पूछा जाये देखें वह इन बातों का क्या उत्तर देती है दोनों पक्ष की बात पहले सुन लेना आवश्यक है इस प्रकार सोच कर राजा ने भक्त राज की ओर देखा और कहा भक्त राज इस विशय में आप क्या कहना चाहते है राजन अनन्त राजी का कथन सब यथार थे है परन्त तो किसी मनुष्य से भजन में आने के लिए न तो मैं आग्रह करता हूं और न किसी के लिए प्रतिबंध लगाता हूं मेरे घर आकर भगवद भजन करने का अधिकार आवाल वृद्ध इस्त्री पुरिश सबको समान है इस विशय में मैं अपने को दोशी नहीं समस्ता मैं स्वयम राधेश्याम के नाम के सिवा और कुछ भी नहीं जानता मैं तो अपने पास आकर भजन करने वालों का प्रतिरोध करके उनका जीद उखाना स्वयम भगवान के प्रतिदोश करने के बराबर समस्ता हूं फिर आप राजा हैं आप में भी परमात्मा का अंश विद्यमान है आप स्वयम विचार कर सकते हैं कि मैं इस विशे में दोशी हूँ अथवा निर्दोश यदि आपको मेरा दोश जान पड़ता है तो आप मुझे उचित धंड दे सकते हैं भक्त राज ने सरलता पुर्वक निवेधन किया तो सुना अपने महात्माओं का हिर्दय अत्यंत कोमल और दयाल होता है विश्वयम आपत्ति में पड़ जाने पर भी अपने मुह से अपराधी मनुश्यों को भी अपराधी नहीं कहते भक्त राज जानते थे कि इन लोगों ने इरिश्या वसही सब कांड रचा है तथा पि उन लोगों को दोशी ठहराना भक्त राज के लिए पाप ही था भक्त राज का कथन सारंग धर से नहीं सहा गया वह तुरंत अपने आसन से उठकर कहने लगा नरसिंग राम तुम बहुत अनर्थ कर रहे हो तुम्हें शास्त्र ज्यान तो बिलकुल भी नहीं और बन बैठे हो उपदेशक यदि तुम अपने को उपदेश देने का अधिकारी समस्ते हो तो इन सन्यासियों के साथ शास्त्रार्थ करो और इस सभा में अपनी शर्वग्यता सिद्ध करो भाई न तो मैं शास्त्रग्य हूँ और न सर्वग्य परमात्मा के सिवा इस जगत में कोई भी सर्वग्य होने का दावा नहीं कर सकता अतेव मैं शास्त्रार्थ या वेदार्थ कुछ भी करने में असमर्त हूँ कहा है काम क्रोधमद मूह को जब लग घट में अस्थान क्या पंडित क्या मूर्खा दोनों एक समान शास्त्रों को पढ़कर वाद विवाद तथा काम क्रोधाद के वशी भूत होकर उन शास्त्रों का दुरूप योग करने वाले को पंडित कहने वाला भी मुर्ख है अतह मुझे तो पहले से ही पंडित बनना ना पसंद है मैं तो केवल आत्म चिंतन और भगवान का नाम ही जानता हूँ भगवत चिंतन के द्वारा जब तक आत्मा की पहचान नहीं होती तब तक यग्य तब और व्रत आदिसाधन भी उप्युक्त फल नहीं देते यह कहते हुए नर्शिंग राम जी ने प्रभाती नामत एक भजन संग्रह उन्हें सुनाया जिसका अर्थ है हे मन जब तक तुम आत्म तत्व को पूर्ण रूप से नहीं जान लेते हैं तब तक सभी ज्यान जूठे हैं तुम्हारा मनुष्य तन भी शरद रितु की वर्षा के समान व्यर्थ ही चला गया स्नान सेवा पूजा दान करने तथा भस्म लगाकर नित्रों को रक्त वर्ण बनाने से क्या लाब और तब तिर्थ सेवन जब तिलक माला धारन करने एवं गंगा जलपान करने से ही क्या हुआ वेद व्याकरन और वाणी बोनने से राजा और रंक को पहचानने देव दर्षन और पूजा करने तथा वर्ण भेद समझने से क्या हुआ ये सब केवल पेट भरने के प्रपंच हैं इन साधनों के द्वारा पर ब्रम्ह स्वरूप आत्मा का चिंतन नहीं हो सकता इसलिए नर सिंग कहता है कि आत्मदर्षन की ये विना तुमने इस चिंता मणी के समान मनुष्यतन को भी व्यर्थ ही गमा दिया अतह भाई इस व्यर्थ के जेलम जेल में कौन पड़े शाष्त्रार्थ उन्हीं लोगों को मंगल मैं हो जिन्हें अपनी पेट की पड़ी है मुझे तो रोटी का टुकडा मिल गया तो भी ठीक और नो मिला तो भी ठीक इस प्रकार भक्त राज ने पंडित अपंडित का विवेचन किया और आत्मचिंतन का महत तो बतलाया भक्त राज के इस निर्भीक विवेचन को सुनकर उपस्थित सब लोग अवाक हो गए भी कहना न्याय विर्द्ध है तब ऐसा कोई उपाय करना चाहिए जिसमें निरपराधी मनुष्य को दंड भी न मिले और अन्य पक्ष को भी पून संतोष हो जाए इस प्रकार विचार करते करते सहसा उन्हें एक मार्ग सुझा उन्होंने एक फूलों का हार मंगाया और उसे हाथ में लेकर कहा भक्त राज यद्यपी आपका कथन एकदम सत्य है फिर भी आपके विरुद्ध इन लोगों की गवाहियां होने के कारण सत्य असत्य का निरड़य करना कठिन हो गया है अतह मैंने एक उपाय सोचा है जिसमें न्याय भी ठीक ठीक हो जाए और दोनों पक्षों से किसी को कोई शिकायत करने का भी मौका न मिले आप यह पुष्पहार अपने हाथ में लीजिये और राज मंदिर में चलकर भगवान राधा दा मोदर के कंठ में समर्पित कर दीजिये मैं स्वयम मंदिर का ताला बंद करके चा भी अपने पास रखूंगा यदि कल प्रातह काल होने के पहले स्वयम भगवान प्रकट होकर यही हार आपके गले में डाल देंगे तो आपकी निर्दोषता सिद्ध हो जाएगी और यदि ऐसा न होगा तो फिर आपको उचित धंड दिया जाएगा राजा का यह अंतिम निर्णे सुनकर भक्त राज ने प्रसनता पुरुवक कहा न्याय प्रीय नितिग्य राजन भगवान भक्त वत्सल है यदि मेरी सच्ची निश्काम भक्ती उनमें होगी तो अवश्य अपने कंठ का हार मुझे दे देंगे और यदि ऐसा नव भी हुआ तो भी क्या मेरे लिए राज महल और काराग्रिह समान है मुझे तो भगवत किर्तन करने के लिए कोई भी एक स्थान मिलना चाहिए इतना ही मेरे लिए बहुत है भक्त राज ने राजा के हाथ से पुष्प हार ले लिया उन्होंने राज महल के मंदिर में जाकर भगवान राधादा मोदर के कंठ में हार डाल दिया और भक्ति पुर्वक प्रणाम करके बाहर निकल आये, राजा ने मंदिर के ताले को बड़ी सावधानी से बंद करके चाभी अपने पास रख लिया, सारंग धर ने अपना अधिकार प्रदरशित करते हुए कहा, नर्सिंग राम यदि इस न्याय में तु असफल रहा, तो रा जाके हाथ से भगवान के मंदिर में और मेरे नात के सामने, यदि मेरी मृत्यू हो जाए, तो इससे बढ़कर और क्या सोभागे की बात होगी, फिर मेरे आत्मा को तो स्वयम यमराज भी नश्ट नहीं कर सकते, और इस नाश्वान देह के नश्ट होने का, मुझे किसी प्र राज ने द्रीनिता के साथ कहा, इतना कहकर भक्त राज मंदिर के चौके में बैठ गए और भजन करने लगे, अन्य पक्षवालों के साथ स्वयम राजा भी वहां भक्त राज का न्याय करने के लिए बैठ गए, आप सभी की व्यागरता को अस्पष्ट रूप से जानते कि आपके मन में चल रहा है कि आगे क्या होता है, तो आईए आगे की कथा की ओर बढ़ते हैं, किसी मनुष्य का जमा किया हुआ द्रव्य समय पाकर नश्ट हो जाता है, विद्या, यववन और जीवन भी चंचल होने के कारम, काल कर्म के अधीन होकर आखिर एक समय नश्ट ह हो जाते हैं, परंतु भगवान का भजन, कालांतर में भी नश्ट नहीं होता, उसका फल यदि इस जन्म में नवी मिले, तो जन्मांतर में चक्र वृद्धि व्याज के साथ मिलता है, परंतु मिलता जरूर है, वह बेकार नहीं जाता, भक्त राज इसी विश्वास को हृद में खटक रही थी, कि मेरा प्री राग के दार तो साथ रुपयों में बंधक पड़ा हुआ है, उसके बिना भगवान का आवाहन कैसे करूंगा, उन्होंने भगवान का ध्यान करने की बहुत चेश्चा की, परंतु इस बात के लिए उनका चित विहवल हो उठता था, दीव प्रत माता स्री लक्ष्मी जी उनके चरणों को दबार ही थी, आधी रात के समय स्री भगवान एका एक जाग उठे और मानों कहीं जाने की तयारी करने लगे, इस प्रकार सहसा उन्हें तयार होते देख, स्री लक्ष्मी जी सहित समस्त पार्षदों को बड़ा आश्यरी हु स्री लक्ष्मी जी ने हस्ते हुए प्रश्न किया, प्रानेश आज अचानक आपकी निद्रा कैसे भंग हो गई, क्या किसी दुर्धर्ष दैते का वद करने के लिए आप इस समय उद्धत हो रहे हैं, अथवा किसी पशु भक्त गजेंद्र का उद्धार करना है, प्रिये त चाहे वे पशु योनी में हों या देव योनी में, परन्तु आज तो मैं एक अपने परम प्रिये भक्त को सहायता देने के लिए जा रहा हूं, उस निरपराधी भक्त राज को, याद आया, इतना कहते कहते बात अधूरी ही छोड़ कर भगवान अत्यंत शिग्रता से चल प नहीं समझी, भक्त राज के दुखी हिदय की पुकार सुनकर, उनके हिदय में भी व्यथा हो रही थी, उन्होंने तुरंत जूना गड़ आकर, भक्त राज का ही स्वरूप धारन किया, और धरनी धर महता के घर पर पहुँच कर, उसका दरवाजा खट-कटाना आरंभ किया, कौन है सोए सोए धरनी धर ने प्रश्ट किया, द्वार खोलिये मैं नर्सिंग राम हूँ, रिन मुक्त होने के लिए आया हूँ, भक्त राज स्वरूप भगवान ने कहा, भक्त राज की आवाज सुनकर धरनी धर की इस्त्री ने द्वार खोल दिये, भक्त राज थी कि आपने इस समय कष्ट किया अगर कुछ दिन रुपया रह भी जाता तो कोई हर्ज नहीं था भाई यह तो ठीक ही है परंतु जब एक उदार ग्रहस्त से रुपय मिल ही गए तब उन्हें घर पर रखने से लाव ही क्या फिर इसी समय मुझे केदार राग गाने की भी बड डेर हु रही है इसी से विचार किया कि अभी चलकर रुपय दे दूं और राग को छुडालाँ नर्सिंग राम रूप धारी भगवान ने उत्तर दिया श्री भगवान ने इतना कहकर धर्णी धर के सामने साथ रूपए रख दिये धर्णी धर ने रूपए गिन कर रख लिये और नर्शिंग राम के प्रतिग्या पत्र पर भरपाई लिखकर उसे भगवान को दे दिया प्रतिग्या पत्र लेकर भगवान राज महल के मंदिर में आये जहां हिर्दय व्यथित भक्त राज एकागर चित से भगवत भजन और ध्यान कर रहे थे भगवान ने अंतरिक्ष से उस पत्र को भक्त राज के सामने गिरा दिया परंतु इस बात को भक्त राज के अत्रिक और किसी ने नहीं देखा भक्त राज ने पत्र सामने गिरते देख कवतूहलवश उसे उठा लिया उन्होंने जब यह देखा कि यह तो मेरा ही प्रतिग्यां पत्र है, तब तो उन्हें बड़ा विश्मय हुआ, हिर उन्होंने उस पर के नवीन अक्षरों को पढ़ा, उसमें लिखा था, आज आधी रात को जगा कर नर्सिंग राम जी ने मेरे पूरे साथ रुपे चुका दि अतेओ, मैंने भरपाई लिख दी है, अब वो अक्यदार राग प्रेम से गा सकते हैं, धरणी धर राये पत्र पढ़ते पढ़ते भक्त राज के नित्रों से प्रेमाशरु छलक पड़ी, कंट भर आया, शरीर में रोमांच हो आया, उन्होंने सोचा, यह कारे भी भगवान का ही किया हुआ है, वो प्रेम में उन्मत्त होकर नाचने लगी, उनकी इस इस्थिति को देख कर, वहां पर उपस्थित लोग नाना प्रकार की कलपनाएं अपने मन में करने लगी, अनंत राय ने कहा, देखो, अब पोल खुल जाने के भैसे यह पागल बनने का दंब कर रहा है, सारंग धर ने कहा, प्रातह काल होते ही राजा की तलवार से, अपने आप उसका पागलपन दूर हो परन्तु भक्त राज को इन सब बातों से क्या परियोजन था, उनके दिल में तो अनायाश प्रतिज्या पत्र प्राप्त हो जाने से भगवान के प्रति अनन्य प्रेम उमड रहा था, और वह बेसुद होकर प्रेमावेश में नित्य कर रहे थे, उन्हें यह भी अस्मरण न दिखाते दिखाते तो सवेरा हो आया, अब इस अंतिम महुर्त में यदि आपके कंठ में हार नहीं पड़ा, तो यह नित्य आपकी रक्षा नहीं कर सकता, इन फालतु बातों में क्या रखा है, शिग्र शर्त पूरी कीजिए, राजा मांडलिक ने भक्त राज को सचेत करते हुए कहा, राजा की सत्ता सूचक आवाज सुनकर भक्त राज प्रेम समाधि से जाग उठे, उस समय पुर्व दिशा में अरुणोदय होने ही जा रहा था, पक्षिगण जागरत होकर अपने कलरों से सुर्य भग्वान का आवाहन कर रहे थे, भक्तों के हिर्दय स्थित अटवर की मनोरम मुर्ति, मंद मंद हस रही थी, भक्त राज ने मन में विचार किया, कि राजा का कथन ठीक ही है, मैं तो भगवान के विश्वास पर बैठा हुआ हूँ, परंतु न मालूम वह क्या विचार कर रहे हैं, क्या इस समय तक वे निद्रा में ही मगन पड़े हों या इस प्रेम यग्य में वह मेरा बलिदान लेना चाहते हैं, इस प्रकार विचार करते करते उनके नित्रों से अश्रु प्रवाह चलने लगा, उन्होंने अपनी करताल संभाली और केदार राग में प्रेम पूर्ण भजन गाना प्रारंब कर दिया, उस भजन का भाव इस गर्दन की अपेक्षा आपकी लाज का मुल्ले कहीं अधिक है भगोन, शास्त्र पुराणों में आपकी महान उधारता दिखाते हुए कहा गया है, कि आपने एक मुठी तंदुल के बदले सुदामा को कंचन महल बनवा दिया था, एक धागे के बदले द्रोपदी को 999 चीर प्रदान करके उसकी लाज बचाई थी, कुपजा का चंदन ग्रहन करके उसे अनुपम सुन्दरी बना दिया था, और गोप बालकों का, गोवर्धन याग स्विकार करके उनकी रक्षा के निमित, साथ दीन पर यंत अपनी कनिष्ची का अंगुली पर गोवर्धन गिरी तो क्या मेरे बारी इस पुष्पहार के लिए ही आप क्रिपन बन जाएंगे, परमात्मन, राजा का कहना ठीक ही है, शर्त पूरी होने से काम चलेगा, अन्य था इसकारे में यदि आप विलंब करेंगी, तो मांडली के खड़क से मेरी मृत्य हो जाएगी, परंतुनात, मैं मृत्यु से डर कर विनय नहीं कर रहा हूँ, मैं डरता हूँ आपकी अपकिर्ति से, यदि शर्त पूरी न हुई, तो पीछे संसार आपके नाम पर हसते हुए कहेगा, नर सिंग राम की टेक का फल अच्छा मिला, किन्तु मदन मोहन मैं भूल रहा हूँ, य परंतु फिर भी नात, आपके सिवा दूसरे किसको पुकारूं, अवश्य ही मेरे जैसे आपके बहुत सेवक हैं, किन्तु नर सिंग राम के तो एक आप ही पती हैं, प्राण भले ही चले जाएं, भला वह अन्य पती को कैसे खोज सकता है, मेरे प्राणों की रक्षा आप करें या न करें, मैं तो आपके अतिरिक्त अन्य किसी पती की सेवा सुईकार नहीं कर सकता। भक्त वत्सल भगवान इससे अधिक प्रेमो पालंब कैसे सहन कर सकते थे, उन परिक्षक ने अब अधिक परिक्षा लेना उचित नहीं समझा। उधर शितिज में जेओं ही भगवान भूवन भासकर ने अपने वरेन्य भर्ग की सबसे पहली जहांकी दिखाई। तेओं ही इधर राजभवन के मंदिर के द्वार की लोहे की मजबूत जन्जीर और ताला धड़ा धर तूट कर जमीन पर गिर पड़ा। हाटक अपने आप खुल गया और एक दिव्य जियोती मंदिर से निकल कर भक्त राज के योर चल पड़ी। वहाँ उपस्थित सब लोग आश्चरे के मारे आखें फाड़ फाड़ कर यह अलोकिक द्रिश्य देखने लगे। भक्त राज के पास महुचने पर उस आलोक मंदल के अंदर भग्वान मुरली मनोहर का द्वितिमय श्वरूप दिखाई पड़ा। और भग्वान ने सब के देखते ही देखते अपने कंठ का हार उतार कर भक्त राज के गले में पहना दिया। हार गले में पढ़ते ही भक्त राज उच्च स्वर से बोल उठे, बोलो भग्वान स्री कृष्ण चंद्र की जय। अब क्या आपको यह भी बताने की आवश्यक्ता है कि भक्त के सामने भग्वान के प्रकट होने पर भक्त की क्या दशा हो सकती है। इसका वर्णन कौन कर सकता है। भक्त राज अपने नित्रों से उन सामरे सलोने के दिव्य रूप रस का पान करने लगे। जब उससे भी त्रिप्ति न हुई तो भगवान के चर्ण कमलों में लिपट गए। भगवान ने हस्ते हुए प्रेम भरेश्वर में कहा, नर्सिंग राम, आज मैंने विनोध वश तुमको बहुत अधिक दुख दे दिया। छमा कीजिये कृपा निधान, आपकी माया के वशी भूत होकर अब अधिक मैं इस असार संसार में नहीं रहना चाहता। प्रभो, इस संसार में तो दगाबाज, कुटिल, अन्याई और नास्तिक लोगों को ही अस्थान देना उचित है। जिस प्रकार शकट के नीचे चलने वाला कुट्ता, शकट का सारा भार अपने ही उपर समझ कर उसके नीचे नीचे चलता रहता है। उसी प्रकार, यहां समस्त प्राणी अपने अभिमान के वश, संसार का सारा वोज अपने उपर समझ कर, नाना प्रकार के दुख भोगा करते हैं, मैं तो इस जूठे संसार से उब गया हूँ, मुझे इस अयोग्य संसार से कोई प्रियोजन नहीं है, मैं तो आपके चरणों के अतिरिक्त, ब्रह्म पद को भी नहीं चाहता, गदगद होकर भक्त राज ने प्रार्थना की, भक्त राज, प्रेम मग्न होकर इस असर संसार को दोश देना उचित नहीं है, पुर्वकाल में भक्त बालक प्रहलाद, तपस्वी बालक ध्रूर, राजा अंबरीश, महात्मा विदुर, भक्ति मत गोपांग नाएं आदि सभी भक्तों ने इसी संसार में रहकर मुझे प्राप्त किया था, वत्स, मुझको प्राप्त करने के लिए, अर्यणिय निवास, तिवर तपस्चरिया आदि की कोई खास आवश्यक्ता नहीं है, महा भारत में कहा गया है, वने अपि दोशाह प्रभवंति रागिनाम, ग्रिहे अपि पचेंद्रिय निग्रह स्तपह, अकुच्चिते कर्मण यह प्रवर्तते, निवृत्त रागश्य ग्रिहम तपो वनम, इससे यह सिद्ध होता है, कि वन में निवास करने वाले, काम कृधादी सट विकारों में फंसे हुए वैरागियों से, संसार में रहकर ग्रिहस्त धर्मानुसार जीवन विताने वाला, रागी कहीं अधिक उत्तम है, हिर संसार को त्याग कर, जो भक्त मुझे प्रसंद करता है, उसकी अपेक्षा, संसार में रहकर मुझसे प्रेम करने वाला भक्त, मुझे अधिक प्रिय है, अत्यों, इससे भागने का प्रियत्न नहीं करना चाहिए, भग्वान ने संसार की महत्ता बतलाते हुए कहा, परन्तु भग्वन, मैं तो संसार में रहकर भक्ति करने पर भी, आपको सदा ही अपने संसारिक कारियों के लिए कष्ट देता रहा, और इस तरह दोश भागी बनता रहा, इस बात का मुझे बड़ा पश्चताप हो रहा, भक्त राज ने निवेदन किया, परन्तु अच, मैंने तुम्हारा कौन सा दुसकर कारी कर दिया है, इन छोटे मोटे कारियों को करके भला, तुम्हारी भक्ति का बदला दिया जा सकता है क्या, तुम्हे तो अपना तन, मन, धन, अपना सर्वस्व मेरे लिए न्योचावर करके मेरा भजन किया है, प्राण जाने का मौका आ जाने पर भी तुम्हे मेरे भजन से विचलित होना स्विकार नहीं किया, इसके बदले मैंने किया ही क्या है, अपने पुत्र का विवाह, पिता का शाद, पुत्री का दहेज और एक पैसे की तुछ माला, क्या इसी के लिए तुम ऐसा कर रहे हो, ये कारे तो एक साधारन साधनिक भी कर सकता था, भग्त राज, इन तुछ कारियों को संपन्न करके, मैं तुम्हारी वहमुल्य भग्ति के एक शतांश का भी बदला नहीं चुका सकता, क्या करूं, मुझे अपने भग्तों का कर्जदार बने रहने में ही, शंतोश मिलता है, भग्ति का बदला चुका कर मैं, उसका महत तो नहीं घटाना चाहता, भग्वान ने उदारता पुर्वत कहा, भग्त राज व्याग्र होते हुए बोले, परंतु महाराज, ऐसा समय कब आवेगा, जबकि मैं आपके चर्णों की रज नित्यधारन किया करूंगा, भग्त राज ने अधीर होकर पूछा, वत्स, मैंने तुम्हें यह मनुश्य देह भी, तुम्हारी इच्छा के अनुशार ही दी है, शायद मेरी माया का आवरण पड़ जाने से, तुम वह बात भूल गय हो, मैं तुम्हें अस्मरण करा रहा हूँ, तुम्ह पुर्व जन्म में भीशन देवासुर संग्राम में, वीजय माल धारण करने वाले मांधाता पुत्र मुचकुंद नामक राजा थे, इसी गिर्नार प्रदेशां तर्गत मुचकुंद गूहा में काल यवन के बहाने मैंने तुम्हें दर्शन दिया था, मेरे प्रसन होने पर यदि तुमने मौक्ष मांगा होता, तो तुम इस आपत्ति में हर गिजन पड़ती, परन्तु, मेरे हठीले भक्त तो मौक्ष को तुछ ही समस्ते हैं, इसी से तुमने कहा, अकिंचनों के परम प्रार्थनी आपके चर्णों की सेवा से, भिन किसी और वस्तु की मैं इच्छा नहीं करता है हरे, मौक्ष देने वाले आपकी आराधना करके, कौन सत्पुरुष अपने लिए बंधन रूप वर मांगेगा, फिर मैं तुम्हारी इच्छा के विरुद्ध कैसे वर्दान दे सकता था, मैंने भी शत्री धर्म में इस्थित रहकर तुमने मृगिया आदि के द्वारा अनेकों जीवों का वध किया है, इसलिए अब समाधिनिष्ट और मेरे आश्रित हो, उस पाप का नाश करो, हे राजन, अगले जन में तुम सब भूतों के हितकारी ब्रामण श्रेष्ट होकर एक मात्र मुझे प्राप्त होगे, उस शात्र धर्म में रहकर किये हुए पापों को तपश्चरिया से नश्ट कराकर, मैंने तुम्हें इस उत्तम नागर कुल में जन्व दिया, भक्त राज, अभी इस संसार में तुम पाँच वर्ष परियंत और रहकर, जगत में मेरी भक्ति का प्रचार करने का कारी करो, आज से कोई आपत्ति तुम्हारे उपर नहीं आएगी, तुम्हारे इस जन्व के मेरे इस अंतिम दर्षन से, तुम्हारे उपर सरस्वती देवी की क्रिपा हो जाएगी, जब तक तुम्हारे इस पाँच भवतिक शरीर का अंत नहीं हो जाता, तब तक तुम स्वान भव के आधार पर भक्ति पुर्ण पदों की रचना करो, यही मेरी सेवा है, इस प्रकार समझाते हुए भगवान ने अंतिम आदेश सुना दिया, भक्त राज ने भगवदा देश शिरोधारी किया, और उनके चरणों में फुनह लोट गए, वह कब तक इस प्रकार पड़े रहे, इसकी उन्हें सुधिन रही, जिस समय स्वयम राजा ने उन्हें जगाया, उस समय श्याम सुन्दर का तेजो में स्वरूप अद्रिश्य हो गया था, भक्त और भगवान के वारतालाप की ध्वन से, वहां का आकाश गूज रहा था, स्री भगवान के दर्शन से सारंगधर, वंशीधर तथा अनन्त राय आदि सभीवी पक्षियों के इहड़े से अज्ञान का नाश हो गया, और उनके भीतर भक्ति भाव का प्रादुर्भाव हो गया, उन्होंने भक्तराज के साथ जो द्रोह किया था, उसके लिए उन्हें बड़ा पश्चाताप हुआ, उन्होंने बड़ी नम्रता के साथ भक्तराज से निवेदन किया, नर्सिंग राम जी, आप जैसे भगवान के प्यारे भक्त को व्यर्थ कलंकित करने का जो हम लोगों ने प्रयत्न किया, उसके लिए हम लोग अत्यंत लज्जित हो रहे हैं, आपको दुखी बनाने के महान अपराध के कारण, हम लोगों को नरक में भी अस्थान मिलना कठिन है, आप क्रिपा करकी हमारे अपराधों को शमा कीजिए, भक्त राज ने सरलता पुर्वक कहा, भाईयों, सच्चे पश्चता पुर्वक भजन करने से, पुर्व पारजित संचित प्रारवध समस्त पापों का नाश हो जाता है, आज से आप लोग भी पाप कर्मों से दूर रहते हुए, पुर्वक भगवत भजन कीजिए, आप लोगों का अवश्य कल्याण होगा, मैं आपको उपदेश देने की योगिता नहीं रखता, बस प्रेम वश्य इतना निवेदन कर दिया, भक्त राज की नम्रता, निर्भिमानता तथा भगवत प्रेम का सब पर बड़ा गहरा असर पड़ा, सब लोग उनकी प्रशंशा करते हुए अपने अपने घर गए, और उस दिन से भगवत भजन में अनुराग रखने लगी, राजा मांडलिक की भी भक्त राज के प्रती बड़ी श्रद्धा भक्ती बढ़ गई, उन्होंने उनका बड़ा सतकार किया, और भजन मंडली के साथ एक जुलूश निकाल कर उन्हें आदर पुर्वक विधा किया, उस दिन से राजा ने भक्त राज के घर पर अपनी ओर से अन्शेत्र जारी कर दिया, जहां अनेक छुधा पिडितों को नित्य भोजन मिलने लगा, भक्त राज उसके बाद बड़ी शान्त के साथ जीवन विताते हुए भगवत भजन करने लगे, और भगवत आज्या मानकर लोक कल्यान की दृष्टी से ज्यान भक्ति पूर्ण पदों की रचना करने लगे, उनकी पुत्र वद जुठी बाई तथा पुत्री कुमर बाई भी उन्ही के साथ रहती थी, उन्होंने भी भक्त राज के साथ अपना सैयम पूर्ण अन्तिम जीवन भगवत भजनों में ही विताया, इस प्रकार प्राय पाँच वर्ष और जीवन धारन करने के बाद, को प्राप्त हो गए, पाँच वर्षों में उन्होंने हजारों पदों की रचना कर डाली, यद्यपी, उनका स्थोल शरीर अब हमारे सम्मुक नहीं है, तथा आपी, उनकी काव्य मई किर्ति काया आज भी हमें अपने सत्संग का लाभ प्रदान कर रही है, उनके पद संसार संतप्त मनुश्यों को कल्याण मार्ग पर पहुचाने में सदा से सहायता पहुचाते आ रहे हैं और भविश्य में भी पहुचाते रहेंगे, अन्त में हम इस भक्त प्रवसिनी भारत भूमी की वंदना करते हैं, जिसके क्रोड में भक्त स्रिष्ट नर्सिंग मेहता जैसे महा पुरश अवतरित होकर अपनी जगत पावनी भक्त के द्वारा समस्त संसार का कल्याण करते हैं, ओम शान्ती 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 भक्त जनों इस प्रकार भक्त शिरो मनि नर्शिंग मेहताजी की इस कथा का समापन होता है जै श्री कृष्ण जै श्री कृष्ण जै श्री कृष्ण जै श्री कृष्ण